हलो बच्चो क्या आल चाल बढ़िया एकदाम मस्त एकदाम तो आज अपन पढ़ेंगे एक अधि करेंगे कंपलीट करेंगे अगले 15-20 मिन फुरा चाप्टर समराइज करेंगे आपको बता है मैं बहुत ही शौट वे में समराइज कर रहा हूं उमीच सीरीज में तो इसको भी हम लोग 20-25 मिनेट में कंपलीट कर देंगे कैसा लग रहा हूं मैं अच्छा लग रहा ह बढ़ियां लग रहा हूँ, thank you, thank you, master आया, it's not master, it's master, master आया, क्या हाल है, hello, hello, good evening, hello, hello, बहुत ही असान chapter है है न, हलवा, सर आज class नहीं लेंगे, चलो सब लोगे, काउन नेता है भी या, class ही cancel कर आ रहा है, बहुत सही सर, है न, handsome लग रहे हैं, thank you, thank you, thank you, सुन्दर लग रहे हैं, यार, ये सुन्दर बोला, wow, oh my god, master जी नमस्ते, नमस्ते बच्चा, क्या हाल है, ग्राविटेशन का notes नहीं बेटा, सबका notes है, आप सही से चेक करो, आपको previous classes के अंदर सबके notes मिल जाएंगे, ठीक है, रोज यहां के जो help line बना देते हैं, आप मेरे को, NCRT वाला में, बेटा, NCRT होता है, E कहां गया, लिखा है NCRT, इसे हम लोग बोलते विए मिशे ही है, NCRT, E तो होता ही नहीं है, एक ने लिखा भी NCRT है, सुन्दर लग रहे हो, thank you, गाजर का हलवा खाएंगे, देखो जरा है इनको, गाजर का हलवा खाके सो जाओ, है ना, भरी शाम में, पढ़ेगा account फिर, how many hours, देखो, क्या ऐसा सवाल पूच रहा हो, बच्चा पूच रहा है, how many hours, बेटा, hours की तो लेती नहीं में, क्लास, लेती क्या, क्या होगा है या लग आपको, लेती नहीं लेता, what is this happening, मैं hours की class तो लेता ही नहीं हूं, और बताओ लेक्शर की पेस बढ़ाओ छे क्या चलो बढ़ाते हैं लेक्चर की पेस बढ़ाओ कि विवूडिफुल बवाल लग रहे हो माश्टर जीया क्या कवेंट है अरहद अंसारी ने लिखा है बवाल लग रहे हो बवाल लग रहा हूं बवाल रोगजा ना करना हूं रिजल्ट आया सर हां रिजल्ट आया एक दो बच्चों के 100 नमबर आ गया बोड में तो सर खुश नहीं हो यहां से खुश ही है यहां से दुखी है समझ में नहीं आ रहा कुछ बच्चों के 100 नमबर आ गया तो अच्छी बात है यार वह भूले चुके में एक प्रॉमिस हो लाएगा उसको 50,000 रुपय दूँगा कितने 50,000 रुपय आ गया है लोगों का 50,000 रुपय देना पड़ेगा ठीक है कल रिपोर्ट हुआ है मेरे पास ठीक है स्टाट किया जाए क्लास चलो जैज भाई नहीं है यहां ठीक है I am myself जैज भाई I am अलग पांडे I am my ppt designer ठीक है I design my own ppt I take my own class I set up my own class I end my own class and sometimes most of the times I even post my own notes जाके admin पर मैं खुदी notes भी लगाता हूं ठीक है सारी महिनत करनी पड़ती है चला जाए शुरू किया जाए च्रूर्ट करते हैं वन ट्यू थ्री लेट्स गो हालो बच्चो क्या हाल चाल बढ़िया एकदम सब्सक्राइब वेल्कम ओल उल फ्यू तो दा मॉस्ट ब्यूटिफुल दा चैनल competition वाला भी चल रही है उमीद स्रीज नीट फिजिक्स का crash course आजए दे नमबर 33 और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं moving charges and magnetism in one shot इस lecture में होंगे moving charges and magnetism के सारे concept सारे formulae shortcut और धेर सारे previous year के NEET और AI PMT के questions बेटा इस lecture को करने के बाद आप नीट फिजिक्स में moving charges and magnetism का कोई भी सवाल नहीं छोड़ोगे अगर इस lecture को करने के बाद आप practice sheet भी solve करते हो और practice sheet कहा मिलती है physics वाला के mobile app में तो physics वाला का mobile app डाउनलोड करना है mobile app डाउनलोड करके login करना है login करके batches section में जाना है और batches section जाके उमीद batch पे जाना है और उ अंदर free of cost उमीद batch में enroll हो जाएंगे और वहां से इस lecture की practice sheet डाउनलोड करेंगे practice sheet में होंगे इस lecture से जुड़े मेरे ख्याल से इसमें 40 के आसपस मैंने सवाल डाले है 30 से 40 से 50 सवाल डाल देता हूँ मैं depend करता है कितना बड़ा lecture है कितने topic हम लोगे cover की है practice sheet में होंगे इसक का सवाल नहीं फसेगा practice sheet के question में रह जाए कोई confusion तो फिर से जाना है physics वाला की mobile app में batches section में उमीद batch में और वहां पे आपको मिलेगा practice sheet का detailed video solution तो इतनी बातों के साथ शुरू करते हैं आज का lecture जी हां मेरा नाम है अलग पांडे और ये है आपका खुबसूरत सा channel competition वाला आ भाई start करे moving charges and magnesium तो बेटा सबसे पहले कहानी आई है और state experiment की कहां से start करेंगे हम लोग और state experiment से start करेंगे तो और state uncle ने क्या किया और state uncle ने ये बात दुनिया को बताई कि भाईया current carrying wire current carrying wire produce करता है magnetic field इन्होंने क्या किया current carrying wire के बगल में एक magnetic compass रग दिया और इन्होंने देखा कि जब इस wire में से current flow करता है तो compass टु-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk भाईया magnetic compass deflect कर रहा इसका मतलब magnetic field है आज-पास कोई magnet नहीं है तो magnetic field कौन मना रहा current carrying wire यहाँ दे शुरू होती है आज की लेक्चर की हमारे आज के टॉपिक की आज के चैप्टर की पहली कहानी कि एक करेंड केरिंग वायर अपने आसपास magnetic field generate करता है यह बाद और स्टेड ने सबसे पहले देखी इनका observation क्या था इनका observation था अब magnetic compass और magnetic needle यहाँ पे एक magnetic compass या magnetic needle रखा shows deflection when placed near a current carrying wire क्या शो करता है बेटा deflection दिखाता है जब आप उसको कहां रख दो current carrying wire के पास में near current carrying wire तो जब आप एक magnetic compass को कहां रखोगे current carrying wire के पास में तो इसमें deflection होता है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है so a current carrying wire produces magnetic field around it तो इससे ये बात समझ में आती है कि ये current carrying wire अपने आसपास क्या बना रहा है magnetic field बना रहा है आगे बढ़ते हैं बेटा अब ये magnetic field का direction क्या होगा पता लगेगा right hand thumb rule से किसे right hand अपना right hand ठीक है अगल बगल वाल होगा नहीं पगड़ लिया छटे भाई का right hand निकाल के लिए आए सरी है right hand अपना right hand right hand thumb rule से current carrying wire के आसपास magnetic field का direction आप पता लगा सकते हो अपने right hand को यूँ खोलें पाम को ऐसे है न उसके पास अपने thumb को रखे current के direction में रख दिया मान लो current यूँ जा रहा मान लो current यूँ जा रहा मान लिया सर माल लो current यूँ जा रहा अपने right hand के थम को रखे current के direction में और अपनी fingers को curl करें क्या करें? curl करें, ऐसे तो मैंने थम को रखा current direction fingers को तो अगर मैं पूछूँ कि यहां पे magnetic field कैसी है इस जगह पे माल लो इसको मैं कहता हूँ A और इसको मैं कहता हूँ B मैं कहता हूँ A पे magnetic field कैसी है थम को रखा current के direction में fingers तो A पे बेटा field कैसी है Inwards magnetic field को बेटा B से represent करते है जो symbol होता है magnetic field का वो होता है B तो B से represent किया तो यहां पे B कैसी है magnetic field inverse है इसको यह B की जगह एकस वाई कर लेते है या पी क्यू कर लेते हैं तो बेटा राइट हैंड के थम को रखा current के direction में fingers को कल किया यहां पे finger अंदर गई यानि magnetic field inverse और फिर इस तरफ यहां पे थम को रखा current के direction में fingers को कल किया कल किया finger को रखा thumb को रखा current के direction में fingers को कल किया तो बेटा यहां पे field कैसी आ रही outwards आउटवर्ड के लिए इसे dot बनाते हैं ठीक है inverse के लिए बनता है cross outwards के लिए बनता है dot इतना तो पता ही हो कभी है नीट का paper देने जाए तो यहाँ पे मैंने थम रखा current direction में magnetic field inverse, inverse के लिए cross और इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ outwards, outwards के लिए dot clear है सभी को, बिटा है थम रखा यह देखो current यह जा रहा है यह देखो किसी का thumb है जिसने हरे रंग का t-shirt पहना है तो इसने thumb यू रखा current के direction और fingers को curl किया तो देखो यह magnetic field है, circular yes, yes, circular, यहाँ भी देखो मान लो यह current carrying wire है, मान लिया sir यह रखा thumb, रख दिया, देखो magnetic field जिधर fingers जा रही है यह fingers यह जिधर जा रही है, वो magnetic field का direction कैसी, circular यहाँ पे देखो, thumb को रखा current के direction में right hand बेटा यहाँ पे हातों का ध्यान रखना right hand, left hand, जैसे खाना खाते हों हमेशा ध्यान रहता है, left hand से खाना खाऊ तो घर वाले पीड देते हैं, कि नहीं बटा यह नहीं गंदा हात है, गंदा हात किसने कहा इसको गंदा हात, तो right hand को रखा अपना हमने, thumb को रखा current direction और fingers को यूँ कल किया, कल किया, कल किया ओड, of magnetic field at point P and Q in the following cases चलो बच्चो, P और Q पे आपको magnetic field का direction पता लगाना है चलो, current के direction में थम रखा, fingers को कल किया current direction में थम, fingers को कल Q पे किदर आई वेटा magnetic field? Inwards, और P पे किदर आएगी? Outwards, बोलो clear है, thumb को रखा current के direction में? right hand का, right hand का thumb, current direction में Q पे किदर आई field, fingers किदर जा रही? अंदर P पे किदर आ रही? बाहर चलो बेटा, यहाँ पे आते हैं, थम को रखा current के direction पे Q पे finger किदर जा रही? Inwards P पे finger किदर आ रही? Outwards clear है, thumb को रखो current के direction में और fingers को curl करो, right hand थिक है, thumb को रखा current direction, fingers curl किया यहाँ देखो Q पे? Inwards P पे? Outwards, बेटा, यहाँ आओ क्या है? current coming Outwards, अब क्या हुआ? अब जो current है, वो बाहर की तरफ आ रहा है dot का मतलब Outwards, cross का मतलब Inwards, कोई भी quantity हो सकती है जरूरी नहीं कि magnetic field cross का मतलब कोई quantity Inwards है, dot का मतलब कोई quantity Outwards यहाँ पे क्या लिखा है? current coming Outwards तो बेटा, current बाहर आ रहा है, यूँ आपकी तरफ तो current के direction में थम को रखना है, तो मैंने थम को रखा current के direction में, यह देखो current किदार आ रहा है? बाहर current coming Outwards यहाँ पे लिखा है ना, current coming Outwards तो current ऐसे बाहर आपकी तरफ आ रहा है तो मैंने right hand का thumb रखा current के direction में fingers को curl किया, curl किया Q पे देखो finger किधर जा रही नीचे, देखो thumb को रखा current के direction में Q पे देखो finger, नीचे तो बेटा यहाँ पे magnetic field यू ठीक है अच्छा, और P पे जड़ा देखो thumb को रखा current के direction पे Q पे किधर जा रही, नीचे especially Q पे देखो, यह नीचे और P पे उपर यह देखो, current के direction में thumb रखा, current बाहर आ रहा है, P पे पी पे चलो यहाँ बात करते हैं बेटा current going inwards यह वाला सबी लोग खुद से बताओ यह बताओ यह बताओ, current going inwards, last वाला, current going inwards, सब लोग खुद से बताएंगे current going inwards, तो बेटा current अंदर है, thumb को अंदर रख दिया fingers को कल किया, P पे नीचे current going inwards तो thumb को किधा रखो, current के direction में तो thumb रख दिया, current direction P पे नीचे, downwards और Q पे thumb रखा current के direction में, Q पे upwards बोलो clear है सभी को बोलो clear है P पे, downwards Q पे, upwards clear है सभी को, P नीचे Q पर, एकदम सही बेटा P नीचे Q पर upwards at Q downwards at P, बहुत बढ़िया साब आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया जबाब दिया North, South, हाँ भाई, तुम्हा और पड़े लिखे हो बताओ, North, South, East, West भी बता दो चलो, यहां तक समझ में आ गया सभी को चालो, चालो, चालो Biot-severt law यह क्या कहते हैं Biot-severt, दो लोग है बेटा एक Biot है, एक Severt है, तुमसे क्या मतलब Biot-severt law क्या बताते हैं, यह बताते हैं कितनी magnetic field है बया, राइट हैंड थम रूल से क्या पता चला Direction पता चला Inwards, Outwards, Upwards, Downwards कितनी magnetic field बन रही है यह कौन बताएगा Biot-severt law कि यह current carrying wire अपने आस पास कितनी magnetic field बनाता है आओ देखें Calculation of magnetic field B and its direction due to a current element due to a current element बया, current की वज़े से नहीं पता चलेगा किसकी वज़े से पता चलेगा current element की वज़े से अब यह क्या होता है, आओ देखो माल लो बयाटा, यह current carrying wire है माल लिया सर इसमें current माल लो यू जा रहा है ऐसे current carrying wire अब हम current carrying wire की वज़े से magnetic field नहीं निकाल पाते बयोट से वर्ट लॉ से current carrying wire की magnetic field नहीं निकलती, किस की निकलती है Calculation of magnetic field and its direction due to a current element किस की वज़े से निकालेगे बयाटा किस की वज़े से current element की वज़ा से तो बयाटा इस wire में मैं a current element लोंगा है न जैसे है अपन elemental charge लेते थे छोटा सा charge dq है न elemental length छोटी सी length dx इस तरिसे हम छोटा सा current लेंगे ठीक है छोटा सा तो elemental current तो बेटा हमने क्या किया current element ये हमने ले लिया current element छोटा सा एक छोटू सा current element ये ले लिया बेटा को हमने बोला dl इस vector को हमने बोला dl vector अब dl vector किस direction में होता है जिस direction में current हो उस direction में dl vector होता है length vector बेटा यहां से मैंने कहा R distance दूर, कितना दूर बच्चा, कितना दूर, R distance दूर, P point पे मैं magnetic field बताऊंगा, R distance दूर, P point पे मैं magnetic field बताऊंगा, ये DL vector है बैटा, DL vector किधर होगा, current direction है, मैं यहां से R distance दूर, P point पे magnetic field बताऊंगा, और मान लिया कि ये एंगल मेरा थीटा है कितना है थीटा मैं P point पे magnetic field बताऊंगा अब magnetic field किसकी वज़ा से बता रहे हो current की वज़े से नहीं current element की वज़े से तो बिटा छोटे से element से छोटी सी magnetic field बनेगी तो मैं B ना बोलकर मैं B ना बोलकर DB बोलूँगा छोटी सी magnetic field इस छोटे से current element की वज़े से बिटा इसमें current कितना है आल इसकी length कितनी है DL, यहां से कितनी दूर R, कितने एंगल पर थीटा, इस P point पे magnetic field बताएंगे, कैसी magnetic field होगी छोटी सी magnetic field due to small current element तो बेटा, वो छोटी सी magnetic field को मैंने बोला बेटा, यहां पे DL vector क्या है? छोटा सा length vector, direction इसका current के direction में R vector सबको समझ में आ गया है क्या है vector भीया? I current है बेटा R distance है Mu naught by 4 pi constant है बेटा Mu naught को बोलते हैं हम लोग permeability of free space और यह Mu naught by 4 pi की value है constant बेटा, इसकी value है 10 to the power minus 7, SI units में अभी units की बाद बाद में कल लेंगे जब magnetic field की unit मिल जाएगी 10 to the power minus 7 in SI units Mu naught by 4 pi 10 की power minus 7 तो बेटा, यह तो हो गया vector form में, किस form में हो गया? Vector form में जड़ा, scalar form में try करें इसको, यह तो vector form में बताया, हमने Mu naught by 4 pi I DL cross R upon R Q, जड़ा, scalar form में लिखते हैं यह DL vector, यह R vector इनके बीच में अंगल theta So DL cross R को क्या लिख सकते हैं? DL R sine theta तो यहाँ पर लिख लेंगे DB का magnitude DB का magnitude अरे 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 बिना मार कर गिने lecture complete नहीं होता रे बाबा चलो, तो भाईया, क्या बोल ला हूँ मैं? DB का magnitude DB का magnitude is equals to Mu naught by 4 pi I DL cross R तो DL into R into sine theta upon R cube बेटा, R cube है, उपर R है तो एक R, एक R मर जाएगा और आपको मिलेगा DB का magnitude is equals to Mu naught by 4 pi I into DL बेटा, और क्या बचा? sine theta R से R cube से एक कंसिल क्या बचा नीचे? R square यह हो गया, बेटा, scalar form में यह हो गया, vector form में यह हो गया, आपका scalar form में clear? clear? तो DB क्या है? मैंने आपको बता दिया DB है, छोटी सी magnetic field यहाँ पे बनने वाली छोटी सी magnetic field किस की वज़े से? छोटे से current element DL की वज़े से कितनी है? Mu naught by 4 pi I DL vector cross R vector upon R cube मैंने का भया, यह किस form में हो गया? यह हो गया, vector form में फिर हमने का नहीं यार, scalar form में भी पता होना चाहिए हमने का अच्छा, ठीक है तो DL cross R को क्या लिख सकते हैं? DL cross R को क्या लिख सकते हैं? DL into R into sin theta लिख सकते हैं R से R cube cancel हुआ? मतलब यहाँ एक R कम हो जाएगा I DL sin theta बटे R square यह किस क्या हो गया? Scalar form Sir कौन सा इस्तिमाल करेंगे? Generally हम लोग यह यूज करते हैं हम लोग यह वाला यूज करते हैं ठीक है, क्यों यूज करते हैं? Magnetic field की value यहाँ से निकाल लो और direction राइट हैंड ठम रूल से निकाल लो, खत्म So छोटी सी magnetic field due to छोटा सा current element बेटा कितनी है? Mu naught by 4 pi ideal sin theta upon R square इसको बेटा याद करेंगे इन दोनों ही expression को याद रखेंगे इसको भी याद रखेंगे और इसको भी याद करेंगे सो बेटा vector form में क्या है? Mu naught by 4 pi ideal cross R upon R cube और याद रखना DL vector का direction is in a direction of current DL का direction क्या है? is in the direction of current क्या यह current carrying wire की magnetic field है? यह किसकी magnetic field है? current carrying element की लिका है ना current element है DL की R distance दूर wire से theta angle पे कितनी magnetic field है? mu naught by 4 pi I DL cross R बेटा R cross DL मत बोल देना सब उल्टा उल्टा हो जाएगा DL cross R upon R cube अब यहाँ यह क्या चीज है? constant है इसकी value कितनी है? 10 की पार minus 7 in SI units फिरम ने का यह तो vector form हो गया scalar में क्या करेंगे बिटा? DL cross R DL R sin theta लिख लेंगे R से यह cancel हुआ ideal sin theta बटे R square clear आगे बढ़े clear आगे बढ़े ideal sin अच्छा दोनों में से कौन सा use करोगे numericals के लिए numericals के लिए यूज करोगे यह first वाला यूज करोगे कि यह second वाला यूज करोगे by second वाला यूज करेंगे direction of magnetic field right hand thumb rule right hand thumb rule से ठीक है? right hand thumb rule से आगे बढ़े JMD, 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 JMD practice sheet जरूरी है जरूरी तो कुछ नहीं है जिंदिगी तो ऐसे भी चली जाएगी magnetic field is zero on the axis of current element जरूरी यह भी समझो magnetic field is zero on the axis of current element बेटा जरूरी यह भी समझो current element की axis पे magnetic field zero है कहने का मतलब बेटा माल लो यह आपका current element है dl है न? और current यू जा रहा है ठीक बेटा इस axis पे magnetic field हर जगे zero होगी मैं यहां पे magnetic field पूछू zero यहां पे magnetic field पूछू zero axis पे wire की axis पे magnetic field हमेशा zero होगी जैसे माल लो यह current carrying wire आई है ठीक है आप से कहा find magnetic field at point P यहां पे तो बेटा क्योंकि point P कहां पढ़ रहा है axis पे तो बेटा यहां magnetic field कित्ती होगी zero axis of wire पे हमेशा magnetic field zero होती है जैसे मैं यहां पूछ लूँ यहां कोई point Q है यहां magnetic field कित्ती होगी zero reason बड़ा असान है पेटा जरा ध्यान से देखो यहां पे देखो यह DL vector हुआ और यही R vector हो गया DL और R के बीच में angle zero दीरी हो गया जीदी बोल दिया zero degree हो गया जरा ध्यान से देखो reason बड़ा असान है यह देखो DL vector और यही हो गया R vector DL और R के बीच में angle कितना हो गया theta zero degree हो गया theta sin zero की value zero हो गई so magnetic field कित्ती आ गई zero clear हुई बात क्यों zero है समझ में आया क्योंकि angle zero है यहां से देखो आप यह DL vector यह DL vector यह DL vector यह R vector इनके बीच का angle कितना हो गया theta zero degree angle zero तो sin zero sin zero तो sin zero की value zero clear क्योंकि db का expression क्या है magnitude of db कितना है mu naught by 4 pi बोलो सभी लोग ideal sign theta बोलो भाया upon r square दो को magnetism बहुत असान है कुछ formula रटने है magnetism हलवा लगना है कुछ formula रटने है मेरे साथ कुछ हाथ का खेला खेलना आज आज पूरे lecture में हाथों का खेला खेलेंगे हम लोग राम नाम जपेंगे भाया काम बन जाएगा और कुछ formula भाया पकड़ने पड़ेंगे और सारे formula मैं आपको similar कराके दिखाऊंगा देखो मालब याद करने में तकलीफ ना हो यह मैं ensure करूँगा चलो भाया तो db की value कितनी है सभी लोग बोलेंगे mu naught बटे 4 pi ideal sine theta बटे r square db is equals to mu naught बटे 4 pi ideal sine theta बटे r square और बेटा theta किसके बीच का angle है theta किसके बीच का angle है angle between angle between dl vector and r vector और dl vector किस direction में होता है current के direction में यहाँ dl vector देखो इस direction में और यह r vector दोनों same direction में है clear सभी को चलें आगे बढ़ें हाँ बेटा इस तरफ 0 degree हो गया इस तरफ 180 degree हो गया साब बास बेटा एक बच्चे ने बहुत सही बता दिया इस तरफ अगर r देखो तो इस तरफ theta कितना हो गया 180 degree हो गया साइं 180 भी 0 होता है तो magnetic field 0 देखो इन सब में मत फसो तुम यह पकड़ लो बस यह पकड़ लो क्या magnetic field on the axis of current carrying wire is 0 अगर यह current carrying wire है तो इसकी axis पर magnetic field 0 होगी इसकी axis पर magnetic field 0 होगी axis पर magnetic field 0 होगी भया बात हो गई हम लोग की अब देखो direction of db या magnetic field direction कैसे मिलेगा direction कैसे मिलेगा dl cross r से जरा समझो बेटा db को vector form में लिखते हैं देखो तुमको रटवा दूँगा db को vector form में बेटा db को vector form में mu naught बटे 4 pi i into dl cross r बटे r cube बो सभी को याद हो गया आप तक db is equals to mu naught बटे 4 pi i into dl cross r बटे r cube बेटा इसका direction पूछा है यह किस से आया है धो vector के वही db का बेटा यह ज़्यादा reliable method है right hand thumb rule से right hand thumb rule थोड़ा सा चल जाता है 95% case में बट बेटा ये हमेशा सही होगा this is 100% true मैं हमेशा 100% true चीज भी बताता हूँ और फिर वो ही बताता हूँ जो जहां जालतर जगे जो चीज लग जाती है बट 100% true बेटा यह है ठीक है 100% true dl cross r का जो डिरेक्शन होगा वही db का जरा मिसाल देखते हैं पेटा फिरसे बही बेटा यह dl vector g master बेटा यह r vector g master यह p point g master यह theta angle g master अब बेटा बताओ यहाँ बेटला मैंगनेटिक फील्टर डिरेक्शन क्या होगा यह r vector हो गया और यह आपका dl vector DL cross R, देखो DL यू है, R यू है, DL cross R, बेटा, screw rule तो पढ़ा होगा न, vector product में, cross product के लिए screw rule होता है, DL और R, DL cross R, किदर जा रहा है, बेटा, DL cross R, screw किदर जा रहा है, अंदर, inwards, बोलो clear न, DL cross R, बेटा, ये ज़्यादा reliable है, ये कभी गलत नहीं होगा, mu naught by 4 pi, ideal cross R, बेटे R cube, ये actual formula है, है न, और ये तो हम लोग ने दिमाग लगा के, सिर्फ scalar इसका value निकाल लिया, direction देखा जाएगा, ऐसा सोचा, mu naught by 4 pi, ideal cross R upon R cube, तो बेटा, किदर direction आया, inwards, अब आए भईया, कौ होता है, इसलिए इसको use करते हैं, अब ये ता, ये क्या बोलेंगे, थम को रखो current के direction में, रख लिया, fingers को curl करो, किस thumb को बेटा, right hand के, thumb काट के मत रख देना, thumb को रख दिया, अब कैसे निकाले direction, right hand के thumb को रखे, current के direction में, fingers को curl करें, किदर आ रहा बेटा, direction, inverse, so आप DL cross R क direction का direction देख सकते हो, या आप simple right hand thumb rule भी use कर सकते हो, reliable कौन है, ज्यादा, ये है, बट लगाना कौन सा है, ये, क्योंकि ये असानी से लग जाता है, तो maximum case में, लगाएंगे यही, thumb को रखा current के direction में, fingers को curl किया, या तो DL cross R, clear है बेटा, बहुत बढ़ी है, यहाँ पे आपका, बायोड सिवेट लॉग खतब हुआ, चलो, सवाल करते है, यूनिट, अच्छा, यूनिट्स of magnetic field intensity, बेटा, B की यूनिट, magnetic field intensity, B की यूनिट हमसे मांगी है, तो बेटा, इसकी B की यूनिट हम लो निकालते हैं, इस formula से, F is equals to IBL, यहाँ से आप B की यूनिट निकालते हो, क् निकालते हैं, B की यूनिट होती है, टेसला, है मां, सभी को बता होगा, तेसला, magnetic field intensity की यूनिट क्या होती है, टेसला, टेसला क्या होता है, न्यूटन पर अम्पियर मीटर, क्या होता है, न्यूटन पर अम्पियर मीटर, कैसे आएगा जड़ा देख लो, F is equals to IBL, बेटा, F stands for force, I of course stands for current, I stands for current, B stands for magnetic field, and L stands for length, यह आगे हम लोग पढ़ेंगे formula, force होना, current carrying wire में, बेटा, यहां से B क्या हो जाएगा, F upon I into L, बेटा, force की यूनिट, न्यूटन, current की यूनिट, ampere, length की यूनिट, meter, बोलो clear है, B का formula बना लिया हमने, B का formula बना लिया, B को subject बना लिया, B को subject बना लिया, बेटा, B is equals to F upon I into L, बेटा, force की यूनिट, newton, current की यूनिट, ampere, length की यूनिट, meter, newton पर ampere, बेटा, इसी को आम लोग बोलते है, Tesla, denoted by capital T Tesla, clear है, Tesla, denoted by capital T, clear कह रहे हैं कि Elon Musk के ancestor ने दियोंगे, कैसी generation है, Nicholas Tesla को नहीं जानती, Nicholas Tesla नहीं दिया है, scientist के नाम पे है, चले आगे बढ़े, Tesla, इसको बेटा, Weber per meter square भी बोलते है, एक unit और होती है, लिखना चाहो तो लिख लो Weber per meter square, ऐसे भी लिखा जाता है कई बार, Weber per meter square, Weber per meter square, चलो, आगे बढ़ते हैं, Newton per ampere meter या Tesla, बेटा सवाल आ गया, 1996, बहुत पुराना सवाल बेटा, The magnetic field DB due to a small current element DL at distance R and element current I is, बताएं बच्चों जल्दी से, A, B, C, D, mu naught by 4 pi I DL cross R upon R cube, कहा है, mu naught by 4 pi I DL cross R upon R cube, B, सभी का आगया, बी, mu naught by 4 pi I DL cross R upon R cube, B, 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 चलो, आगे बढ़ते हैं, यह था by or savert law, आगे बढ़े बेटा by or savert law के application है, अब current element के help से, हम पूरे पूरे wire की वज़े से, magnetic field निकालेंगे, एक element की वज़े से आगया, अब पूरे wire की निकालेंगे, कैसे, integrate करके, पर हम integrate नहीं करेंगे, हम formula पढ़ेंगे, ठीक है, तो अब देखो, आगे बढ़ते हैं, अब we have a straight wire of length capital L, carrying current I, and P is a point at perpendicular distance A from the wire, अब पहली बात सुनो, दियान से यहाँ पे, कि P जो है, वो midpoint के सामने हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, guaranteed नहीं है कि midpoint के सामने, यह बात दिमाग में डालो, P क्या है, P is a point at perpendicular distance A, बस यह पता है कि P यहाँ से perpendicular distance A पे है, यह क्या है बेटा, wire है, जिसकी एक defined length है, infinite wire नहीं है, अब we have a straight wire of length L, carrying a current I, and P is a point at perpendicular distance A from the wire, अब बेटा, P पे हमें magnetic field बतानी है, करते कैसे हैं, एक current element की वज़े से यहाँ magnetic field निकालते हैं, फिर दूसरे current element की वज़े से यहाँ magnetic field, फिर तीसरे की वज़े से यहाँ magnetic field, फिर चौथे की वज़े से सारे current element की वज़ा से, यहाँ पे magnetic field निकालकर, उसको साम बना देते हैं इंटिग्रेट कर देते हैं, तो net magnetic field, तो overall बेटा answer क्या आता है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको यहां से जोड़ेंगे, ऐसे, ध्यान देना बेटा, ध्यान दीजे, इसको यहां से जोड़ेंगे, और इसको यहां से, वायर के दोनों end को, उस P point से जोड़ लो, जहां पे magnetic field आपको निकालनी हो, जोड़ लिया, बेटा, इस angle को हम बोलेंगे theta 1, और इस angle को बोलेंगे theta 2, एक angle को बोला theta 1, एक angle को बोलेंगे theta 2, ठीक है, तीता 1 और ये हो गया तीता 2 बेटा P पे जो magnetic field होगी वो कित्ती होगी इसमें current कितना है I current माल लेते है इसमें current माल लेते है I जा रहा तो बेटा P पे जो magnetic field होगी वो होगी ध्यान से सभी लुखोंगे B is equals to mu naught by 4 pi B is equals to mu naught by 4 pi current कितना है I I distance कितना है A perpendicular distance bracket में sin theta 1 plus sin theta 2 ये किसकी वेशे निकाला बेटा हम लोग ने एक finite wire की वज़े से किसकी वेशे finite wire की वज़े से जिसकी length कितनी है capital L क्या लिखा हमने B is equals to mu naught by 4 pi देखो ये हमेशा मैं रखूँगा mu naught by 4 pi को मैं जितना ज़्यादा हो सके अपने पास रखूँगा आज के पूरे lecture में ये constant है ना इसको अपने साथ रखेंगे 10 की पार माइनस 7 इसकी value है i by a i upon a sin theta 1 plus sin theta 2 अब sin theta 1 sin theta 2 कैसे लेना है समझ में आया आपको जो wire दिया हो मालो आपको ये wire दे दिया आपको जो wire दिया हो बात सुनो ध्यान से आपको ये wire दे दिया और यहां मालो p point दे दिया तो आपको क्या करना है बेटा p point को wire के end से connect करना है मालो ये wire given है ये p point तो आपको क्या करना है आपको wire के ends को P point से connect करना है ये perpendicular distance आपका A होगा ये angle आपका theta 1 ये angle आपका theta 2 तो इस तरह से खेल खेलना होगा clear है? जैसे मान लो आपको यू दे दिया wire और यहाँ दे दिया कहीं P point अब आपसे कहाँ P पे magnetic field निका लो तो आप क्या करोगे? wire के दोनों end को P से connect करोगे फिर perpendicular गिराओगे P से wire के उपड़ इस distance को A बोलेंगे this will be theta 1 this will be theta 2 बोलो clear है? बोलो clear है यहाँ तक? बोल भाई अरे बोल भाई क्या है यहाँ तक बात? तेरे को समझ में आई आगे बढ़े बोलो clear है यहाँ तक? A स्क्वेर होगा नहीं बेटा I by A simple mu naught by 4 by I by A sin theta 1 plus sin theta 2 direction बेटा right hand thumb rule से current के direction में thumb रखा fingers किदर जा रही? अंदर तो मिल गए direction कहीं inward होगा कहीं outward होगा वो तो depend करता है जैसे माल लो मैं यहाँ current यू कर दूँ अब बताओ current direction में थम रखा यहाँ पे fingers कैसी आई? outward होगा यहाँ माल लो मैं current की direction को यू कर दूँ thumb को रखा current direction पे P पे magnetic field कैसी आई? inverse तो wire के दोनो end को किस से जोड़ना है? P point से जोड़ना है P से एक perpendicular गिराना है यह angle theta 1 यह angle theta 2 चलो भाई आगे बढ़ते हैं सभी को समझ में आगे हैं mu naught by 4 pi i by a sin theta 1 plus sin theta 2 इसको आप याद रखेंगे mu naught by 4 pi i by a sin theta 1 plus sin theta 2 चलो सवाल आ गया from the figure shown find the magnetic field at P if I is equals to 10 ampere A is equals to 70 cm theta 1 is 37 degree and theta 2 is 33 degree चलो बच्चों जली सकी आजा यह 37 degree यह 33 degree यह 70 cm तो बेटा यहाँ पे P पे magnetic field चाहिए मुझको simple है बेटा B is equals to formula based mu naught by 4 pi i by a sin theta 1 plus sin theta 2 mu naught by 4 pi की value 10 की par minus 7 current कितना दिया है बेटा 10 ampere A की value किती है 70 cm 70 cm यानि 0.7 meter या 70 बटे सो जाओ लेना चाहो 70 cm यानि 70 upon 100 meter और बताओ sin theta 1 बेटा sin 37 कितना होता है 3 by 5 और sin 53 4 by 5 यह तो अब तक आपको आगे होगी कहानी यह 37 डिगरी वाला triangle 3, 4, 5 और तिरपन डिगरी वाला 4, 3, 5 तो sin 37 कितना हो गया 3 by 5 sin 53 कितना हो जाएगा बेटा 4 by 5 clear तो कितना हो गया 10 की par minus 7 into 10 यह 0, 0 cancel एक 10 और उपर आ गया upon 7 3 प्लस 4, 7 बटे 5 7 से 7 cancel 5 बटे 5 5, 2 जा 10 10 की par minus 6 2 into 10 की par minus 6 तसला 2 into 10 की par minus 6 2 micro tesla 10 की par minus 6 मतलब 2 micro tesla सबी का आ गया 2 micro tesla clear sin 37 हो गया 3 by 5 sin 53 हो गया 4 बटे 5 clear 2 micro tesla B, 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 B चलो बहुत बढ़ी है next use bio-severt law to obtain an expression for the magnet अच्छा यहाँ पर direction बता सकते हैं बेटा current का direction ही नहीं given है माल लेते हैं अगर current इस तरफ है माल ले अगर current ऐसे है तो magnetic field कैसी होगी inverse चलो current अगर उपर माल लेए तो magnetic field inverse next बेटा next क्या है use bio-severt law to obtain an expression for the magnetic field at the center of a coil bent in the form of a square of side to a carrying current I तो बेटा यह जो coil है इसमें I current बेह रहा है ठीक है screen के काफी side में है कोई बात नहीं इसमें I current बेह रहा है आपको क्या निकालना है बेटा इसके center पे magnetic field use bio-severt law to obtain an expression for the magnetic field at the क्या चाहिए आपको बेटा magnetic field at the center of a coil तो बेटा इस coil के center पे magnetic field चाहिए यहाँ पे अच्छा अब बेटा आप देखो यहाँ पे चार finite wires है एक यह finite एक यह एक यह किसी एक की वज़े से magnetic field निकाल लेते हैं इस wire को मैंने one बोल दिया इसकी वज़े से इस point P पे magnetic field कहां पे निकाल ली है बेटा expression for the magnetic field at the center of a coil तो मैंने center पे P point ले लिया यहाँ पे magnetic field चाहिए तो भाईया मैंने का इस wire की वज़े से आओ निकालते हैं तो क्या करोगे इस कोपचे को इस से जोडोगे इस कोपचे को इस से जोडोगे यह एक perpendicular गिराओगे बेटा side कितनी है ध्यान से देखो side कितनी है 2A है कितनी है 2A है कितनी है 2A तो यह कितना होगा A हो जाएगा चलो यह तो A हो गया clear यह 2A है तो आधा यह A हो गया चलो बेटा एंगल की बात करते है यह एंगल 90 degree होता है यह कितना हो गया 45 है ना बेटा square में यह एंगल कितना होता है 90 तो यह कितना हो गया 45 और 45 के, बोलो सबको यहां तक clear हो रहा है यह हो गया A, यह बेटा 95, 90 तो यह 45 डिगरी अब बेटा magnetic field due to first wire तो first wire की वज़े से mu naught बटे 4 pi current कितना है I, बटे A sin theta 1 यानि sin 45, sin theta 2 यानि sin 45 तो बेटा यह हो गया mu naught बटे 4 pi I by A, अच्छा, sin 45, 1 by root 2 sin 45, 1 by root 2, यह कितना हो गया बेटा 2 by root 2, बोलो सही है sin 45, 1 by root 2, sin 45, 1 by root 2, 2 by root 2 यह बेटा एक wire की वज़े से हुआ direction क्या होगा, thumb रखा current के direction में fingers किदार, अंदर, inwards thumb रखा current के direction में, finger किदार, inwards इसकी वज़े से सोचो thumb रखा current direction में, finger किदार है, inwards इसकी वएसे भी inwards है, इसकी वएसे thumb रखा current direction में, direction inwards, इसकी वएसे thumb रखा current direction में, inwards तो बेटा, सबकी magnetic field inwards है और सबकी बराबर भी होगी, symmetry दिख रही है इसकी वएसे भी दोनों एंगल 45, 45 इससे भी distance है, इसकी वएसे भी दोनों एंगल 45, 45 इससे भी distance से वेट्री दिख रही है यानि इसकी magnetic field किदार है, अंदर इसकी भी अंदर, इसकी भी अंदर और इसकी भी अंदर, सबकी अंदर है सबकी बराबर है, तो इसका 4 गुना कर देते है B net is equals to B1, plus B2, plus B3, plus B4 और यह सब बराबर होंगे बेटा तो हम लोग लिख सकते है, 4 times of B1 इसको 4 से multiply कर दो बेटा कितना हो जाएगा, 4 into mu naught बटे 4 pi i by a 2 by root 2 तो यह 4, 4 cancel, 2 by root 2 बेटा, उप़र इसको root 2, root 2 लिख लेंगे एक root 2 cancel हो जाएगा, so root 2 into mu naught बटे pi, i by a यह आएगा, root 2 into mu naught बटे pi, i by a option C, आया क्या option C, अच्चा बेटा ऐसी जगह में, option C आगे बहुत बड़िया, ऐसी जगह में जहाँ पे आपको एक closed coil दिख रहा हो वहाँ पे magnetic field निकालने का एक और तरीका है, क्या तरीका है सुनो दियां से, जहाँ closed coil दिखे भले ही square हो, भले ही circular हो भले ही rectangle हो भले ही parallelogram हो, भले ही आपका triangle हो, कोई भी closed coil अपनी right hand की fingers को हाँ हाँ, उल्टा कर दो खेल को खेल को उल्टा कर देंगे, right hand की fingers, यह सारा खेल इसमें डोनों हाथों का है वैसे मैं यह हाथ यूज़ी नहीं करता हूँ ले fun hand rule आता है मैं कहीं ** राहएंड से सारा खेल right hand की fingers, इस हाथ से मैं सारा केल खेल दूँगा मैं left hand use नहीं करूँगा ठीक है और इस हाथ मैं एक ही rule बताऊँग यही से ठीक है, चरद ध्यान सुनो, right hand की fingers को current की direction में curl करो और जिदर thumb point करे, वो magnetic field का direction उल्टा कर दिया सरा, हाँ, coil के case में ने उल्टा कर दिया, वड़ा असान है right hand की fingers को curl करो current के direction में, जिदर thumb point करे that is the direction of magnetic field, बोलो clear है right hand की fingers को curl किया current की direction में, thumb किदर point किया? अंदर, this is the direction of magnetic field, clear? right hand की fingers को curl किया current direction में, thumb अंदर, चलो next बेटा, क्या है? the magnitude of the magnetic field at the center of an equilateral triangular loop of side 1 meter which is carrying a current of 10 ampere, तो बेटा ये 1 meter की side है और कितना current केरी कर रहा है? 10 ampere current केरी कर रहा है ठीक है? 10 ampere current केरी कर रहा है अच्छा, क्या पूचा है? magnitude of magnetic field at the center of an equilateral triangle बेटा, center पर मांगा है, यहाँ पर magnetic field मांगिए, P point पर तो क्या करोगे बेटा? इसकी वज़े से magnetic field निकाल लेते हैं जो इसकी वज़े से होगी, वही इसकी वज़े से होगी यह तो समझ में आ गया होगा direction of magnetic field, current के direction में fingers को curl किया, thumb किदर गया, अंदर तो inverse है, सबकी same direction में होगी समझ में आ रहा है देखो चला, इसकी वज़े से inward, इसकी वज़े से inward इसकी वज़े से, clear? थम रखा current direction, fingers, अंदर थम रखा current direction, finger, अंदर या तो fingers को curl किया, current direction में थम, अंदर चलो, तो एक की वज़े से निकालना है, बेटा अब क्या करना पड़ेगा? इस wire के end को P से जोड़ना पड़ेगा इस wire के ends को P से जोड़ना पड़ेगा यह perpendicular A गिराना पड़ेगा बेटा, यह equilateral triangle है यह पूरा angle 60 degree होगा तो यह कितना हुआ? 30 degree यह 90 तो यह 30, यह 90, तो यह कितना हुआ? 60 degree इसदर से बेटा, यह पूरा angle 60 degree होगा यह अपने angle को बीच से कार्ड दिया 30 degree यह 90, अब इस triangle में देखो 1 90, 1 30, तो यह 60 तो theta 1, theta 2 कितना हो गया? 60, 60 हो गया तो बेटा, एक की वज़े से B1 is equals to mu naught बटे 4 pi current i बटे A sin 60 plus sin 60 बोलो clear है? दोनों angle कितने आएंगे? 60, 60, 30, 30 तो नहीं रख रहे हो कोई 30, 30 तो नहीं रख रहा है बेटा यहाँ से इसको मैंने join किया यहाँ से इसको join किया यह पूरा 60 था तो इसको 30, यह 90 30, 90 तो यह 60 यह पूरा 60 था, यह 30, 90 तो यह 60 clear है? चलो तो theta 1, theta 2, दोनो 60, 60 degree sin 60, sin 60 चलो बेटा अब current कितना है? 10 ampere और बेटा, A की value कितनी होगी? निकाल लेते हैं यह side कितनी है? 1 meter तो यह कितना हो जाएगा? 0.5 है ना? off side 1 meter side कितनी है? 1 meter है बेटा यह तो यह कितना हो गया? 0.5 meter यहां से आप A निकाल सकते हो यह triangle देखो यह A है यह angle 30 degree है और यह 0.5 है यहां से बेटा 10.30 is equals to perpendicular upon base 10.30 कितना होता है? 1 by root 3 तो A कितना हो गया? 0.5 by root 3 off value रखते हैं बेटा mu 0 by 4 pi 10 की पार माइनस 7 current कितना है बेटा? 10 ampere A कितना है? 0.5 by root 3 तो 0.5 by root 3 तो root 3 को उपर भेज़ दें A की value कितनी होगी? यहां से 0.5 by root 3 तो root 3 उपर चल गया sin 60 is बेटा root 3 by 2 sin 60 is root 3 by 2 दोनो जोड दिया so 2 times of root 3 by 2 बोलो सही है? sin 60 is root 3 by 2 root 3 by 2 times of 2 to cancel होगी है root 3 into 3 root 3 into root 3 3 बन जाएगा 0.5 से पार पर 0 5 into 5 5 to the 10 20 so 10 की पार minus 7 into 20 root 3 into 3 होगया 3 root 3 is a 6 6 into 10 की पार minus 6 बोलो सही है? 2 3s are 6 और 1 0 को इदर लगए 10 की पार minus 6 ये बेटा 1 की वज़े से है 3 की वज़े से इसका 3 गुना हो जाएगा है की नहीं? ये कितना हो गया? 10 की पार यानि 18 माइक्रो टेसला will be the answer D बोलो आ गया सभी का D 18 माइक्रो टेसला तो क्लियर हो गई बेटा ये बात हम फाइनाइट वायर की वज़े से माइग्नेटिक फील्ड आप निकाल लोगे म्यू नौट बाई 4 पाई आई बाई A साइन थीटा वन प्लस साइन देखो कुछ पार्ट्स दिखेंगे इस चाप्टर में आपको और उन पार्ट्स को अच्छे से ग्राप कर लो पूरा चाप्टर कम्प्लीट ठीक है? तो फाइनाइट वाईर की वज़े से हमें मैगनेटिक फील्ड निकालना आ गया कि अगर हमें एक फाइनाइट वाईर देता है और वहां से A डिस्टेंस में कोई पॉइंट P देता है तो सबसे पहले हमें क्या करना है? वाईर के एज़ेस को P पॉइंट से जोड़ना है इस एंगल को थीटा 1 बोलना है इसको थीटा 2 बोलना है उसके बाद मैगनेटिक फील्ड कित्ती होगी? अगर वाईर में करेंट आई है तो मैगनेटिक फील्ड कित्ती होगी? मू नॉट बाई 4 पाई बोलो आई बाई ए अरे बोलो साइन थीटा 1 प्लस साइन थीटा 2 मू नॉट बाई 4 पाई आई बाई यह साइन थीटा 1 प्लस साइन थीटा 2 वाईर के एज़ेस को जोड़ना है यह याद रखना अगर यह सर्किल है जो तो बताएंगे आगे सर्किल की बात करेंगे थोड़ी दिर रुको चलो Magnetic field due to a straight wire of infinite length अब देखो अब infinite length की बात करेंगो कई बार infinite length बोलेगा कई बार आपसे long wire बोलेगा जब आपसे long wire यूज करें तो long wire का मतलब बहुत long exam में long लिखा मतलब infinite wire तो अगर यह wire infinitely लंबा हो जाए समझते हो ना सही में infinitely लंबा नहीं होता ना infinitely लंबा मतलब कि यह point इतना close हो कि इसको यह wire infinite दिखे है यहां समझ लो मेरे पास एक 100 meter का wire है कितने meter का 100 meter एक meter इतना होता है 100 meter का एक wire और मैं उसके एकदम पास में खड़ा हूँ मैं उपर देखूँगा मुझे तो wire infinity तक दिखेगा और मेरे को हवा में थो उपर लटका दो थोड़ा उपर लटका दो बीच में ले आओ wire के मैं नीचे भी देख रहा हूँ मुझको infinity तक wire तो क्योंकि मेरा wire से distance कम है इसलिए wire मुझको infinitely लंबा दिखता है और बेटा इस case में आप क्या करोगे यहाँ ते इसको जोडो तक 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 अब बेटा यह angle कितना होगा 90 अज बेटा यह infinite wire है ना तो यह line कहां मिलेगी इस से यह देखो कितना एंगिल हो गया 90 और नीचे भी कितना हो जाएगा 90 तो थीटा 1 थीटा 2 दोनों की वैलू कित्ती हो जाएगी 90 डिग्री हो जाएगी टीटा 1 थीटा 2 अरे भाय यह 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 से कम मिलेगी यह infinite पे जा रही है और यह भी इन्फानेट पे जाएगी है ना दो पहले लैंज कहा मिलती है इंफिनिटी पे जाके मिल नैंसे में किसे मिलेगी यह समझ रहो इसे टिथा पर यह उपर अरे और उपर और अहलो भाई अंगल कितना हो गया कि उत्यूशलाइं कि यह सुतंतर इसके अंड से वाई क्या मिलाना है, end को मिलाना है, p-point से, end को मिलाना है, end का है, का है, का है, का है, का है, का है, और या, भाईया, तो यह कितना हो गया, 90 डिगरी, तो बेटा, यहाँ पे क्या हो जाता है, infinite wire में, theta 1, theta 2, दोनों बराबर 90, बेटा, आप magnetic field कित्ती हो जाएगी, mu naught by 4 pi, i by a, sin 90 plus sin 90, बेटा, sin 90 की value 1, sin 90 की value 1, तो यह हो गया, 1 plus 1, 2, ठीक है, 2, तो एक काम करो, ऐसे लिखो, mu naught by 4 pi, 1 plus 1 हो गया, 2, 2 i by a, कट्टम कुट्टा मत खेलना, कट्टम कुट्टा ना खेलना, mu naught by 4 pi को पास रखना, समझ में आया, mu naught by 4 pi, 2 i by a, कट्टम कुट्टा नहीं खेलेंगे, सिवं कस्यब बोल रहे हैं, बहुत tension है, तो बेटा, acceleration भी यादा होगा, सर्ट, teach fast, पढ़ा दिया, fast का मतलब होता है, तेज, पढ़ा दिया मैंने, teach fast, इसने कहा, fast को पढ़ाओ, मैंने fast पढ़ा दिया, और कोई concept बेटा जो तुमारे कमजोर हो, slow भी पढ़ा सकता हूं मैं आपको, so, B is equals to mu naught by 4 pi 2i by A, clear, B is equals to mu naught by 4 pi 2i by A, बेटा, mu naught by 4 pi को मत मारना, 2 से इसको cancel, मत करना, मत करना, mu naught by 4 pi 2i by A, तो बेटा, किसके लिए हो गया, infinite wire के लिए, mu naught by 4 pi 2i by A, infinite wire के लिए, mu naught by 4 pi 2i by A, clear है, चलो, सवाल 1992 का, the magnetic field at distance r from a long wire carrying current i is 0.4 tesla, the magnetic field at distance to r is, तो बेटा, बोल रहा है, current carrying wire से r distance पे, magnetic field कितनी है, 0.4 है, तो बोल रहा है, कि magnetic field at distance to r, बेटा, कौन सा wire है, infinite wire है, क्यों infinite बोल दिया मैंने, क्योंकि इन्होंने क्या लिखा है, long, long मतलब infinite, तो बोला है, at a distance r from a long wire is 0.4, तो 2r, तो बेटा, हमने, magnetic field का expression देखा है, क्या है, mu naught by 4 pi 2i by A, तो बेटा, inversely proportional है distance से, inversely proportional है distance से, आप distance को double करोगे, magnetic field, half हो जाएगी, तो यहाँ नहीं magnetic field कितनी हो जाएगी, 0.4 divided by 2, 0.2 tesla, बोलो clear है, inversely proportional to distance दिख रहा है, आप distance को double करोगे, magnetic field half हो जाएगा, 0.2 tesla, कोई सवाल, कोई दिक्कत, हलवा सवाल, clear है, inversely proportional to distance, आप जा distance को double किया, magnetic field half हो जाएगी, चलो आगे बढ़ते हैं, next, next क्या है बेटा, चलो पड़ो करो, magnetic field निकालनी आपको p point पे, दो infinitely long wire है और p point पे magnetic field find करनी है, बताओ, दो infinitely long wire है और p point पे magnetic field find करनी है रहे बाबा, बताओ, चलो, two very long and insulated wire are kept at 90 degree angle from each other in x-y plane as shown in the figure, the wire carries current of equal magnitude i and i, whose directions are shown in the figure, the magnetic field at point p will be, पे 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 निट magnetic field चाहिए, देखो यह current i है, इसकी वज़े से magnetic field कित्ती होगी, इसको मैं 1 बोल दूँ, इसको मैं 2 बोल दूँ, दोनों symmetrical है मिटा, इसकी वज़े से magnetic field कैसी 1 की वज़े से, inverse है, 1 की वज़े से कैसी है, inverse है कित्ती होगी, mu naught by 4 pi, 2i by d, infinite wire है रहे है न, so 2i by d, कैसी, inverse, और बेटा 2 की वज़े से देखो magnetic field कैसी होगी, outwards, बेटा current यह जा रहा है न, इसके वैसे magnetic field कैसी होगी पीपे, outwards, और value भी सेम हो जाएगी बेटा, b2, सेम होगी, mu naught by 4 by 2 by d, और direction कैसा होगया बेटा, outwards होगया, तो एक inverse, एक outward, net magnetic field कित्ती होगई, zero होगई, क्या सभी का आ गया, ए, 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 जीरो, clear, आगे बढ़ते हैं, next बेटा, 1996, क्या है, where do we expect the resultant magnetic field to be zero, बेटा, एक current carrying wire आईए है, एक current carrying wire आईए है, आपको कहां पे लग रहा है, कि resultant magnetic field zero होगी, where do we expect, where do we expect the resultant magnetic field to be zero, बेटा, दो wire है, दोनों की वैसे magnetic field बनेगी, एक I, एक I, कहां पे net magnetic field zero होगी, चलो, दूरते हैं, कोशिश करते हैं, एक बार यहां देखते हैं, क्या हाल है, यहां पे magnetic field इसकी वैसे, inverse, और इसकी वैसे, outwards, और बराबर तो होगी, क्योंकि जित्ते distance पे इससे है, उत्ते distance पे इससे है, तो यहां पे zero हो गई, अच्छा, और कोई point, और कोई point, यहां पे हो गई zero, क्या है, on CD, on AB, on B, both OD and BO, OD and BO, on AB and CD, अच्छा, बेटा, इस पे तो zero होगी, पूरी जगा, यहां पे point देख लो, इसकी वएसे magnetic field, inverse, इसकी वएसे magnetic field, outwards, क्योंकि बराबर distance पे है, तो magnetic field net कित्ती हो जाएगी, zero, बोलो समझ में आया, हमें किस पे चक करना है, CD पे चक करना है, AB पे चक करना है, OD पे चक करना है, BO पे चक करना है, यहां पे point लेके देखो, जितना दूर इससे है, उत्ता दूर इससे है, तो magnetic field तो बराबर होगी, इसकी किदर है, अंदर, और इसकी किदर है, बाहर, तो बेटा, zero हो जाएगी इस पूरी line पे, अच्छा, जड़ा इधर देखो बेटा, जितने distance space से है, उत्ते distance space से है, बेटा, इसकी वैसे magnetic field अंदर, और इसकी वैसे magnetic field बाहर, बेटा, यहां भी zero होगी, तो O A पे भी zero है, O B पे भी zero है, यानि A B पे zero है पहली बात तो, A B पे तो zero हो गई, यहां भी zero यहां चेक करो, जित्ती दूर यहां से, उत्ती दूर यहां से, बराबर distance पे है, धीमा हो रहा है क्या, चलू आगे समझ में आगे है सब को क्या कहानी, जित्ती दूर यहां से, उत्ती दूर यहां से, तो magnetic field बराबर होगी, इसकी वैसे अंदर, और इसकी वैसे बाहर बेरा यहाँ देखो CO पे यह point ले लिया बेटा जित्ती दूर यहाँ से उत्ती दूर यहाँ से बराबर होगी इसकी वैसे magnetic field outwards और इसकी वैसे magnetic field outwards तो यहाँ तो 0 नहीं हो सकती दोनों के वैसे outwards है यहाँ देख लो बेटा पॉइंट लेके जित्ती दूर यहाँ से उत्ती दूर यहाँ से बराबर तो होगी होगी इसकी वैसे magnetic field inwards इसकी वैसे magnetic field inwards दोनों के वैसे invert है बेटा 0 नहीं हो सकती है तो इस line पे 0 नहीं है इस line पे 0 है 20 सभी को आ गया अरे सर समझ गया बहुत बड़ी है बेटा next 2004 का सवाल चलो यह समझो 2014 का सवाल है 2014 का सवाल है 2014 बाई 2 identical long conducting wires AOB and COD are placed at right angles to each other with one above the other such that O is the common point for the two the wire carry current I1 and I2 respectively point P is lying at distance D from O along a direction perpendicular to the plane containing the wires दो मैं देखो यह सवाल असान है language का फिर इस सवाल का सही डाइग्राम बन जाए तो 50% question महीं solve है तो को exam में क्या होता है यह बहुत बड़ी एक strategy है और यह बहुत बड़ा एक point है कि exam में questions गलत होने का major region physics के अंदर यह होता है कि आप सही डाइग्राम नहीं बना पाए question बहुत असान है यह इसका सही डाइग्राम अगर बन जाए तो बात बन जाए two identicals long conducting wires AOB and ACOD are placed at right angles to each other with one above other such that O is the common point for the two देखो चला इसको मैं कैसे बना रहा हूँ अगर इसका सही डाइग्राम बन जाएगा तो यह question हलवा हो जाएगा otherwise यह question tough है चला तो बेटा क्या है दो आपके पास wire है AOB यह AOB हो गया और दूसरा कौन सा है COD cash on delivery यह हो गया COD अच्छा फिर क्या है with one above the other such that O is the common point for the two the wire carry current I1 and I2 चलो इनको wire में current भी carry करा देते हैं इसको मैंने current दे दिया I1 और इसको मैंने current दे दिया I2 the wire carry current I1 and I2 आगे कहानी देखते हैं बेटा आगे कहानी बढ़ेगी अभी the wire carry current I1 and I2 इसको मैंने दे दिया I1 इसको दे दिया I2 फिर देखो आगे क्या कहानी है पॉइंट P is lying at distance D from O O से D distance पे P point है along the direction ये देखो पॉइंट P is lying at distance D from O along the direction perpendicular to the plane containing the wires बेटा ये plane है जो wire को contain किया है ये X, ये Y, ये Z तो किस plane में है wire? X, Z में है point P is lying at distance D from O point P is lying at distance D from O along the direction perpendicular to the plane containing the wires point P बेटा कहीं इसे है, पॉइंट P देखो ऐसे है clear हुई बात? point P is lying at distance D from O along the direction perpendicular to the plane containing the wires इस plane में wire है, इसके perpendicular perpendicular to the plane containing the wires the magnetic field at the point P अब P पे magnetic field चाहिए बेटा ये कैसा wire है? two long conducting wires, बेटा दोनों कैसे हैं? infinite wire है, long conducting, infinite ये भी infinite इसकी वएसे बेटा magnetic field current के direction में थम रखा, magnetic field यू बाहर current direction में थम रखा, P पे magnetic field बाहर outwards आ रही है, ये हो गई magnetic field B और इसकी वएसे बेटा, current direction में थम रखा magnetic field इधर, तो ये इसकी वज़े से इधर है इसको मैंने B2 बोल दिया और इसकी वएसे magnetic field बेटा, हाँ, बाहर हो गई एक मिनिट, दोनों के वएसे magnetic field निकाल नहीं? चलो, हाँ, इसकी वएसे magnetic field बेटा, बाहर तो ये हो गई B2, है ना? और इसकी वएसे magnetic field, A, P पे, P पे, P पे, P पे current direction में थम रखा, P पे, P, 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 पे, खचक इधर X में, तो ये X में गई, ये Z में गई, यानि कितने angle पे है बेटा? 90 degree पे है, 90 degree पे है, है ना? current direction में थम रखा, मैं गई भी ले, A, A, इधर, यानि X में एक X में है, एक Z में है, बेटा, value कित्ती होगी इनकी? देखो, B1 की बात करूँ, B1 इसकी वेसे है, infinite wire, D distance पे mu0 बटे 4 pi, 2i1 बटे D, और B2 की बात करूँ बेटा, B2 इसकी वेसे यह भी infinite wire, इससे D distance पे, mu0 बटे 4 pi, 2i2 बटे D, बोलो सही है और दोनों कितने angle पे हैं, बेटा, 90 degree पे है, अच्छा, एक काम करें, बेटा, इसको हम यह बोल सकते हैं सारी चीज़ तो same है, k times of I1, और इसको बोल सकते है, k times of I2, यह ना? बेटा, net magnetic field कित्ती होगी, net magnetic field देखो, B1 इधर है, X में, और B2 इधर है, किधर है, Z में, angle कितना होगी है, 90, तो net magnetic field को दियू होगी, कित्ती होगी, under root, B1 square, plus B2 square, B1 क्या है, K I1, so K square, I1 square, B2, K I2, K square, I2 square, बेटा, K square common बाहर आ गया, under root, I1 square, plus I2 square, बेटा, K की value कित्ती है, mu naught by 4 pi, 2 by D, clear, इस 2 से इसको cancel कर लो, mu naught by 2 pi D, mu naught by 2 pi D, under root, I1 square, plus I2 square, बोलो आया, बोलो आया, D, बेटा, इसमें diagram का खेल था, कर diagram सही बनेगा, तो खेल सही बनेगा, बना नहीं, बना लटक जाओगे बेटा, इसमें, two identical conducting wires, A, O, B, N, C, O, D, are placed at right angles to each other, जिनको नहीं समझ में है, इसको धीमा से करके, lecture के बाद एक बाद फिर दरीबीट करके देखेंगे, right angles to each other, such that, फिर क्या है, with one above the other, such that O is the common point for the two, the wire carries current I1 and I2, point P is lying at distance D from O, along a direction perpendicular to the plane containing the wire, तो यहां लेगिया हमें, along a direction, perpendicular, यह plane है, जिसमें wires है, plane containing wire, इस plane में wires है, इसके perpendicular, बेटा, इसकी वेज़े से magnetic field, outwards, इसकी वेज़े magnetic field, इधर, clear है सभी को, B1 निकाल लिया, mu naught by 4 pi, 2I1 by D, और B2, mu naught by 4 pi, 2I2 by D, इसकी वेज़े से देखो, outwards, Z direction में, और इसकी वेज़े से, इधर, current की direction में थम रखा magnetic field X में, current direction में थम रखा magnetic field Z में, तो मैंने यह B1, B2, B net हो जाएगा, under root B1 square plus B2 square, दोनों सेम सेम लग रहे थे, मैंने कI1 कI2 कल लिया, क2 I1 square, क2 I2 square, क2 बाहर, का गया, under root I, ठीक है, के है, mu naught by 4 pi, 2Y2, clear, शल, हट, break अभी कॉन बोलना है, मारूंगा, next, magnetic field due to a straight wire of semi-infinite length, अब बेटा किसकी बात कर रहे हैं हो, semi-infinite length की बात कर रहे हैं, semi-infinite कैसे होगा बेटा, कुछ नहीं होता, देखो, एक infinite wire के, एक end पे आप खढे हो जाओ, to वो wire कैसा हो गया, semi-infinite हो गया, समझे, आपके पास एक infinite wire है, आप उसके एक end के सामने खढे हो जाओ, तो wire कैसा दिखेगा semi-infinite क्योंकि एक end आपके सामने है और एक end infinity पे है यह एक infinite wire है हम इसके एक end के सामने खड़ा हूँ यहां से निकल के इस तरफ infinity पे जा रहा है तो semi-infinite तो semi-infinite wire की वज़े से magnetic field कित्ती होती है B is equals to infinite की आधी mu naught by 4 pi i by d infinite की आधी बड़ा simple है बड़ी symmetry है semi-infinite है ना तो आधी कर दो semi-infinite है ना तो infinite की आधी simple semi-infinite ना तो infinite का आधा infinite का कितना था? 2i by d यह कितना हो गया? i by d बड़े direction के लिए तो आप खिलाली होई चुके हो बहुत बड़े यहां current होगा तो magnetic field कैसी होगी? अन्वर्ड्स current direction में तो हम रखा magnetic field इन्वर्ड्स clear है? mu naught by 4 pi i by d clear? चले यहांगे बड़े infinite में कितना mu naught by 4 pi 2i by d semi-infinite में कितना है बड़ा? infinite का आधा infinite का हाफ magnetic field at the center of a current circular current loop देखो आ गया circular current loop बड़ा magnetic field का direction बताओ जला पहले फिर value बताते हैं यह circular current loop है बड़ा carrying current i radius इसका a है अब आप बताओ पहले magnetic field का direction फिर मैं value बताऊंगा आप पहले magnetic field का direction बताओ फिर हम value बताएंगे direction बताओ क्या होगा बेटा direction fingers को curl कर लें current के direction में thumb किदर गया? अंदर है ना यहाला method लगाए दे right hand curl rule right hand curl rule क्या लगाया? right hand curl rule fingers को curl किया right hand बेटा right hand left hand तो मैं निकालूँगे नहीं left hand है मेरी pocket में ठीक है? तो right hand की fingers को curl किया current के direction में thumb अंदर तो inward magnetic field हो गई अब बेटा value कित्ती होती है circular coil की? B of circular coil अब यहां पे 4 pi गाया हो जाएगा mu naught by 2 i by a देखो मैं लगाने को लगा सकता हूँ 4 pi पर फिर वो आपकी मुश्किल बढ़ाएगा mu naught by 2 i by a mu naught by 2 i by a इसको याद करना होगा mu naught by 2 i by a mu naught by 2 i by a mu naught by 2 i by a और बेटा यह कहां पे defined है? सिर्फ और सिर्फ center के लिए है सिर्फ center के लिए बेटा और किसी point पे नहीं बता सकते हैं लोग और किसी point का पूछता भी नहीं है कभी इसे लिए at center यहाँ पे mu naught by 2 i by a clear है? चलो instead of single loop if there is a coil of n tons बेटा माल लो n tons है तो बेटा 1 की वज़े से कितनी है? mu naught by 2 i by a 2 की वज़े से double हो जाएगी 3 tons होंगे triple बेटा 1 current carrying loop है इसकी वज़े से इतनी magnetic field 2 होगा तो double हो जाएगी 3 होगा triple n होगा तो n times तो बेटा यहाँ पे b कितना हो जाएगा? n times of mu naught by 2 i by a simple बेटा जब भी आपको n loops दिख जाए तो simple सी बात है जो एक की वज़े से है उसका n times कर दो एक loop की वज़े से field कित्ती है? mu naught by 2 i by a तो n loop की वज़े से इसको लिखा ऐसे जाता है कई बार mu naught n i by a उससे कोई फरक नहीं परता है mu naught by 2 n i by a जैसे लिख लो n से multiply कर लो जैसे समझो n times हो जाएगी clear है? n times हो जाएगी नहीं बेटा यहाँ pi नहीं होगा कई बच्चे pi पूछना है इसको आप याद रखेंगे mu naught by 2 i by a mu naught by 2 i by a चलो mu naught by 2 i by a mu naught by 2 i by a सवाल आ गया phase 2 2016 क्या है? a long wire carrying a steady current is bent into a circular loop of 1 ton the magnetic field at the center of the loop is B it is then bent into a circular coil of n tons the magnetic field at the center of the coil of n tons will be a long wire carrying a steady current is bent into a circular loop of 1 ton तो एक long wire को a long wire carrying a steady current is bent into a circular loop of 1 ton कितने ton है circular loop of 1 ton एक ton है ठीक है? circular loop of 1 ton ठीक है? मैंने एक loop एक ton का बना लिया the magnetic field at the center of the coil is B इसके center पे magnetic field इसका radius R माल लेते हैं so magnetic field at the center हो जाएगी बेटा कितने? B is equals to mu naught by 2 I by R बोलो सही है? the magnetic field at the center of the loop is B तो B हो जाएगा mu naught by 2 I by R फिर क्या किया? it is then bent into a circular coil of n tons फिर क्या किया बेटा इसको? circular coil of n tons में bend कर दिया इसी को same wire को a long wire carrying a steady current तो बेटा हमारे पास एक long wire था उससे पहले हमने क्या किया? एक circular coil बनाया हमारे पास एक long wire था? पहले circular coil बनाया एक turn का radius R माल लिए current आई magnetic field at the center of the loop is B mu naught by 2 I by R फिर क्या किया? it is then same बेटा wire को it is then bent into a circular coil of n tons बेटा इसी coil को n tons में बनाओगे तो radius थोड़ा कम करना पड़ेगा कि wire थो उत्ता ही है उत्ता ही wire का तुमने इतना बड़ा एक गोला बनाया और केरें 10 गोला बनाओ it is then bent into a circular coil of n tons तुमने एक गोला बना दिया और वो केरें इसका 10 गोला बनाओ तुम गोला बना तो देंगे यार पर बना तो देंगे यार पर radius छोटा करना पड़ेगा मुझे तो तुमने ये n tons तो बना दिये पर radius कम करना पड़ेगा तुमक्र current अभी भी आई है अच्छे कि नहीं समझे तो एक चक्का बनादो, तो एक चक्का तो बनादो, तो एक चक्का तो बड़ा बन जाएगा, दस चक्के बनाना पड़ेगा, थो थो शोटे-चोटे गोलें, 10 meter की length है, पर बाल लपेड के बड़ा, तो यह चोटा का बनादो you be bend into a circular coil of n-tons, the magnetic field at the center of this coil of n-tons will be, यहाँ बे magnetic field पूछी ही बेटा, इसको मैं बोल देता हूँ B dash is equals to mu naught by 2 i by r multiplied by n, yes or no, इसके center पे magnetic field कित्ती हो जाएगी बेटा, इसके center magnetic field, mu naught by 2 i by r और कित्ते tons हैं, n-tons हैं, एक की वैसे mu naught by 2 i by r और n-tons की वैसे multiplied by n हो गया, अच्छा, अब बेटा, जितनी ये wire की length है, उतनी इस wire की length होगी, दोनो wire की length same होगी, length of wire is same, तो ये कितनी length हुई बेटा, 2 pi r, ये कित्ती length हुई, 2 pi r, और ये कित्ती length होगी, 2 pi r, 2 pi r, 2 pi r, कित्ती बार, n-bar, बोलो clear है, ये length हुई, 2 pi capital r, और ये length, 2 pi small r, 2 pi r, 2 pi r, कित्ती बार, n-bar, 2 pi 2 pi cancel, capital r is equals to nr, इसके जगे nr लग सकते हैं, b dash की value चाहिए बेटा, इसको मैंने first बोला, इसको मैंने second बोला, b dash divide by b कर दो, so b dash divide by b करोगे बेटा, mu naught से mu naught cancel, i से i cancel, 2 से 2 cancel, बचा क्या बेटा, n बटे r, और यहाँ क्या बचा, capital r है b dash बटे b किया, mu naught से mu naught, i से i, 2 से 2 cancel, n बटे r upon capital r, capital r is nr, n बटे r, capital r is, कुछ mistake हुआ क्या, n बटे r, b dash mu naught बटे r, और 1 by r आएगा यह, अच्छा, वही मैं सोचे, b dash बटे b जब करेंगे हम, तो यहाँ से आएगा, mu naught से mu naught cancel, i से i, 2 से 2, यह हुआ, n बटे r, और यह हुआ, 1 बटे r, यह देखो गलती कर ला था मैं, जब इसको इससे डिवाइट करोगे, इससे यह cancel, इससे यह cancel, इससे n बटे r, और यह क्या बचेगा, 1 बटे r, अब सही है, सो, n बटे r, और 1 बटे r, 1 बटे r के जगे, n इन्टो r, r से r cancel, n उपर गया, n स्क्वेर, b dash by b is equals to n स्क्वेर, b dash is equals to n स्क्वेर b, n स्क्वेर b, n स्क्वेर b, n स्क्वेर b, clear है, अब बटे इसको आप याद भी रसकते हो, इस चीज़ को आप नीट के लिए याद रखोगे, कि आपके पास मान लो एक वाइर है, और उसके आप n टन्स बना देते हो, तो नए वाइर के सेंटर पे मैंगनेटिक फ्रील कित्ती होगी, इस बात को आपको लर्ण भी करना है, b dash is equals to n square v, कहने को बेटा ये एक मैंटाउज मैथड भी होता है, बट आपको मैंने पूरी कहानी भी समझा दी, करके भी दिखा दिया, थोड़ी प्रैक्टिस भी रहेगी आपकी, इसको आप as a mentos method याद रखोगे अब, इसको as a mentos method याद रखोगे, कि अगर एक क्वाइल है, उसके सेंटर पे मैंनेटिक फ्रील भी है, फिर उसका n टर्न कर दिया, उसके सेंटर पे मैंनेटिक फ्रील कित्ती होगी, तो आप इस बात को याद रखोगे, बी डाश is equals to n square times of b, बी डाश is equals to n square times of b, clear, clear, चले आगे बढ़े, बी डाश is equals to n square by b, अब इसको आप mentos बोलना चाहो तो बोल लो, पर मैंने आपको पहले method भी समझाया है, method जानना जरूरी है कैसे हुआ, अब सिधा मैं बोल दा, इसका mentos method है, बी डाश is equals to n square by b, तो सिधा अंसर आजाता, तुम भी खुश, हम भी खुश, बर थरोदा सवाल इधर उदर हुआ, एक्जाम में अपनने टक है, इसलिए method करना जरूरी होता है, चलो, next, 2002, the magnetic field of a given length of a wire for single turn coil at its center is b, single turn के लिए कितनी है center पे, b है, then its value for 2 turns of coil, तो बेटा 2 turns कर दिये, तब magnetic field कित्ती हो जाएगी, n square b, n की value कित्ती है, 2, तो 2 का square 4 b, clear, ऐसे कर भी सकते हूं, clear, तो आब ऐसे भी कर सकते हूं, कितना है, single turn के लिए b, then its value for 2 turns, तो बेटा 2 turns कर दिया, n square b, 2 का square 4, clear, चलो आगे बढ़ाती 4, next, यह अच्छा सवाल, 2012 का, क्या है, two similar coils of radius r, r line concentrically, concentrically मतलब, दोनों का center coincide करेगा, concentrically, यानि center coincide, with their planes at right angles to each other, देखो, दोनों के plane कैसे है, right angle to each other, the current flowing in them, are i and 2i, तो एक में current है बेटा, i, और एक में current है, 2i, the current flowing in them, are i and 2i, the resultant magnetic field induction, at the center will be, center पे magnetic field induction बोला है, तो बेटा, इसकी वज़े से magnetic field, और इसकी वज़े से magnetic field, resultant निकालना होगा, दोनों का radius क्या है, दोनों का radius R, two similar coils of radius R, एक में current i, एक में 2i, बेटा, इसकी वज़े से magnetic field यहाँ पे, इसकी वज़े से magnetic field इधर, B1, और इसकी वज़े से magnetic field, 2i की वज़े से, उपर, चाहो तो ऐसे देख लो, fingers को curl किया, तो निकालना होगा, यहाँ पैसे थम रखके देख लो, इसका current ऐसे है, fingers को यूँ curl किया, magnetic field इधर, इसका current ऐसे है, इसका current ऐसे है, उपर से देखने में, so fingers को यूँ curl किया, magnetic field उपर है, fingers को यू curl है, तो इसकी magnetic field उपर B2, दूसी चीच बेटा जो मुझे दिख रही है कि B2 B1 का double होगा, क्योंकि current double है, radius same है, B2 will be just double of B1, है कि नहीं, बेटा B1 की value कित्ती होगी, mu naught by 2, I by R, और B2 की value कित्ती होगी, same, mu naught by 2, ब बटे R, तो बेटा अगर ये B है, तो ये 2B हो जाएगा, है कि नहीं, अगर ये B है, तो ये 2B, कित्ती एंगल पर है, 90 degree, तो बेटा, net magnetic field कितनी हो जाएगी, under root, B1 square plus B2 square, under root, B2 square plus 2B का square, 2B का square, 4B का square, तो बेटा, B2 common होके बाहर हो गया, बाहर B आया, under root, 1 plus 4 कितना हो गया 5, B की value कित्ती है, mu naught by 2, I by R, into root 5, देखो, mu naught by 2, into I by R, into root 5, clear, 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 चलो, सभी का आगया, A, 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 सभी को समझ में आगया, बहुत बढ़ी है, आगे बढ़ा जाए बच्चों, next सवाल देखा जाए, चलो, next question देखते है, A, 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 सभी का आगया, 2015 क्या है, an electron moving in a circular orbit of radius R makes n rotations per second, the magnetic field produced at the center has magnitude, बेटा, कितना असान सवाल है, एक electron है, जो की कैसे घूम रहा है, an electron moving in a circular orbit of radius R makes n rotations per second, बेटा, इसकी frequency दे रखी है, frequency किती है, n rotations per second, the magnetic field produced at the center has magnitude, यहाँ पर magnetic field पूछा है, तो बेटा, circular quiet लिए magnetic field कितनी होती है, mu naught by 2, I by R, क्या मैंने आपको इस system का current निकालना सिखा रखा था, याद करो, इस system का current मैंने बताया था, कितना होता है, E into F, या Q into F, याद होगा आपको, इस system का current कितना होता है, rotating charge का, Q into F, yes, Q into F, F क्या होती है, frequency, so, mu naught by 2 R, करेंट की जगे Q into F, बेटा, frequency क्या होगी इसकी, 1 by time period, so, mu naught by 2, Q की जगे E रख दिया मैंने, R, और 1 by time period, बेटा, इसका time period कितना होगा, 2 pi R बटे V, 2 pi R बटे V, इसमें V तो देख नहीं रहा है, और कैसे निकाल सकता हूँ, अच्छा, इसमें frequency के terms में यह answer है, यहां तक जाना ही नहीं है, अच्छा, अच्छा, मैं तो आगे जाने लग जया था, में को लगा V के terms में answer होगा, mu naught E, और frequency कितनी है, N, so mu naught E into N बटे 2R, यह तो हलवा answer है, मैं तो सुचा, time period निकालूँगा, mu naught N E by 2R, mu naught N E by 2R, D, मुझे लगा frequency की value रखके कुछ निकालना बढ़ेगा आगे विया, तो हलवा था, यह तो एक दमी हलवा है, I is equals to Q into F, खतम, Q कितना है E, F कितना है N, खतम, mu naught N E, बटे 2R, clear, चलो, next, 2011 और 2010 में सेम सावाल आया, चलो यह भी तुम उड़ा दोगे अब, सेम concept पे है, जल्दी से उड़ा दें इसको बेटा, उड़ा दें मतलब कर दें, यह नहीं कि छोड़ दें, उड़ा दिया, चलो, चार्ज Q is uniformly spread on a thing ring of radius R, एक thing ring है आपके पास, इस पे चार्ज Q आपने uniformly spread किया हुआ है, चार्ज Q इस पे uniformly spread है, ठीक है, of radius R, the ring rotates about its axis with uniform frequency F, तो ring यह rotate की, about its axis, यह axis हो गई, और यह rotate की, ठीक है, यह rotate की, the ring rotates about its axis, तो पेटा, यह axis हो गई, इसके about ring rotate की, क्या पूचा है, the magnitude of magnetic induction at the center, तो पेटा, center पे magnitude कितना होगा, mu naught by 2, i बटे R, पेटा, i के जगे क्या लिखोगे, q into f, mu naught बटे 2, i के जगे, q into f, बटे R, खतम, frequency हो दियर कोगी, mu naught qf बटे 2R, b, mu naught qf बटे R, इसमें भी अगर आप सोचोगे, current कितना आएगा, पेटा, same आएगा, अगर यहाँ पे मैं एक cross section को consider करूँ, कई लोग सोच रहाँगे, इसका current कैसे निकाला आप में, यहाँ पे मैं cross section को consider करूँ, तो यहाँ से बेटा, एक time period में, कितना charge pass करेगा, एक time period में, यह DQ, यह DQ, यह DQ, यह DQ, एक time period में, पूरी ring pass कर जाएगी, कई लोग सोच रहे हैं कि, इसके लिए सर, यह बोल सकते हैं कि नहीं, क्या यह चीज इसके लिए correct है, हाँ correct है, क्यों correct है, यहाँ मैं मैंने cross section बनाया, तो एक time period में, इस cross section से कितना charge pass करेगा, DQ, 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 Q, DQ, पूरी ring pass करेगी, एक time period में, इसमें से पूरी ring एक बार pass करेगी, यानि Q charge pass करेगा, यानि I is equals to Q charge pass किया, एक time period में, 1 by T, F हो गया, clear? सेम आएगा यहाँ पे भी, I is equals to Q into F, यहाँ पे आपने cross section मिलाए, एक time period में, DQ, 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 पूरी ring एक बार pass करेगी, एक time period का मतलब ही क्यों होता है, यह point यहाँ से निकला, फिर यह DQ, फिर यह DQ, यह point घूमता हुआ, फिर वापस आएगा, यानि पूरा Q charge pass किया, एक time period में, चलो, next, find the magnetic field at the center in the following case, बेटा, बड़ा असान है, देखो, infinite का क्या था, mu naught by 4 pi 2i by d, और semi-infinite का, mu naught by 4 pi i by d, semi-infinite का क्या हुआ, infinite का आधा, वैसे ही बेटा, circular का कितना था, mu naught by 2i by r, तो semi-circle का बेटा, उसका आधा कर दो, अगर यहाँ पे मुझे magnetic field चाहिए हूँ, इस point P पे, तो magnetic field कितनी होगी, जो circle की है, उसकी आधी, mu naught by 2i by a, इसका क्या कर दो, half, simple, semi-infinite की क्या होती है, infinite की आधी, semi-circle की क्या होगी, circle की आधी, जैसे माल लो मेरे को यहाँ पे चाहिए हो, यह क्या है बेटा, circle का चौथा ही पार्ट है, so B is equals to mu naught by 2i by a, circle का चौथा ही पार्ट है न, so 1 बटे 4, 1 fourth of circle, mu naught by 2i by a, 1 fourth of circle, circle में mu naught by 2i by a, इस circle का 1 fourth part, तो half, sorry, half part तो half, 1 fourth तो 1 fourth, clear है, आधा किया तो आधा कर दिया, चौथा ही किया तो एक चौथा ही कर दिया, direction तो निकाली लोगे, यहाँ पे, inwards, यहाँ पे direction बेटा, inwards, magnetic field at the center of a circular arc, अब मालो, arc ले ली हमने बेटा, theta angle है, radius A है, अब यहाँ पे हमसे magnetic field पूछिए, पी point के, तो पेटा है तो यह भी circle का ही part, यह circle का कितना हिस्सा है, बस यह बता दो, magnetic field होगी, mu naught, बटे 2, I, बटे A, अब बताओ, यह circle का कितना हिस्सा है, बस यह बता दो, break देंगे याँ, थोड़ा सा cover तो कर लो, फिर देते हैं break, यह circle का कितना हिस्सा है, देखो, circle क्या होता है, जिसमें angle कितना हो, circle के बीच का यह angle कितना होगा, 2 pi, अगर circle की बात करो, तो circle में यह पूरा angle कितना हो जाएगा, 2 pi, और मैं इसकी बात करूँ बेटा, arc की, इसमें angle कितना है, alpha, तो इस सर्कल का कितना पार्ट है बेटा farmer बटे 2 buyer 2 buyer का alpha पार्ट नहीं 50% कहा है यह 50% तो semi circle होता है ये 2 buyer का कितना पार्ट है alpha 2 buyer में से कितना लिया alpha so alpha बटे 2 buyer clear जो circle का magnetic field था वही लिख लो जो circle का magnetic field था i बटे ay लिख लिया multiplied by alpha बटे 2 pi पीटा alpha को radian में रखेंगे जाहिर सी बात है alpha को जाहिर सी बात है किस में रखेंगे radians में रखेंगे alpha बटे 2 pi and alpha in radians alpha in radians clear है चलो एक बार जल्दी से पहले summarize कर लेते हैं कितना पढ़ा है फिर आगे बढ़ते हैं या तो break लेते हैं पहले summarize करते हैं मना सब भूल जाओगे मजा नहीं आएगा summarize सबसे पहले आपने biot savert law पढ़ा current carrying element की वज़े से magnetic field db is equals to mu naught बटे 4 pi i dl cross r बटे r cube सबसे पहले यह पढ़ा फिर हमने इसका scalar form बढ़ा db का magnitude mu naught बटे 4 pi i dl sin theta बटे r square और हमने क्या पढ़ा कि axis of wire पे magnetic field 0 होती है फिर बेटा हमने पढ़ा finite wire का b finite wire का finite wire का था mu naught बटे 4 pi i बटे a sin theta 1 plus sin theta 2 और theta 1 theta 2 कैसे लेते हैं wire के end से p point को connect करके क्या p point mid point के सामने होता है नहीं wire में कहीं भी हो सकता है wire के सामने कहीं भी perpendicular distance a पे फिर बेटा हमने infinite और semi infinite की बात की infinite क्या था mu naught by 4 pi 2 i by a फिर बेटा हमने semi infinite की semi infinite इसका आधा हो जाता है clear semi infinite क्या हो जाता है half of b infinite finite है ना इसी का आधा यानि mu naught by 4 pi i by a इसके बाद बेटा बात की हमने circular की b circle की बात की वहाँ पे थोड़ा सा difference था mu naught by 2 i by a था simple और n turns होते हैं तो n से multiply भी कर लेते हैं mu naught by 2 i by a और n turns होते हैं तो n से multiply अब semi circle होगा तो इसका half quadrant होगा इसका one fourth और कोई theta angle की arc होगी so mu naught by 2 i by a alpha by 2 pi पूरे circle में कितना angle होता है 2 pi arc angle alpha तो कितना part है alpha part है किसका 2 pi का no need of break बिल्कुल बहुत बढ़ी आगे बढ़ते हैं फिर alpha part है किसका 2 pi का इतनी समरी याद हुई समरी तो जरूरी थी ना आगे सवाल करने अपने को alpha part है किसका 2 pi का चलो सवाल करते हैं find magnetic field at point O in the following cases थोड़ी सी practice करने जा रहे हैं हम लोग थोड़ी दिर practice करेंगे अब थोड़ी सी चलो find magnetic field at point O in the following cases बेटाई यहाँ पे point O है आपको यहाँ पे magnetic field बता दी है चलो अब पस दो wires हैं एक wire ये इसमें current इधर जा रहा आई इसमें current इधर जा रहा आई दोनों की वज़े से magnetic field चाहिए बेटा चलो start करते हैं बेटा अंदर वाले की वज़े से इसको मैंने बोला 1 इसको मैंने बोला 2 चलो बेटा 1 की वज़े से magnetic field semi circle है और magnetic field किदर आ रही है बाहर so B due to 1 mu naught by 2 I upon radius कितना है इसका A I by A और बेटा इसका half करना पड़ेगा क्योंकि ये तो circle की होती है ये तो semi circle है direction बताओ outwards तो dot बना लिया direction क्या हुआ outwards चलो अप second वाले की वैशे देखें due to the second one second वाले की वैशे magnetic field अंदर कई लोग 0 लिख रहे है 0 answer नहीं है second वाले की वैशे magnetic field अंदर कितनी होगी mu naught by 2 I but A बेटा second वाले का radius कितना है B दोनों का radius अला गला गया बच्चों इस वाले का radius कितना है A इस वाले का radius कितना है B इसकी वैसे mu naught बटे 2 I by A और half से multiply कर लिया क्योंकि semi circle है और दूसरे के लिए mu naught बटे 2 I by B radius B हो गया और इसको भी half से multiply करेंगे और magnetic field कितर है अंदर तो ये cross लगा दिया अब बेटा इन दोनों में इसे कौन बढ़ा होगा देखो A छोटा है तो B1 बढ़ा होगा A छोटा है तो B1 बढ़ा होगा B1 minus B2 होगी क्योंकि A छोटा है तो ये magnetic field बढ़ी होगी तो net magnetic field B1 minus B2 मतलब net magnetic field किदर है बेटा outwards है क्योंकि A जीत गई outward वाली जीत गई invert वाली हार गई तो net magnetic field outward now you can find out अगर करा जाए तो क्या किया जाएगा mu naught by 2 common हो जाएगा I common हो जाएगा ये half भी common हो गया क्या बचा 1 by A minus 1 by B और direction क्या होगा mu naught बटे 4 I 1 by A minus 1 by B clear mu naught बटे 4 into I 1 by A minus 1 by B चलो next देखते है next बेटा ये है कुछ arc जैसा है एक arc ये है radius A की एक arc ये है radius B की एक wire ये है एक wire ये है 4 wire है 1 2 3 4 देखो पहली बात तो ये समझो कि तीसरे wire की वज़े से O पे कोई magnetic field नहीं होगी क्योंकि तीसरे wire के लिए O point axis पे है चौते wire की वज़े से भी O point पे कोई magnetic field नहीं होगी क्योंकि इसके लिए भी ये point axis पे है है ना So B3 equal to B4 equal to 0 क्यों O is on the axis of wire ध्यान से देखो O इस wire की axis पे है O इस wire की axis पे है clear इसकी भी axis पे इसकी भी axis पे यहां तो 0 हो गई अब क्या बच्चा 1 और 2 बच्चा चलो 1 को देखते हैं B1 B1 बेटा magnetic field किदर होगी outwards 1 की वज़े से 1 की वज़े से outwards value कित्ती होगी mu naught by 2 i बटे radius कितना है A और बेटा ये arc है कितना part है alpha part of 2 pi direction क्या है बेटा outwards dot लगा लिया इसकी वज़े से देखते हो B2 इसकी वज़े से magnetic field inverse आ रही इसके वज़े के वज़े से inverse current देखो यूं है ऐसे एक खचक magnetic field inverse value कित्ती होगी mu naught बटे 2 i बटे b और बेटा alpha बटे 2 pi यहाँ पे भी लिखेंगे न angle तो ये भी कितना बना रहा है alpha ही बना रहा है ये भी एक arc है isका angle भी कितना alpha mu naught बटे 2 i बटे b alpha बटे 2 pi और किधर inverse अब बेटा net magnetic field कितनी हो जाएगी net magnetic field कितनी हो जाएगी इन दोनों में से कौन बड़ा होगा ये क्योंकि a चोटा है तो b1 बड़ा होगा a चोटा है तो b1 बड़ा होगा 1 by a minus 1 by b और इसकी और इसकी वैसे 0 हो गया क्योंकि इसके लिए point axis पे इसके लिए point axis पे बोलो clear है सभी का आ गया mu naught i alpha 2 to the 4 pi mu naught i alpha 2 to the 4 pi common 1 by a minus 1 by b और net direction क्या होगा outwards क्योंकि इसका a चोटा है magnetic field बड़े clear net direction is outwards clear, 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 clear clear, चलो next यह है बेटा अब यहां क्या है बेटा दो element यहां पे भी है एक circular coil है एक infinite wire है इसको मैं देता हूँ 1 इसको मैं देता हूँ 2 चलो circular coil infinite wire पहले infinite wire की बात करते है due to infinite wire बेटा यह कितनी दूर होगा r distance ही दूर होगा infinite wire से कितनी distance दूर है point o r distance दूर है magnetic field कैसी आईगी outwards आ रही है infinite wire की कितनी होती है mu naught बटे 4 pi 2i बटे r कैसी outwards मैटा coil की वेशे बात करें current यू है magnetic field इसकी भी outwards है coil देखो current यू है magnetic field इसकी भी outwards यानि B2 due to coil mu naught by 2 i बटे r यह भी क्या है outwards मैटा दोनों को जोड देंगे net magnetic field ठेक है ठेक है clear net magnetic field क्या हो जाएगा mu naught common i common और बताओ r common यहां क्या बचा 2 1 by 2 pi और यहां क्या बचा mu naught i plus 1 by 2 कैसा clear mu naught i बटे r common to 2 pi mu naught i बटे r clear outwards इसकी वेसे भी magnetic field outwards इसके वेसे भी magnetic field outwards clear इसके वेसे कित्ती होगी mu naught by 4 pi 2i by r और इसके वेसे mu naught by 2i by r clear यह देखो एक बढ़ियासा अब बताओ अब आपको o point पे net magnetic field चाहिए अब आपके पास एक element यह है एक element यह है और एक element यह है एक element यह है इसको बोला 1 ऐसे सवाल आ रहे है अगर कोई सोचना नहीं आ रहे है एक element यह है इसको बोला 1 एक element semi circular इसको बोला 2 एक element यह है इसको बोला 3 element को सही से पहचानना वनना गलती हो जाएगी बेटा पहला वाला element अगर आप ध्यान से देखो, तो semi-infinite wire है, अगर आप ध्यान से देखो, यह semi-infinite wire है, infinite नहीं है, क्योंकि दूसरे end के सामने O point है, एक end जा रहा है infinity, और दूसरे end के सामने O point है, समझे, एक end जा रहा है infinity, और दूसरे end के सामने O point है, तो यह कैसा wire हुआ, semi-infinite, बेटा, इसकी भी यहीं कहानी, एक end जा रहा है infinity, और दूसरे end के सामने O point है, तो यह भी semi-infinite, यह भी semi-infinite, यह semi-circle, चलो, start करते हैं, first से, B1, यह क्या है बेटा, semi-infinite, हाँ बेटा, बोलो, क्या होगी magnetic field, ऐसे हाथ रखा, थम रखा, magnetic field, नीचे, देखो, current यह जा रहा है, अंदर की तरफ, रमा कांत, शर्मा कह रहा है, sir, what should we do, अगर अभी तक time बरबाद किया है, थोड़ा सा और बरबाद करके, 2022 नीट की तियारी करो, सबसे बढ़िया, पढ़ो, और कैसा सवाल है यह, what should we do, अभी तक time बरबाद किया है, छट से कूच जाओ, यह मैं बोलूँगा नहीं, तो क्या करना है, पढ़ा ही करना है, और क्या, बेक उफिक सवाल तुमारे, फेक मोटिवेटर्स चाहिए तुमको जिंदगी ही बस, तो बेटा, current यू अंदर जा रहा है, यह, है ना, current ये वाला, यू अंदर जा रहा है, तो magnetic field O पे देखो कैसी है, downwards, देखो I current कैसे जा रह रही है, कितनी होगी बेटा, semi infinite की, mu naught by 4 pi, I butte r, अगर इसके radius को हम r मान ले, इसके radius को अगर हम r मान ले, तो कितनी होगी, यह, है, current carrying wire यू अंदर जा रहा है, AU, थम रखा current के direction में, fingers देखो, नीचे, O पे नीचे, नीचे मतलब minus y में, minus y को बेटा, हम लोग क्या बोल सकते है, यह सही है, अब vector से खेला है, start करें, minus j cap, current carrying wire देखो, यह, semi infinite wire यह, यह, थम current के direction में, fingers देखो, यह ऐसे जा रहा है, ना, बेटा, A, यह, ऐसे current, यह दिख रहा है, z वाला, z वाला, यू, वो यू जा रहा है, यह, तो थम ऐसे, और magnitude field देखो, P पे, नीचे, O पे, नीच नीचे मतलब, minus y, तो मैंने उसको minus j cap बोल दिया, चलो, अब B2 की बात करते हैं, बेटा, B2 अपना semi circle है, semi circle का क्या होगा, circle का आधा, mu naught by 2, i by r, into 1 by 2, circle का आधा कर दिया, बोलो सही है, semi circle is half of circle, और बेटा, direction क्या होगा, current देखो, यह यह जा रहा है, magnetic field अंदर, अंदर, बे दियांचे देखो, z नहीं है, इन्होंने अपनी axis बनाई है, इधर इन्होंने x बोला है, तो अंदर इनका minus x होगा, यह देखो magnetic field, current yun है, magnetic field अंदर, यह तो ऐसे current रख लो magnetic field, अंदर, current देखो yun भूम रहा है न, तो magnetic field अंदर, अंदर मतलब minus x में, minus x मतलब minus i के आप में देख लिया, फिर बेटा, b3, फिर से क्या है, semi-infinite, magnetic field कैसी है, इसकी वैसे, अंदर, अंदर मतलब पीछे, पीछे मतलब minus x, यह देखो, पीछे, पीछे क्या है, minus x, so mu naught by 4 pi, i बटे r, minus x मतलब, यह देखो, mu naught by 4, i बटे r, किधर जा रहा है, अंदर, अंदर बेटा मतलब minus i cap, clear, break to become charge, बस दे रहा हूँ बेटा, ब्रेक, एक सवाल और करालू, एक और, बस एक सवाल और कराके ब्रेक दे रहा हूँ, यह वाला करके चलो, इसी के बाद ब्रेक दे रहा है, इसी सवाल पर, हाँ ठीक है, सही समय है, पहले यह वाला तो complete करो, तो यह बेटा, semi-infinite, magnetic field किदर, अंदर, कितनी होगी, mu-naught by 4 pi, i by r, और अंदर मतलब, minus i cap, बेटर, net magnetic field में सब को जोड़ लेंगे, i को i से जोड़ते हैं, इसको इस से जोड़ लोगे, तो, एक काम करते हैं, पहले तो common लेते हैं, mu-naught by 4 pi into r, यह सब common लेते हैं, mu-naught by 4 pi into r, common, यहां से क्या बेटा बेटा, minus j cap बचा, और कुछ नहीं बचा, mu-naught by 4 pi, mu-naught by 4 pi, i by r common लेते हैं, minus j क्या है, यहां से बेटा, mu-naught by 2 to the 4 r है, pi तो है ही नहीं, तो, यहां पहले हम एक काम करते हैं, minus pi i cap कर लेते हैं, इसको pi से multiply, डिवाइड कर दो, तो, यह कितना हो गया, mu-naught by 2 to the 4 pi r, mu-naught by 4 pi, i by r common, क्या है, pi into i cap, बोले समझे, इसको मैं pi से multiply और pi से divide कर दूँ, so, mu-naught by 2 to the 4 pi r, minus pi i cap, यहां बेटा, mu-naught by 4 pi r common हो जाएगा, minus i cap, यह कुछ होगा, minus बहाल ले लो, mu-naught by 4 pi, i by r, बेटा, minus बहाल ले लिया, pi plus 1, 1 plus pi i cap, plus j cap, यह होगा, यहां से minus बहाल लिया, minus mu-naught by 4 pi i by r, यहां से minus बहाल चला गया, फिर i cap common लिया, 1 plus pi i cap, plus j cap, clear, चलो, अब यहां पर break ले लेते हैं, फिर break के बाद अगला सवाल लेते हैं, 12 minutes break, clean, वे लेते हैं, झाल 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 चलो बाई आगे स्टार्ट करते हैं कहानी को आगे बढ़ाते हैं ठीके तो यहां तक हम लोग पढ़ ले थे magnetic field due to semi-circular wire due to infinite due to semi-infinite इसके पर सवाल करते हैं आज़ चालो 2015 चालो बताओ a wire carrying current I has the shape as shown in the joining figure linear parts of the wire are very long कैसे है बेटा very long and parallel to x-axis while semi-circular portion of radius R is lying in y-z plane magnetic field at point O यहां पर बेटा magnetic field चाहिए इसमें भी तीन element है एक यह पहला element दूसरा element और तीसरा element तीन element मुझे लिख रहे हैं 1 2 & 3 पहला वाला बेटा ध्यान से देखो बोला है कैसे है linear parts of the wire are very long बोला है linear parts कैसे है very long है मतलब infinite तो इस तरफ infinity को जा रहा होगा यह भी इस तरफ infinity को बेटा O point इस end के सामने है और एक end infinity पे जा रहा है इसके लिए भी एक end infinity पे जा रहा है O point एक end के सामने है चलो B1 देखते हैं बेटा B1 कितना होगा क्या है semi-infinite wire है semi-infinite के लिए mu naught by 4 pi I butte R I butte R और बेटा direction देखें देखो current जा रहा है यह अंदर so magnetic field नीचे current जा रहा है यह magnetic field किदर आई नीचे current जा रहा है अंदर magnetic field ओपे नीचे नीचे मतलब उपर Z है बेचा तो नीचे क्या हो जाएगा minus Z minus Z का मतलब हो गया minus K क्या चलो बेटा अब बात करते हैं B2 B2 क्या है बेटा semi-circle है semi-circle का क्या हो जाएगा mu naught by 2 I butte R into 1 by 2 यह हो गया circle का इसका half कर दिया direction बेटा current U है तो magnetic field अंदर current U है magnetic field अंदर इधर X है तो अंदर क्या होगा minus X देखो X है बाहर की तरफ दिख रहा है बाहर की तरफ क्या है X और magnetic field किदर जा रही है अंदर अंदर क्या होगा minus X minus X मतलब minus I cap फिर बेटा B3 की बात करते हैं B3 यानि इसकी वज़े से current किदर आ रहा है बाहर की तरफ magnetic field किदर होगी नीचे current आ रहा है यूं बाहर X आपकी तरफ यूं magnetic field यहाँ पे O पे नीचे बेटाए कैसा wire है semi-infinite so mu naught by 4 pi i बटे r और magnetic field किदर है नीचे नीचे मतलब minus K cap minus K cap बेटा इसको जोड़ेंगे देखो magnetic field कहाँ है minus I cap में है और minus K cap में है यही से आप question खतम कर सकते हो magnetic field minus K cap में है और minus I cap पहला option देखो magnetic field pi i cap plus 2 K cap माइनस में नहीं है गलत हो गया दूसरा देखो यह minus I cap और यह minus अंदर गया plus 2 K cap यह भी गलत हो गया तीसरा देखो यह minus अंदर गया minus I cap minus 2 K cap यह सही हो सकता है देखो यहाँ पे क्या है दोनों plus में है यह नहीं हो सकता यह minus अंदर गया minus I cap plus 2 K cap नहीं हो सकता दोनों माइनस होने चाहिए, ये देखो माइनस अंदर गया, माइनस I cap, माइनस 2K cap, ये हो सकता है, ये देखो, I cap positive में, 2K, I cap positive में, K cap negative में, ये भी नहीं, एक ही option हो सकता है, C, खतम, D में गलती क्या है, कि I cap positive है, और K cap negative, अब चाहो तो निकाल के भी देख सकते हो बेटा, इनको जोड़ेंगे, B net is equals to, क्या common लिया है, mu naught by 4pi I बटे R, तो हम भी common ले लेते हैं, minus भी common ले ले, minus mu naught बटे 4pi I बटे R, common ले लिया मैंने, minus mu naught बटे 4pi I बटे R, यहाँ से क्या बचा बेटा, K cap बचा, यहाँ बेटा, नीचे pi है नहीं, तो उपर pi, नीचे pi, क्या हो गया, mu naught बटे 4pi I बटे R, minus भी common, तो क्या बचा, plus pi I cap, बोलो सही है, mu naught common, I common, 2 to the 4 और pi common, और R भी common, और minus भी common, बचा क्या, pi I cap, यहाँ देखो बेटा, mu naught बटे 4pi I बटे R, minus common, क्या बचा, plus k cap, तो बेटा, कितना हो गया, minus mu naught बटे 4pi I बटे R, कितना हो गया, k cap, k cap, 2k cap, और pi I cap, तो चाहो तो पूरा solve करो, चाहो तो option में देख लो, कि क्या होना चाहिए, minus k cap और minus I cap में होना चाहिए, यही है, जिसम सभी का आ गया, आगे बढ़ा जाए, चालो, बहुत बढ़िया, एक करा मजा आ गया, master, next क्या है, 2010 का सवाल, क्या सवाल है, चलो, a current loop consists of two identical semi-circular parts, each of radius R, one lying in xy plane and the other in xz plane, और पहले इसको बनाते हैं, यहां तक का सवाल पहले पढ़ो, a current loop consists of two identical semi-circular parts, each of radius R, one lying in the xy plane and other the xz plane, क्या है बढ़ा, two identical semi-circular parts, और है क्या, current loop है, a current loop consists of two identical semi-circular parts, each of radius R, one lying in the xy plane and another in the xz plane, बेटा, यह x, यह y, यह z, क्या बोल रहा है, a current loop consists of two identical semi-circular parts, each of radius R, one lying in the xy plane, एक बेटा xy plane में है, semi-circular part, one lying in the xy plane, एक यह हो गया, xy plane में, and the other in xz plane, एक इस plane में है, एक हो गया, इस plane में, in the xz plane, बोलो समझ में आया है, one lying in the xy plane, and the other in the xz plane, यह हो गया, दो semi-circular parts, और है क्या current loop, तो यह पूरा एक loop बन गया, current यह दोड़ा दू, ठीक है, यह पूरा loop बन गया, a current loop consists of two identical semi-circular parts, each of radius R, one lying in the xy plane, and the other in xz plane, बोलो सही है, यह xz plane हो गया, एक xz plane में, एक xy plane, if the current in the loop is I, the resultant magnetic field due to the two semi-circular parts, add their common center, क्या चाहिए बेटा, magnetic field चाहिए, add the common center, यहाँ पे, एक काम करते हैं बेटा, इसको बोल देते हैं, one, इसको बोल देते हैं, two, चलो, सो बेटा, पहले की वज़े से magnetic field कितर होगी, पहले की वज़े से magnetic field, अंदर, यह, inside, यानि अंदर की तरफ जाएगी, कित्ती होगी, mu naught by 2, I by R into, I कितना small है, mu naught by 2, mu naught by 2, I by R into, 1 by 2 क्योंगी, semi circle है, और magnetic field कितर होगी, अंदर की तरफ होगी, अंदर मतलब, minus Z में, यह, इधर, यह, हुई B1, और बेटा, B2 भी सेम होगी, mu naught by 2, I by R into, 1 by 2, और यह, कितर होगी, magnetic field, current, देखो कैसे, U है, so magnetic field, नीचे, ऐसे है, current, ऐसे है, यह, तो magnetic field, नीचे, तो यह होजाएगी, नीचे, B2, बेटा, दोनों का magnitude क्या है, सेम है, तो, एक किदर जा रही है, इधर, अंदर, एक किदर, नीचे, angle कितना हो गया, 90 degree, यह भी B है, यह भी B है, resultant कितना होगा, root 2 B, B और B, 90 degree पे, है ना बेटा, इसकी magnetic field अंदर, और इसकी magnetic field, नीचे, दोनों बराबर है, तो root 2 B, तो बेटा, net magnetic field कितनी हो गई, root 2 times of B, B कितना है, mu naught बटे 4, i बटे r, देखो, ऐसा कोई option है, अच्छा, एक काम करते हैं, 4 को लिख लेते हैं, 2 into 2, so root 2, mu naught i, और 4 को लिख सकते हैं, root 2 into root 2 into 2 r, बोलो सही है, इसमें से एक 2 बाहर कर लिया, उस 2 को root 2 into root 2 लिखा, root 2 से root 2 cancel, mu naught i upon 2 root 2 r, mu naught i upon 2 root 2 r, बोलो clear है, सभी को आ गया, a, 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 सभी का clear हो गया, चलें आगे बढ़ें, ठीक है, तो diagram बनाना बड़ा important है, तुम देख रहे हो, सवाल असान है, formula is limited, 6-7 formula याद करा हैं मैंने, बस, diagram सही बनाओ, तो सवाल सही हो जाएगा, next बेटा देखते हैं, 2019 का सवाल, बढ़िया सवाल है, 2019 का सवाल है, क्या बोला है बेटा, a state conductor carrying current I splits into two parts as shown in the figure, the radius of the circular loop is R, the total magnetic field at the center P of the loop, क्या हुआ बेटा, ये current I आया, इधर I1 चला गया, इधर I2 चला गया, यहाँ मिलके I हो गया, parallel combination है, ध्यान से देखो तो ये parallel combination, current I आया, इधर I2 गया, इधर I1 गया, दोनों मिलके I हो गया, हमसे क्या पूछा है, magnetic field at the center, बेटा, zero आती है, पहली बात, कितनी आती है, zero, कैसा भी कहां नहीं हो, मानलो ये current I आया, यहाँ पर तो 90 degree का angle है, कोई भी angle हो, अगर current parallel में बट रहा है, कोई भी angle हो, यहाँ 90 degree का कोई खास बात नहीं, कोई भी angle हो, magnetic field center पर कितनी आएगी, zero आएगी बेटा, 2019 में सवाल आया, पर इसके सवाल सारी किताबों में दिये होते हैं, यह वाले, मानलो ऐसे कहानी होती है, यहाँ तो 90 degree angle है, मानलो में 90 की जगे कोई भी angle theta कर लो, any angle theta, for any angle theta, the answer will be zero, मानलो angle theta है, यहाँ से current I आया बेटा, इस वाले part में current चला गया I1, और इस वाले part में current चला गया I2, I current आया, divide हुआ, इधर I1, घूमता हुआ, I1 यहाँ आया, और इस वाले part में I2, दोनों मिलके वापस आयी हो गया, बोलो समझ में आया, current आयी गया, डिवाइड हुआ उपर I1 नीचे I2 और यहाँ पे वापस आई तो बेटा P point पे जो net magnetic field होगी वो कित्ती होगी 0 for any theta यहाँ तो एक specific theta 90 degree लिया है कोई भी angle हो बेटा magnetic field कितनी आती है 0 आती है क्या देखना है कैसे आती है तो बताएं यह आगे बढ़ जाएं इसको आप mentos समझके चल सकते हूँ net magnetic field 0 आएगी चाहे किसी भी angle पे आप current को divide कर दो parallel combination में किसमें parallel combination में देखो यह parallel combination दिख रहा है एक resistance यह हो गया एक resistance यह current divide हो गया दो resistance में देखना है कैसे हुआ आओ देखते हैं एक काम करते हैं बेटा कुछ magnetic field इसकी वेशे होगी कुछ इसकी वेशे होगी कुछ इसकी वेशे है इस example पर आते हैं इस particular example पर आते हैं कुछ magnetic field इसकी वेशे है कुछ इसकी वेशे है इस part को मैं नाम देता हूँ one और इस part को मैं नाम देता हूँ two ठीक है ये को बताने को मैं सीधा Mentos बता के खेल खतम कर दूँ कि भाई या खेली यही है इसका कि कोई भी एंगल दिया हो कोई भी एंगल दिया हो Magnetic Field Center वे कितनी आ जाएगी 0 अगर Current Divide हुआ है अब देखते हैं कैसे हुआ इस पार्ड का नाम दिया 1 इस पार्ड का नाम दिया 2 चलो आओ इस पर्टिकुलर कोश्चन को देखते हैं तो 1 की वज़े से Magnetic Field और 2 की वज़े से चलो Magnetic Field दियू टू 1 बात करते हैं बेटा 1 की वज़े से Magnetic Field कैसी होगी अंदर Current I1 दिख रहा है कैसा है ऐसा है ना सब 1 की वज़े से Magnetic Field बेटा अंदर कितनी होगी बेटा Mu naught by 2 I कितना है I1 Mu naught by 2 I1 upon radius कितना है R और बेटा है क्या यह Arc है यह Part 1 क्या है Arc Part 2 भी Arc So Mu naught by 2 I1 by Arc अब इस Arc का Angle कितना है बेटा सेंटर पे What is this angle 270 degree यह कितना है Pi by 2 और यह Arc ही तो है इचीज़ रिलाइज हो रही है What is this? This is an Arc यह एक Arc ही तो है यहां से यहां तक यह एक Arc ही तो है और सेंटर पे Angle कितना बना रहा है 270 degree यह 90 है तो यह 270 270 मतलब 3 बार 90 यानि 3 Pi by 2 So बेटा Alpha upon 2 Pi लिखते थे कि नहीं क्या लिखते थे? Alpha by 2 Pi Arc का यही फॉर्मुला था ना Alpha by 2 Pi Alpha कितना हो गया? 3 Pi by 2 So Mu naught by 2 I1 बटे R Alpha की जगे 3 Pi by 2 और नीचे 2 Pi तो Pi Pi cancel हो गया कितना आया? Mu naught I1 कितना? 3 upon 2 2 the 4 2 the 8 R बोलो यह आ रहा है Alpha की value कितनी होगी? 3 Pi by 2 है ना? यह Pi by 2 है Pi by 2 और Alpha किसमें रखते है? Radian में तो मैंने Radian में रखा यह देखो यह एक Arc ही तो है यह एंगल बना रहा है Arc यह एंगल थोड़ी ना लेते हैं इस Arc का एंगल लेंगे ना? तो यह Arc यह एंगल बना रहा है यह वाला clear हुई बात? थोड़ा time जाएगा पर समझ में आएगा ठीक है? यह एंगल बना रहा है यह एंगल कितना हुआ? 3 Pi by 2 3 Pi by 2 रखा भेटा हम लोग ने 3 Pi by 2 और नीचे 2 Pi था Pi से Pi कैंसल यह इतना आया यह B1 की value और यह direction क्या होगा? Inwards होगा यह direction कैसा होगा? Inwards चलो, B2 की बात करें बेटा B2 का direction किदर होगा? यह current यूँ है तो B2 outwards यह यह तो ऐसे current की direction रखके देख लो इसकी वैसी क्या है? समझने का जरूवत है सरीय वाला concept आदिते जादो नहीं वेटा समझने का जरूवत है समझके थोड़ी ना नीट निकलता है लोगों का Mentos रटके जाएंगे नीट निकल जाएगा 10-20 सवाल करके खुश हो जाएंगे लाइका चपरी निबबा Get me any toppers interview जिससे आपने सुना हो कि उसने बिना concept के नीट निकाला हो बिना concept के उसने IIT निकाला हो बिना concept के वो government medical college में पहुच गया हो Using Mentos method Get me any IIT, any interview any medical college interview 300-300 पहुँच जाओगा खुश भी हो जाओगे क्योंकि जिंदगी में फिजिक्स आती ही नहीं थी जिंदगी पर फिजिक्स आती ही नहीं थी अब सीखना नहीं चाहते क्यों? क्योंकि मेहनत करनी है तब तुमको मिल गा Mentos चलो Mentos लगा देते है जिन्दगी पर physics में मेनत की ही नहीं अब समय भी नहीं है करने का और मन भी नहीं है Mentos मिल गया तो क्यों मेनत करें आज तक physics में कितना आ रहा था 10 नंबर, अब कितना आ रहा है 80, तुम्हें लगा काम बन गया पर selection थोड़ी ना हुआ तो खेल है बाबू खेल, ये खेल समझना वड़ेगा तुम्हें सारे Mentos रेट के चलेगा पेपर में आज तक physics में कितना आ रहा था 10 नंबर, 20 नंबर अरे यार, अलकसर ने क्या Mentos बताया अब तो मेरे से सवाल बनते हैं पेपर में कित्ते बनने तेरे से कित्ते, 40 में से 10, 15 20 कटम, 20 पे सेलेक्शन होगा 20 पे तो देखेगा नहीं कोई तरे को 20 पे सेलेक्शन लेगा तु 20 सवाल करें नहीं तो सेलेक्शन लेगा 80 नंबर पे, इंदर से 80 नंबर का खरप आओगे खुश बात हो था, चाई मेरे को physics नहीं आती थी 40 सवाल जिसका टार्गेट है, वो जरूर कहेगा सर समझाओ, कैसे हुआ है सवाल थोड़ा तेड़ा मेड़ा होगा, मैं तो करी नहीं पाएगा पहले वो इसको समझेगा फिर वो इसको रटेगा भी और तब जाकि वो 40 सवाल मारेगा वहां पे पहले वो इसको समझेगा, वो बेकूफ नहीं है तुम सोच रहे अच्छा वो तो बेकूफ है, इस सब पढ़के जा रहा है नहीं, वो दोनों पढ़के जाता है वो ये पढ़ेगा, उसके बाद ये समझेगा और इसको लगाएगा, पर सवाल तेड़ा मेरा हुआ तो इसको ये भी आता रहेगा मैं तुमको बता रहा हूं मैं तुमको बता रहा हूं तुम मानलो ये बात रै मेरे को mentor आ गया, मेरे को G1 F volley नहीं आती तब मेरे सवाल ऐसे होते हैं तेरे होते हैं क्या? ऐसे होते हैं मेरे सवाल, किते होते हैं, 45 में से 20, 45 में से 15, 25, बिना concept के बेटा लटक जाओगे, चालो, सो कितना हो गया, mu naught, कहा गया मैं, हाँ, ये खानी खतम हुई, अब इसको देखो, इसकी magnetic field कैसी होगी, outwards, इसकी magnetic field कैसी होगी, outwards, तो 2 वाले की भी आओ निकालते हैं ब ये भी आर्क है, mu naught by 2, i2 बटे आर, alpha by 2 pi, mu naught by 2, देखो क्या सी, ये outwards, mu naught by, mu naught by 2, i2 by r, alpha, बेटा, इसका alpha कितना है, 90, यानि pi by 2, pi by 2, so mu naught by 2, i2 by r, alpha की जगे, pi by 2, और ये 2 pi, pi, pi फिर से cancel हो गया, ये आगया, mu naught, i2, upon 2 to the 4 to the 8, 8 r, ये आगया आपका b2, difference क्या है बेटा, इसमें, इसका direction क्या होगा, ये को थम रखा current direction में, magnetic field outwards, ये ऐसे देख लो, magnetic field outwards, तो ये हो गया आपका outwards, बेटा, net magnetic field क्या हो जाएगी, ये magnetic field जादा है, invert वाली, तार भी बड़ा है यार, इसकी magnetic field जादा ही होगी, और दूसरे वाली की magnetic field कम है, तार भी छोटा है, तो net हो जाएगी, b1 minus b2, ऐसा लग रहा है, let's see, b1 minus b2, b1 कितना है, आओ, 3 mu0 i1 बटे 8R, minus mu0 i2 बटे 8R, मिटा यहां से, mu0 बटे 8R common हो गया, b1 कितना हो गया, b1 हो गया, mu0 बटे 8R common, क्या बचा, क्या बचा, 3 i1 minus i2, बस, अब यहां पे रुको, यहां तक बात समझ में आया, अब यहां पे रुको, यहां तक समझ में आया, ठीक है, सिंपल, यहां तक सिंपल था, मैंने इस current की वएसे magnetic field निकाली, इसकी वएसे inverse आई, mu0 by 2, i1 by R, alpha by 2π, alpha रखा हमने, 3π by 2, और यह value आई, कैसी आई, inverse, फिर मैंने इसकी वएसे निकाली, magnetic field बाहर है, mu0 by 2, i2 by R, alpha by 2π, alpha की value π by 2 रखी, फिर हमने एक में से दूसरा minus किया, यहां से mu0 बचे 8R common, 3 i1 minus i2, अब ज़रा ध्यान से सुनो बेटा, आपका यह current आ रहा है i, और यह divide हो रहा है, दो part में right, इस part में current i1 गया, इस part में current i2, बेटा क्या यह parallel combination है, yes, यहां से current आया, कुछ इसमें गया, कुछ इसमें, यह क्या है, parallel combination, what is this, this is parallel combination, parallel में क्या चीज़ सेम होती है, potential difference, यानि यहां क्या cross जो potential होगा, वही वहां क्या cross होगा, एक resistance यह है, एक resistance यह, माल लो कि यह वाला पूरा resistance है, R1, और यह वाला resistance है, R2, भया, wire क्या होता है, resistor ही तो होता है, तो यह resistor R2, और यह resistor R1, तो जो इसमें potential difference होगा, वह इसमें, तो क्योंकि parallel combination है, parallel दिख रहा है कि नहीं, current divide होगा है, इस resistor का एकन यहां, connected, एकन यहां, इस इस resistor का एकन यहां, एकन यहां, parallel है, यानि potential सेम होगा, यानि I1, R1, यह कहा है बेटा, resistance है, इसका कुछ अपना resistance होगा, इसमें कुछ अपना resistance होगा, so I1, R1 is equals to I2, R2, अब बेटा, resistance of wire क्या होता है, resistance of wire होता है, ρो L by A, अब इसकी length कितनी है, इसकी length मान लो L2, इसकी length मान L1, so I1 into Rho L1 by A, I2 into, दूसरा resistance कितना हो जाएगा, Rho L2 by A, बेटा, Rho तो सेम होगा, पूरे wire का, area of cross section भी सेम होगा, इस wire का जो cross section हो तो सेम होगा, resistivity सेम, resistance R1 कितना हो जाएगा, Rho L1 by A, resistance R2 कितना हो जाएगा, Rho L2 by A, बेटा, यहां से Rho A, Rho A cancel, I1 L1 is equals to I2 L2, अब सुनो जरा, बेटा, L1 और L2 भी आप निकाल सकते हो, L1 और L2 भी निकाल सकते हो आप, बेटा, यह पूरा कितना होता है, 2 Pi R होता है, तो यह कितना होगा, 2 Pi R का एक चौथाई पार्ट, कितना हो गया, Pi R by 2, so I1 into, है कि नहीं बेटा, यह पूरा 2 Pi R होता है, यह 90 degree, quadrant है, मतलब कितना हो गया, 2 Pi R का एक चौथाई, Pi R by 2, और I2 into, बेटा, यह कितना हो गया, यह इसी का 3 गुना हो गया, यानि 3 times of Pi R by 2, बेटा, पूरा कितना होता है, 2 Pi R, एक कौदर्ट कितना होगा, 2 Pi R का एक चौथाई, 2 Pi R divided by 4, कित लेंद, और यह लेंद कितनी होगी, इसकी 3 गुना, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, तीन, गुना, यानि 3 Pi R by 2, बेटा है, यह से Pi R, Pi R कैंसल, 2 2 सब कैंसल, I1 is equals to 3 I2, अब ज़रा उपर देखो, कुछ गलत कर दिया क्या हमने, I1, I2 में, हाँ, लेंद गलत रख दी, यहाँ पर, I1 into L1, L1 वो लेंद है, तो वो कितनी हो जाएगी, कौडरेंट की 3 गुना, सिंपल रख सकते हो, 3 times of this length, ऐसे कर लो, L2, L2 cancel, 3 I1 equal to I2, यह जो लेंद होगी, वो इसकी 3 गुना नहीं होगी, यह देखो, यह अगर X हुआ, तो यह length कितनी होगी, 3 X, so L1 की जगे आपने 3 L2, L2 जगे L2, 3 I1 is equal to I2, अब ज़राए इसकोप पर देखो, 3 I1 और I2 क्या है, बराबर, so net magnetic field कितनी होगी, जीरू, और बेटा, यह सिफ 90 degree के ले नहीं होगा, for any theta, देखो, पहले ही मैंने लिख दिया, for any theta this will be true, कोई भी theta ले लो, for any theta, clear? for any theta this will be 0, clear हुआ, तो इसको आप मेंटाॉस की तरह चाहो, तो आप इसको याद रखो आगे के लिए, एक्जाम में सेम सवाल लगेगा, तो आप याद रखोगे सीधा, कि कोई भी angle दिया हो, अगर current यूँ डिवाइड हो रहा है, तो net magnetic field क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, clear? एक बच्चा क्या रहा है, L की जगे R theta, हाँ बिल्कुल रख सकते हो, अब यहाँ मुझे पता था length कितनी है, तो मैंने सीधा-सीधा लिख दिया, एक बच्चा क्या रहा है, L1, L2 आप ऐसे भी निकाल सकते हो, देखो जरा, L1 कितना हो जाएगा, ये arc कितनी होती है, radius time theta, त और L2 कितना हो जाएगा, length क्या होती है बेटा, arc क्या होती है, radius into theta, तो radius कितना है, r और theta कितना है, pi by 2, अब चाहो तो ये value रख लो तब भी same सा आएगा, ये आएगा, r into 3 pi by 2, L2 आएगा, r into pi by 2, r pi by 2, r pi by 2 cancel, 3i1 is equals to i2, clear, clear, चलो आगे बढ़ते हैं, anyways, in the end, what you have to remember ही, यह यहां पे net magnetic field 0 होगी, चाहे किसी theta angle पे current divide हुआ हो, parallel combination का concept लगाया, जो इसमें potential, वो इसमें potential, i1, r1, i2, r2, resistance क्या होता है, rho l by a, उसकी length l1 ले लिए, rho l1 by a, rho l2 by a, फिर हमने का, भाया, जो l1 होगा, वो इसका 3 गुना होगा, ये 4 पार्ट में बटा हुआ दिख रहा है, तो इसका 3 गुना ये होगा, तो l1 की जगे 3 l2 रख दिया, clear, चाहे, next क्या है, magnetic field on the axis of a circular current loop, ये एक circular current loop है, इसकी axis पे आपको magnetic field find करनी है, at distance x, radius a है, so, बेटा, magnetic field on the axis is equals to mu naught i a square upon 2 a square plus x square की power 3 by 2, magnetic field on the axis, mu naught i a square, ध्यान देओ, उपर x square नहीं है, उपर a square है, mu naught i a square upon 2 a square plus x square की power 3 by 2, clear, अब इसके अंदर एक सवाल बनता है, find the point on the axis of loop where b is maximum, find b maximum, तो बेटा, loop से x distance पे radius a है, magnetic field कितनी होती है, mu naught i a square upon 2 times of a square plus x square की power 3 by 2, पहले तो ये चीज़ आपको याद रहे, mu naught i a square upon 2 a square plus x square की power 3 by 2, फिर क्या पूछ रहा है, find the point on the axis of loop where b is maximum, तो मेरे बेटा, मेरे को b maximum चाहिए, बेटा, b maximum कब होगा, expression को देखो ध्यान से, a तो constant है, radius, a constant है, तो b is inversely proportional to x दिख रहा है, तो जहाँ पे x minimum होगा, भया, a तो constant है, a से तो मतलब है नहीं, यहाँ पे, नहीं नहीं, r हाँ, मुझे पता तुम यहीं बोलोगे, r y root 2, इसमें नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पे यहाँ एक्स होता था, k q x upon 2 r square plus x square की पावर 3 by 2, यहाँ x है ही नहीं variable, यहाँ a है, r y root 2 गलत है, यहाँ पे a है, यह constant है, यह constant है, तो बेटा, b कहा पे maximum होगा, जहाँ पे x आपका minimum हो, B आपका कहा भी maximum होगा जहाँ पे आपका X देखो B is inversely proportional to X तो जहाँ पे X minimum हो तो पेटा X minimum कितना होगा X minimum कितना होगा 0 X 0 कब होगा पेटा center पे X 0 कब होगा center पे तो पेटा center पे magnetic field कित्ती हो जाएगी center तो भया mu naught by 2 I by A center की magnetic field क्या होती है mu naught by 2 I by R तो पेटा maximum magnetic field कहा पे है center पे है क्लियर और कहा पे होती है कहा पे होती है कितनी होती है mu naught by 2 I by A कहा पे होती है center देखो यहाँ पे X का X variable है यही नहीं जैसे अभी आप लोग electric field देखते थे charge ring की gravitational field देखते थे एक ring की मासेम की तो वहाँ हम लोग देखते थे यहाँ पे क्या आता था KQX यह GMX यहाँ X नहीं है यहाँ A है तो यह तो constant है यह constant है B inversely proportional to X जहाँ पे X minimum होगा वहाँ पे B maximum X minimum कितना होगा 0 और जब X 0 हुआ तो आप center पे आगे तो ring के center पे magnetic field तो हमें पता है mu naught by 2 I by A clear है यह तो हमें पता ही है कि center पे कितनी होती है clear तो यह आपको याद रहना चाहिए mu naught I A square upon 2 A square plus X square की power 3 by 2 और याद रखो यहाँ पे X नहीं है अब यह कहाँ पे maximum होगी बेटा यह constant, यह constant, यह constant क्या variable है X inversely proportional to X जहाँ पे X सबसे छोटा B सबसे बढ़ा X सबसे छोटा 0 कहाँ पे होगा बेटा X 0 X 0 का मतलब कहाँ पहुँच गए center पे और center पे कितनी magnetic field होती है mu naught by 2 I by R clear next graph for B versus X बेटा graph बनाना है B का expression क्या था mu naught I A square upon 2 times of A square plus X square की power 3 by 2 और क्या देखा हमने at X is equals to 0 यानि center पे B कैसा है बेटा maximum है ठीक है तो B सबसे ज़्यादा maximum कहाँ पे है बेटा यहाँ पे X equal to 0 पे तो यहाँ पे B maximum होगा और दोनों तरफ क्या करेगा decrease करेगा clear है जैसे जैसे आप ring से दूर जाओगे definitely बेटा magnetic field क्या करेगी decrease करेगी और maximum कहाँ पे हो जाएगी center पे clear है जैसे जैसे आप ring से दूर जाओगे आप X को सोचो infinite रखो X tending to infinite so B tending to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो X जब infinity की तरफ जाएगा तो B 0 की तरफ जाएगा X minus infinity तो भी B 0 और B maximum कहाँ पे है center पे और B maximum कितना होगा mu 0 by 2 i by clear चलो आगे बढ़े next if instead of one loop there is a coil with n turns तो बिटा n times हो जाएगी magnetic field जब भी n turns लिखे तो n times mu 0 n i a square upon 2 X square plus a square e power 3 by 2 ठीक है कहाँ पे axis पे mu 0 n i a square upon 2 X square plus a square पावर 3 by 2 जब भी n number of turns हो तो n से multiply कर दे चलो आगे बढ़ते हैं next आगे ampere circular law अब ये भी एक तरीका है magnetic field find करने का alternate है यह alternate method to find magnetic field ठीक है पहला method क्या था बेटा biode savert law ये हमारे पास पहला method था दूसरा क्या है हमारे पास ampere circular law ये हम लोग लगा चुके अब हम ये सीखने जा रहे हैं और ampere circular law बेटा वहाँ पे जादा useful होता है जहाँ पे symmetry हो ठीक है ampere circular law का क्या काम है magnetic field find करना है पहले किस से निकार लेते हैं biode savert law से अब ampere circular law से चलो suppose we have to find magnetic field due to a current I coming out of the plane of paper at point P मालो एक current I plane of paper से बाहरा रहा है और हमको P point पे क्या निकालना है suppose we have to find हमें क्या निकालना है magnetic field due to a current I coming out of plane of paper at point P तो एक current I plane से यू बाहरा रहा है और आपको P point पे magnetic field चाहिए तो कुछ-कुछ ये गौसलो जैसा है एक charge Q है और आपको P point पे क्या चाहिए electric field चाहिए तो आप क्या करते थे वेटा यहाँ से इसको radius मान के एक sphere बनाते थे यहाँ पे sphere ना बना के आप एक circle बनाओगे क्या बनाया आपने एक circle construct किया not sphere एक circle आपको current I की वज़े से P point पे magnetic field चाहिए तो आपने इसको यू गनेट किया r distance पे और आपने एक circle बनाया not sphere क्या बनाया एक circle अब देखो अगर आप देखो current carrying wire यू है P point magnetic field क्या यू होगी current carrying wire थम किधर जा रहा है बाहर की तरफ क्या P point magnetic field यू होगी जी हाँ बिल्कुल ऐसी ही होगी current carrying wire बाहर आ रहा है P point magnetic field कुछ यू ठीक है इस तरह की कुछ magnetic field तो बेटा हम लोग क्या लिखते हैं हम लोग लिखते हैं integral B dot dl इसको बोलते हैं line integral is equals to mu naught times of net current inside mu naught times of i inside Gauss law में क्या लिखते थे बेटा आप Gauss law में आप लिखते थे q by epsilon naught q inside upon epsilon naught यहां क्या लिखते हैं बेटा mu naught times of i inside इधर क्या है integral B dot dl अब बेटा यह B dot dl क्या होता है यह होता है line integral of magnetic field line integral of magnetic field around around the closed loop तो आपने क्या किया एक closed loop बनाया ठीक है वो closed loop कहां से pass कराया P point से pass कराया फिर आप क्या करेंगे बेटा आप line integration करेंगे magnetic field vector का कौंसा integration सर क्या बोले सर का बोले सर कौंसा integration सर का line integration बेटा B dot dl B dot dl B dot dl आप करेंगे B dot dl B dot dl B dot dl कहने का मतलब जरा यहां देखो इस चेके current है ऐसे यहां पर magnetic field कैसी होगी U यह होगी magnetic field राइट current carrying wire ऐसे है magnetic field U यह हुई magnetic field यहां पर पेटा यहां पर जो vector length है इसकी आपने क्या किया आपने एक अब पेटा यहां पर magnetic field कैसी होगी tangentially नीचे की तरफ होगी राइट के U किसी और color से कल लेते हैं इससे कल लेते हैं यह हुई magnetic field यह B हुआ अब इटा DL vector क्या होता है DL vector यह यह हुआ तो आप B dot DL यहां का करो फिर यहां पर देको magnetic field U होगी राइट ऐसे होगी current carrying wire ऐसे magnetic field ऐसे और DL vector यहां का देखे हैं यह बनेगा DL vector तो यहां का B dot DL B dot DL B dot DL पुरे loop के लिए integral closed integration यह देखो closed integration पुरे loop के लिए B dot DL B dot DL B dot DL जोड़ोगे किसके बराबर आएगा mu not times of net current inside the loop mu not times of net current inside the loop clear integral B dot DL यहां का B dot DL यहां का B dot DL यहां का यहां का पुरे loop का चोड़े लिए B dot DL B dot DL B dot DL finally you will get mu not times of net current inside यह देखो यह लिखा हुआ है integral B dot DL is equals to mu not times of I inside the line integral of magnetic field along a closed path is equals to mu not times the total current enclosed by that closed path यह मैंने बताया the line integral of magnetic field along a closed path is equal to mu not times the total current enclosed by that closed path क्या करना है इसको बोलते हैं closed integration और कैसा line के साथ इसलिए यहां पे DL अगर gos law में याद करो तो E dot E dot D A था यहां पे क्या है बेटा B dot DL line के साथ integration is equals to mu not times of I inside the loop यह भी बेटा closed path के लिए वो भी closed के लिए sign of current ज़रा यह समझो बेटा एक current बाहर आ रहा है एक current अंदर जा रहा है तो दोनों के sign को समझना मैंने कहा था charge को हमेशा sign के साथ रखो positive charge के लिए plus negative charge के लिए minus वैसे ही यहां पे भी अब एक current बाहर आ रहा है एक अंदर जा रहा है तो कौन सा positive कौन सा negative आप पे depend करेगा आपने loop का direction क्या लिया है मान लो मैंने अपने loop का direction यह choose किया कि यह मेरे loop का direction है loop का direction डियल वेक्टर का direction मैंने का मेरा loop ऐसा है तो पेटा जब loop आपने यह choose किया तो थम बाहर आया यानि यह वाला current positive और यह वाला current negative तो यह loop के direction के choice पे depend करता है sign of current किस पे depend करता है depends on choice of loop direction for example अगर मैं अपने loop का direction यह ले लूँ कि मैं dl vector ऐसे लूँगा dl vector ऐसे लूँगा dl vector ऐसे dl vector ऐसे भाई dl दोनों direction भी हो सकता है dl आप ऐसे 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 भी ले सकते हो ऐसे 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 तो अगर मैं dl यह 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 लिवाते है मेरा loop का direction थम बाहर आया बेटा यानि यह वाला current positive जो बाहर की तरफ है अगर इसके लिए मैं देखूं तो मैं बोलूँगा तो मैं बोलूँगा i1 क्या है positive है और i2 बेटा अंदर की तरफ तो negative i2 बेटा अंदर है यहां तक चलो negative है ना मालो मैं अपने loop का direction इस तरफ चूज़ करता clockwise ऐसे तब यह अंदर वाला current positive बाहर वाला negative नेक्स बेटा यूज एम्पियर सर्किटल लॉट तो find magnetic field due to a long straight wire अच्छे यह तो हम निकाल चुके हैं long straight wire की तो magnetic field हमें पता है long straight wire मतलब infinite wire तो इसकी तो हमें पता है mu naught by 4 pi 2i by d अब यह कह रहे हैं use करिए क्या ampere circuit law यूज करके बताइए यह वाद चलो भाई ampere circuit law लगाते हैं यह हमारा wire है यह point P है माल लेते हैं कितने distance पे है a distance पे माल लेते है अपन क्या करेंगे बेटा P point के about हमने एक circle बना है यहाँ sphere नहीं बनाते है यहाँ पे linear integration होना है sphere पे कैसे linear करोगे तो हमने क्या कहा कि wire से यह infinitely long wire है P point के about अगर हम देखें तो symmetrically एक circle बन सकता है और इस circle पे हर जगे magnetic field same होगी क्योंकि wire से बराबर की distance पे direction अलग होगा value तो same ही होगी अगर हम एक circle बना है then magnetic field due to this wire in magnitude will be same at all the points yes तो हमने एक circle बना लिया ठीक है चलो एक आखरी बार ट्राइ मारते है ठीक हमने एक circle बना लिया अब हम magnetic field देखते हैं बेटा इस current carrying wire के विए से P point पे इधर किते distance पे यहाँ पे magnetic field ऐसी होगी current carrying wire के विए से यहाँ पे magnetic field यू होगी current carrying wire के विए से यहाँ magnetic field बाहर की तरफ आती हुई यू होगी और current carrying wire के विए से यहाँ magnetic field यू होगी कुछ यू जाती हुई बोलो ठीक है tangentially अब हम क्या लिखेंगे बेटा integral B dot dl is equals to mu naught time of i inside अब जड़ा ध्यान से देखो बेटा मैं loop का direction भी यह ले लूँ मेरे उपर है मैंने loop का direction ले लिया तो बेटा यहाँ पे dl vector भी ऐसे ही हो जाएगा B और dl की बीच में angle 0 degree यहाँ पे देखो बेटा dl vector यू हो जाएगा ऐसे अंदर की तरह B और dl में angle 0 degree यह लूप है मैंने यह ले लिया loop का direction तो यहाँ पे बेटा dl vector कैसा होगा यह यहाँ पे dl vector कैसा होगा अंदर जाता हुआ अब जड़ा ध्याँ से देखो बेटा यहाँ पे dl vector कैसा होगा इस जगे पे लूप का direction यही है तो आप देखो B और DL के बीच में अंगल कितना है 0 degree कहां पे हमेशा हमेशा यहां पे देखो B DL में अंगल 0 यहां पे देखो B और DL भी ऐसे ही होगा क्योंकि loop का direction यह लिया है मैंने DL depend करता है loop के direction तो DL भी यूँ और B भी यूँ यहाँ पे बेटा B इधर और यहाँ पे भी अगर मैं DL वेक्टर देखूं इस जगे पे So DL वेक्टर भी ऐसे ही आएगा So B और DL हर जगे same direction में है So integral B DL cos 0 I inside बेटा inside कितना current है? I current है इसके अंदर से कितना current बाहर आ रहा है? ऐसे देखो यह loop है कितना current आ रहा है? I So mu not I मेटा cos 0 1 हो गया? अच्छा दूसरी चीज़ जित्ती magnetic field यहाँ पे उत्ती magnetic field यहाँ उत्ती यहाँ उत्ती यहाँ बढ़िया यह wire है यह एक circle है हर point देखो A distance दूर A distance दूर A distance दूर A distance ब्राबर ब्राबर दूर है A, A, A तो जित्ती magnetic field यहाँ उत्ती यहाँ, उत्ती यहाँ उत्ती यहाँ, मैगनेटी field अर जगे बराबर होगी है ना? So B DL cos 0 तो B भी constant है बाहर आ गया cos 0 1 integral of DL is equals to mu not times of I अब बेटा DL, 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 DL बटे 2 pi i by A उपर नीचे 2 से multiply कर लो mu not बटे 4 pi यही तो था infinite wire का बोलो आया यही तो था infinite wire का mu not बटे 4 pi 2 i by A बोलो clear बोलो clear हुआ यहाँ तक यहाँ साइकलेड मैट मैश्टेंचिस करके कोई हैं कर रहे हैं रोशन कुमार आप भी पढ़ लो पढ़ाओ भाई सबको पढ़ाओ theorist होब कर रहे हैं लवी पढ़ रही थी तुम लवी पर ध्यान दे रहे हो clear we'll need anundhan ahan कर रहे हैं we'll need postpone to October yes बटा it will postpone to December I think it will happen next year I think don't think it is postpone करा आते रहो करा कुछ होने वाला थोड़ी नहीं इतना बार पोस्पोन करा है बंद करो यार मकारी हो गया अभी third wave भी नहीं पोस्पोन करा दो ताकि third wave में पेपर दें मकारी के एक हद होती है need postponement की भाई जब valid reason है तब valid है अब मैं पढ़ ला था किसी news में article था कि हमें postponement चाहिए हमने बोला क्यों कहते हैं paper का pattern change हुआ है हमने का syllabus तो वही है 15 question optional है सोचना पड़ेगा इसके लिए तो एक महिना एक्ष्ट्रा चाहिए practice का what 15 question optional है paper का pattern change हुआ है हमें practice करनी है एक महिना और दो कुछ भी मतलब कुछ भी reasons for postponement अब किस basis पे postponement कराओगे अभी नीचे comment लिखके जाएंगे आप क्या जानो अलग सर क्या दर्द है मेरे घर में मेरे घर में बहुत दिक्कत है बैठा होगा computer screen के सामझे अभी पूरे में spamming किया होगा live में आ जाएगा भी नीचे comment में मजाग उड़ा रहे हो आप आपको पता नहीं है हमको सब पता है आपको यह भी पता है तुम कौन हो और तुम क्या लिख रहे हो ठीक है postponement करा दें अभी भी 15 question optional है choice मिलेगी इसके लिए practice करनी पड़ेगी pattern change हो गया है postponement कर दो फिर क्या बोलोगे मेरे जूते का फीता नहीं मिल रहा please postpone need for one month कुछ भी चले यांगे बढ़े पढ़ो भाई लोग बाई लोग पढ़ो बहन लोग सोभी पढ़ा लो बहन बोल तो क्या दिख पाते है all in is our my brothers and their sisters all in is our my brothers and their all in is our my brothers and and याद है हम लोग जब सुबह प्रेयर में जाते तो क्या गर दे वो प्लेज होती थी India is my country all in is our my brothers and their sisters कई बच्चे थे यह दिमाख लगाते थे फिर मेरा एक दोस्ट था मन हमल मठेट वो एक दे मेरे साथ खड़ा थो क्या बोल ला था all in is our my brothers and sisters except one आज बिचारे को लग रहा होगा except ten बोलना चाहिए था कम से कम तब से लेके अब तक जीवन में इतने बदलाओ उतार चड़ाओ सब करते हो गए ना यह अच्छा कितने लोग को यह पता था कि इसको कहते है attention और इसको बोलते है stand at ease हम लोगों तो बहुत लेट अब पता चला अभी यह सब कल्चार रचल जब पता चला stand at ease था बर कभी किसी को बता है थोड़ी ना इस बारे में पहले जो बताता हमको हाँ of course attention stand at ease of course और जब वहाँ जब छटे थे attention stand at ease attention stand at ease अब किसी को बता थे थोड़ी ना कि हमको पता नहीं था stand at ease of course attention stand at ease चलो school की यादे यार school की यादे कितनी ही मतलब कितनी ही बरबाद होती है तुमको क्या लगा खुबसूरत होती है जिन्दी की आगे खुबसूरत है स्कूल की भी खुबसूरत है इनसान क्या होता है जो समय बीच जाता है हमेशा उसको सूचता है कि वो था मेरा best time इनसान की यादत है हमेशा past ने देके कहता है यार वो कितना अच्छा time था आज तुम स्कूल में हो तो कहते हो कहते हो यार फो फिस्ट में कितना मजा आ रहा था ऐसे ही लाइफ खतम होती है, चलो आगे बहुते हैं, तो पेटा देख रहो, सेम एक्स्प्रेशन आ गया, इंफनेट वायर का, मिव नाट भाई 4 पाई 2 आई भाई ये, सेम कहानी, इस्कूल में अलग जो करही हो रही है, इस्कूल में अलग खेल चल रहा है, किसी कुछ समझ म अलगे नहीं आ रहा है, मतलब स्कूल के अंदर, क्या क्या होता रहता है, वो देखते हो बलडे पे जो परी बनके आ जाती है लड़किया एक दम, और लड़के भी क्या शहजाते बनके आते हैं बलडे पे, मैं गया था बलडे पे प्रिंसूट पहन के, प्रिंसूट, ठीक ह महीं पापा ने का था प्रिंसूट होता है खरीद लो, ठीक है, खरीदा था भई हमसे प्रिंसूट, ठीक है, बुवा दिलाएं थे, हमारी बुवा है वही कपड़ दिलाती थी, साल में एक नया कपड़ा आता था, वो हमारी बड़ी बुवा है, उनको नाम बड़ी बुवा अब बजट लेके आती थी, हम लोग बोलते थे बुगा किते है कपड़ा है, बोलते ही 500 का लेना है, साले 500 के अंदर कपड़ा है, हम लोग पिर जाते हैं कपड़ा दे चौक वाप पर आप तो भगवान हो तो ऐसा करते थे क्योंकि कपड़े मिलने हैं, कै निवेस, तो प्रिं देख लो, जिसमें तुम बड़े में स्कूल गहे थे, टाइट होके एकदव है ना, जैक जमाग एकदव, हीरो बने के एकदव, सुबह चले मेल भी कहीं से लगाए होगे पहनी बार चीवाने में, जूते में 10 बार पॉलिश करेंगे, अभी देख रहे हो 11-12 में, गंदगी वही मोजा पहन रहे हो पिछले 2 साल से, मोजा पहनते ही नहीं है, अच्छा, सौक्स किया जर्वत सर, जूते में पैर डालो पहुच जाओ, बात कतम, लेफ्ट का मोजा राइट में, राइट का, अब तो कुछ मर्की नहीं पढ़ ला है सर, अब तो बस जीवन चला जा रहा है, वो भी एक जमाना था, ओ छोटी-छोटी बच्चे तो परी बन के हाथ ही रढ़े हैं तो परी, अवो इतना बला डिबा, टॉफी वाला, है ना, उसमें होता था खेल, स्कैम, महीं बापा खेलते थे, महीं, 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 टॉफी बाटेंगे कली स्कूल में, टॉफी हैं खेल टॉफी बार odor हैंगे, वह ने है, समबाट नहीं, टॉफी बाट होता है, कॉछी बाट होगँ बाट हो फट होता है, वह 5 रुपा है एक रुपा में 4 वाली ले, वही होता था बजेट, उतने गो टॉफी बाटाहित है बटल में अंनेग बाफी बाव'll के लहीं लिल और उसके बाद स्कूल में सबस्ते बड़ी चीज, बड़े के दिन, अरे क्या special treatment, जिस बस से जाते, एक दिन पहले से special treatment चालू, क्यों? क्योंकि एक दिन पहले से बस में जो तुमारा दोस्त हो का तुमारे special treatment करता था, क्यों करता था? क्योंकि उसको लगता था कल इसका क्यों है, कल तो ये special character है, कल अगर मैं इसके साथ बैठा भी रहूं, तो मेरी इगज़ बढ़ जाएगी, और क्या पता, अगर मैं इससे एक दिन पहले, कल इसका बड़े अगर अच्छा behave करूं, तो कल शायद मैं वो इनसान बनूँ जो इसके साथ पूरे school में घूमेगा, और सबको टॉफी देगा, ये मेरा नाम लेगा, और इस लालच में कितने दोस्त बड़े से एक हफ्ते पहले थे मक्खल लगाना चालू कर देते हैं, भाई, तु मेरे को ले चलेगा ना, भाई परसों देखते हैं किसका दोस्त है, किसको ले चलेगा, अब आपकी जो हालत आप रहती हो जिन, यार किसको लेके जाएं, बड़े में टॉफी बाटने हैं, जिनको लेके जाना है, उनका तो नाम ही नहीं ले सकते हैं, वो तो दूर बैठी हैं, कैसे बोल दें, कि मैम इनको पेज़ दीजा हरिशा को साथ में, हरिशा आई से देखें कहीं कहा रहें, ब जाएं खुशी मिलती थी जाएं जाएं के टिफरेंट क्लास में, मैम में आए के मिन, मैम इनको वर्डे, ओ इसके बार जैसी मैम ने टॉफी ली, एक रटा हुआ डैलोग, रटा घिसा डैलोग, मीनिंग तक नहीं पता, मैम ने एक टॉफी ले ली, मैम प्लीज टेक वन मोर मैम ब्लीज टेक वन मोर, मैम प्लीज यह रटा हुआ था जब तक मैम ऐसे ना कर दे, मैम ब्लीज टेक वन मोर, और यह सिखाया किसने, मैम ने स्काम चला था ये भी एक, ये भी एक स्काम, ये भी मैम लोग खुदी सिखाई थी, कि जब टौफी देना तो बोलना मैम प्लीज टेक वन मोर, और फिर वह कॉल लेंगे, फिर बोलना मैम ये इंफानाइट लूप है, जब तक टीचर इधर नहीं करेगा, और कई बार टीचर करती थी, मेरी आर्ट्स की टीचर थी वह करती नहीं थी, वह ऐसे लेती थी टौफी, मैम प्लीज टेक वन मोर, बोलते वह दर लगता था कि ये तो वन मोर लेंगे, एक साथ तेर सारी निकाल ली, और अब आप ले, और फिर जब रास्ते में आया लोग मिलती थी, छेक एक हमका ना खिलाब हो, टौफी भर लेती थी, आया लोग तो बहुत ये करते थे न, इसकोल में जब आया लोग होते थे, सपोर्ट स्टाफ होता था, जनम दीन है टौफी ना थे वो, और क्या तो, अच्छा एक चीज बताओ, ये स्कूल में क्या चलना है, कौन से स्कूल के ए कुछ भी, मैं सोस्ता हुआ अजीव लगता है, कहीं लिखा भी नहीं था, अडमिशन लेते हो, कि बड़ एक दिन आप कुछ भी पहन के आ सकते हो, बड़ एक दिन कुछ भी पहन के आ रहे हैं, तम जादू गर, क्यों, कहां लिखा है, कहीं नहीं, पहां पहन के जाएंगे यह वाला जूता, यह वाला यह, दोस्ते मां के बेंट लगाई, पहुच गए स्कूल, कहां लिखा है, कहीं नहीं लिखा है, अपने आप एक कल्चर फैला हुआ है, बड़ दिन जो पहनना हो, पहनना हो, मार भी नहीं पढ़ती थी, मैम, आज उसका बड़ दे है, वह इट बड़ दोग था, गड़ ब्लेस यू, बड़ ब्लेस यू, बड़ ब्लेस यू, कुछ और नहीं जीवन में अच्छा करो बेटा, क्या हुआ हुआ, कितने साल कुछ ने, हैपी बड़ दे, गड़ ब्लेस यू, उनका भी रटा रटा रटा, उसके बाद घर आके भी एक आजाना, तुम्हीं आजाना, यह बड़े हैं, शाम में टाइम से आना, साथ बजे आना, पहले हम लोग गेम खेलेंगे, और गेम में प्राइजेस होंगे, उसके बाद खाना खाएंगे, उसके बाद कॉलनी के साब तयार होके आते थे, और सबस्यादा स्कैम कौन करता है, जिनकी घर में 4 बहने हो, 5 बहने हो, वो एक 50 रुपय का गिफ्ट लेके आएंगे, अब इसमें बात आजाएगी, अरे सर क्या बोल दिया आपने, गिफ्ट का तो प्राइस नहीं होता, शिट, कैसे बोल दिया मैंने, गिफ्ट तो प्राइसलेस होता है, गिफ्ट देने वाल इतना गिफ्ट को एनेलाइस करना किस ने सिखाया, हम तो बच्चे थे, हमें तो नहीं पता, गिफ्ट को प्राइस के बेसेस पर देखना है, हम तो पैदा हुए थे, हम तो मिट्टी के थे, सिखाया तो आप ही लोग ने है, गिफ्ट में बेटा प्राइस नहीं होती, गिफ पाहाड बना है, scenery, क्या दिया है gift में scenery, क्या है pencil box, और एक बीच culture चला रहा windshines का, windshines, हर तरफ windshines, चार gift खुला, windshines, कहां लगाएं, एक कमरे का घर है, इतने windshines, कहां टांगू मैं, pencil box जी हुआ, ऐसे, खुलने वाला, studio वाला pencil box, वा, geometry box, और जिनके घर ते चार बहने आ जाएं, मेरे एक फिरंट थी हूँ, वो चार बहने और एक भाई आ गया थो, और खाते थे सब बैठके, और gift एक लाते थे, हमने का, ये, स्काव है यार, तुम लोग चार gift, दो gift तो लेक सुनो, तुम्हारा gift ना, अभी चाचा लेके आएंगे हमारे, हमने का, टी है, हमने पूछा भी नहीं ना, gift, हम ऐसा थोड़ी ना, कि उसको खुद से अंदर शरा मारी थी, कैसे अंदर घुज जा भीना gift के, चाचा लेके आएंगे अभी पीछे से हमारे gift, फिर चाचा लेक gift आते थे, amazing, मतलब birthday, celebrations were amazing day, पर सबसे गंदा लगता था कब, birthday की रात में, खतब, it's over man, एक साल फिर अंदेरे में, कोई ने जानता तुम्हें, तुम्हारी कोई value ने इस दुनिया में, एक साल बाद तुम फिर से hero बनोगे, पर आज की रात, it's over, win gifts को रखो, इनका भी बट बारा हो जाएगा, और कुछ gifts तो, इधर से उधर चले जाएंगे, ये भी तो होता था, gift कब खोलेंगे, जब सारे guests चले जाएंगे, अलग देखो, अन्नू ने gift तो नहीं देखा, तुम्हारा, नहीं मम्मी, ठीक है, इसको अन्नू को चिपका देंगे, yes, ting, ये अलग gift कहा से आया है, अच्छा इच्छा ने दिया है, इसको हम लोग किसको चिपकाएंगे, इसको पॉम्पा को चिपका देंगे, इधर का gift, उधर, उधर का gift, इधर, किसी को पता ही नहीं चलेगा, पढ़ाओ अच्छा मैं पढ़ाने आया था, sorry, वो यार थोड़ा सा, माफ करना मैं चलो, तो बेटा, मुझ नॉट बाइ 4 पाइ 2 आई बाइ A, नेक्स देखते हैं, मैंगनेटिक फिल्ड दू लॉट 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 वायर केरिंग करेंट ओनेट सर्फेस, चलो, स्पीड पकड़ लेते हैं, केरिंग करेंट ओनेट सर्फेस, तो बेटा, अगर क यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे ऐसे, और DL विक्टर इधर, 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 DL विक्टर इध तो बस एक derive करके दिखाया है, बाकिया आपन derive करके नहीं दिखा रहे हैं, आगे आगे बढ़ाते हैं, magnetic field देखो है तो वही नहीं है, due to infinite wire, infinite wire का तो हमें यादी था, mu0 by 4pi 2i by a, mu0 by 4pi 2i by, एक derive करके दिखा दिया है क्या पता कोई सवाल है सहाज है, चलो, next क्या है magnetic field due to long hollow cylindrical wire carrying current on its surface, तो बढ़ा माल लो current surface पे, carrying current on its surface, ठीक है, इसकी probability कम होती है, this is less popular, यह जल्दी पूछता नहीं क्यों कि बढ़ा, ऐसा wire होता ही नहीं है, इसमें current surface पे जाए, घर पे जो तार यूज़ करते हो, current कि इसमें जाता है, पूरे wire में, पूरे volume में आता है, यह पता नहीं, इसा imaginary सा wire है, magnetic field due to a long hollow cylindrical wire, कैसा है, hollow wire है, अंदर तार नहीं है, बाहर conductor है, तो यह इतना popular case नहीं होता है, anyways, हम लोग 3 cases लेंगे बच्चों, case number 1, सभी लोग जानते है, case 1 क्या होगा, case 1 ले लेते हैं हम लोग outside, तो बढ़ा, outside के लिए हम लोग क्या करेंगे, center से, इसकी axis से, axis से, r distance दूर पे जाएंगे, outside के हम लोग लिखेंगे, r greater than r, मेटा सबको पता है, जब outside जाते हैं, तो charge को कहाँ पे लेते हैं, यहाँ charge नहीं, यहाँ current है, बता दो मैं जान जाओ, बता दो, हम लोग charge को कहाँ पे लेते हैं, जब outside होते हैं, जब point outside होता है, तो charge कहाँ पे ले जाता है, center पे, तो same कहानी यहाँ पे भी करेंगे, जब लोग outside जाएंगे, तो current को axis पे ले लेंगे, ठीक है, outside claim लोग क्या करेंगे बेटा, I को कहाँ ले लेंगे, at axis, I को axis पे ले लिया, यहाँ पे, अब बेटा यह axis पे आ गया, और बेटा कैसा है, long, long मतलब बेटा, infinitely long, जब भी long word लिग दे हैं, तो मतलब infinitely long, तो current को हम लोग center पे जैसी ही लेंग तो यहाँ से कितनी दूर, R distance दूर, है ना, जब भी outside की बात होती है, तो current को कहाँ center पे, तो यहाँ center की जगे, axis पे ले लो current को, यहाँ से कितना दूर, R distance दूर, अब यह infinite wire है, ऐसा मान लेंगे ना, हम क्या मान लेंगे, है ना, हम यह assume कर लेंगे, I at axis, अब बेटा, I at axis हो गी, B is equals to mu naught by 4 pi 2, I, बटे, simple, case 2, surface, बेटा, simple है, surface clear, R की value, capital R के पराबर, इस ही में रख दू, B is equals to, mu naught by 4 pi, last बेटा, case 3, inside, inside point होगा, यानि, R less than capital R, inside point यहाँ मान लोग कोई है, अब बेटा, देखो, अगर inside point लिया हमने, इसके लिए, बेटा, हम लोग क्या बनाएंगे, amperes loop बनाया, amperes circuit लोग, amperes loop, मान लो, एक p point यहाँ, inside लिया, हमने यह, हमने एक, amperes loop बनाया, अब बेटा, इसके अंदर current कितना है, बताओ, जब हम इंसाइड में आए, बेटा, मैं न, 2 pi नहीं ले रहा हूँ कहीं भी, mu naught by 2 pi, कुछ बच्चे, mu naught by 2 pi कमेंट कर रहे हैं, मैं mu naught by 4 pi से पूरा लेक्चर खेलूंगा, यहां तक हो सकता है, 90% questions, 90% formula मैं mu naught by 4 pi लाने की कोशिश करूंगा, ताकि वो चीज़ सेम रहे, इधर चेंज होता रहे, mu naught by 4 pi 2 i by r, हां बेटा, जब inside की बात करेंगे, inside आ गया, यह, हमने क्या बना लिया, amperous loop बना लिया, यहां पर magnetic field b dot dl, b dot dl, b dot dl, b dot dl, is equals to mu naught, i inside, बेटा, इसके अंदर current किता है, 0 है, तो magnetic field क्या हो जाएगी, 0, reason क्या, खतम बेटा, हो गया यह, यह अला पर इतना popular नहीं है, popular क्या है, solid cylinder, जिसमें पूरे wire में current जाए, भाई, जो घर में तार आता हो, पूरे तार के अंदर current होता है, volume में, surface surface तो नहीं करेंड आता है, पूरे तार के अंदर, volume में current होता है, graph of b versus r, बेटा, graph बना लेते हैं, इनसाइड, यह हो गया आपका, outside, magnitude field अगर हम देखें, बेटा, outside क्या है हमारी, mu naught by 4 pi, 2i by r, यानि outside क्या है, inversely proportional to r है, और inside की बात करें तो कित्ती है, 0 है, तो बेटा, अंदर तो 0 रखनी है, अंदर तो 0 रखनी है, और फिर outside क्या है बेटा, inversely proportional to r, सही है, अंदर 0, outside, inversely proportional to r, बोलो सही है यह, अंदर कित्ती ले लिए हमने भी, 0 और outside क्या है, ठीक है, आगे बड़े बच्चों, चलो, next, magnetic field due to long solid cylinder wire, बेटा, यह practical wire है, practical wires ऐसे ही होते हैं, solid होते हैं, कभी hollow wire देखा है क्या घर में, कि wire hollow है, अंदर कुछ नहीं है, ऐसा तो होता नहीं, घर पे जो wire होते हैं, देखा होगा उपने उसमें, copper copper यह से लिप्टा होता है, कैसे होते हैं, long solid cylindrical wire, तो solid ही होते हैं, carrying current I uniformly distributed in cross section, current I क्या है गेटा, पूरे cross section में है, बात समझो, current surface पे नहीं है, current पूरे wire के अंदर, जैसे हम लोग solid sphere का case करते थे, non conducting, charge पूरे में distributed रहता था, बास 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 वाई pattern, हम लोग करते हैं, solid sphere non conducting, पे charge पूरे में distributed, बास वाई pattern, चलो बेटा, पहला point outside, case 1, outside, r greater than capital r, सबको पता है, क्या करेंगे बेटा, क्या करेंगे हम लोग, current कहां पे assume करेंगे, क्या करेंगे हम लोग, assume i at, axis, r outside के लिए यह कहा नहीं थी, चाहे charge हो, चाहे mass हो, gravitation में, चाहे current हो, यहाँ पे, तो current को कहां पे assume कर लो, आप पूरा current, axis पे assume कर लिया, तो बेटा, इसको axis पे assume कर लिया, पूरा current, यहाँ पे, और यहाँ से r distance दूर, outside है, बेटा कैसा है यह, long, long मतलब infinitely long, जब long बोले तो मतलब infinitely long, तो बेटा यह infinitely long लंबा है, तो current carrying wire infinitely long, magnetic field कित्ती हो जाएगी, mu naught बटे 4 pi, 2i बटे r, यह हो गया, case 2 बेटा, surface पे, तो इसमें भी कोई tension नहीं है, surface के लिए तो, r की value capital R रख दो, हो गया, b is equals to mu naught बटे 4 pi, 2i बटे r, तीसरा case बेटा important है, यहाँ पे case 3, inside, बताओ, 0 होगा की नहीं होगा, बताओ, 0 होगा की नहीं होगा, inside बताओ, 0 होगा की नहीं होगा, आंसर करें, inside में 0 होगा की नहीं होगा, चलें, बताएं आप लोग, inside में 0 होगा की नहीं होगा, इंसाइड में 0 होगा की नहीं होगा क्या लगता है नहीं इस बार 0 नहीं होगा याद है आपको जब नॉन कंडेक्टिंग था चार्ज पूरे में डिस्टिब्यूटेड था तब 0 नहीं आता था तो पेटा इंसाइड में क्या आता है D is equals to म्यू नॉट बटे 4 पाई 2 I R अपॉन आर स्कूर Directly proportionate to R आ जाता है वहाँ पे भी आई था Electric field क्या आई थी KQR अपॉन R cube Directly proportionate to R नहीं आ गई थी Magnetic field GM small r upon R cube Directly proportionate to R तो अंदर क्या होगा बटा Magnetic field बढ़हेगी पहले क्यों क्यों क्योंकि current बढ़ता जा रहा है जब आप अंदर हो यहाँ पे तो देखो आपका I inside सिर्फ इतना है थोड़ा और बाहर जाओ अब आपका I inside बढ़ गया तो Magnetic field बढ़ी और बाहर जाओ I inside फिर बढ़ गया Magnetic field बढ़ी और बाहर गया अब I inside नहीं बढ़ रहा तो Magnetic field घटने लगी तो अंदर जैसे से आप Axis से दूर जा रहे हो वैसे वैसे आपका I inside बढ़ता जा रहा है यहाँ पे I inside सिर्फ इतना है यहाँ पहुचे I inside इतना यहाँ पहुचे I inside इतना तो I inside बढ़ता जा रहा है तो Magnetic field भी बढ़ती जाएगी तो यह हुई कहानी आपकी practical wire की या solid cylinder की पी रहों पानी graph of B versus R चलो graph देखते हैं बेटा यहाँ पे R की value 0 यहाँ R की value capital R यह हो गया बेटा inside यह हो गया outside चलो बेटा बात करें यहाँ पे B outside की बात करें outside mu naught by 4 pi 2i by R तो बेटा वो तो same है outside inversely proportional to R यहाँ inside में खेल change हुआ है inside में क्या है mu naught by 4 pi 2i R upon R square inside में खेल change हुआ है inside में directly proportional to R है inside में directly proportional to R और बेटा center पे अगर देखे हैं हम लोग जब R की value 0 है center पे या axis पे कह दो जब R 0 होगा तो B 0 होगा जब R 0 तो B 0 तो यहाँ पे B 0 है उसके बाद directly proportional to R है same देखो ऐसा ही हम लोग ने देखा था non conducting sphere में charge के लिए ऐसा हम लोग देखा था अर्थ की gravitational field यानि acceleration due to gravity solid sphere के लिए gravitational field की जब बात की तब भी अगराभ बना था यहाँ क्या आया बेटा B proportional to 1 by R और यहाँ क्या आया B proportional to R clear सभी को clear चलो clear है B outside mu naught by 4 pi center पे माल लिए बायर को 2i by R B surface पे R की जगे capital R inside का याद रखना पड़ेगा बेटा mu naught by 4 pi 2i R upon R square inside का याद रखना पड़ेगा आपको बाकी सब तो बहुत असान है inside का याद रखना पड़ेगा mu naught by 4 pi 2i R upon R square सवाल 2019 क्या है a cylindrical conductor of radius R is carrying a constant current the plot of the magnitude of the magnetic field B with distance D from the center of the conductor is correctly represented by the figure अब बेटा कुछ लिखा नहीं है तो आप solid मानना क्योंकि वो ज़्यादा practical है तो आप solid cylinder ही मानोगे जब तक लिखके hollow ना दे दे तब तक hollow खुद से मत मांगना ठीक है तो cylindrical conductor of radius R is carrying constant current आई the plot of the magnetic field तो बेटा क्या plot होगा स्टार्टिंग में पहले directly proportional फिर proportional to 1 by R option A clear सभी को 2000 illness पहले directly proportional देखो सब आ रहे हैं सवाल यहां से यह सब थोड़को जा रहे देखे पहले directly proportional proportional to 1 by R चलो next phase 1 2016 फिर आया सवाल यही से क्या है a long straight wire of radius A carries a current I the current is uniformly distributed over its cross section लोग खुदी बता दिया इन्होंने the current is uniformly distributed over its cross section the ratio of the magnetic fields B and B dash at radial distances A by 2 and 2A respectively from the axis of the wire क्या है बेटा मेरे पास एक long straight wire है of radius A बेटा radius कितना है इसका A carries current I the current is uniformly distributed over its cross section तो बेटा current I है चलो ठीक है अब बताओ the ratio of the magnetic field B and B dash at radial distances A by 2 and 2A तो बेटा A by 2 तो inside हो गया और 2A बेटा outside हो जाएगा दोनों में अलग-अलग formula लगेगा the ratio of the magnetic fields B तो बेटा ये तो inside के लिए हो गया A by 2 और B dash ये तो outside के लिए हो गया 2A है ना तो एक काम करते हैं पहले B निकालते हैं ये inside के लिए है mu 0 by 4 pi 2i r upon r square तो r कितना है बेटा A by 2 so mu 0 by 4 pi 2i a by 2 और r square जगे A square ये से cancel हो गया mu 0 by 4 pi 2i upon 2a अच्छा फिर B dash देखते हैं बेटा ये B हो गया फिर B outside क्या होता है mu 0 by 4 pi 2i by r ये B dash है बेटा ये ना B dash यहाँ पे ला outside और यहाँ पे B तो B dash कितना हो जाएगा बेटा mu 0 by 4 pi 2i और r कितना हो गया 2a बेटा सेम आ रहा है mu 0 by 4 pi 2i by 2a mu 0 by 4 pi 2i by 2a तो इनका ratio क्या हो जाएगा 1 the ratio of बेटा ratio क्या हो जाएगा 1 दोन बराबर आ रहे है clear चलो आगे बढ़ते हैं next solenide an insulated wire tightly wound closely in the form of a helix बेटा एक insulated wire को अब helix के form में यू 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 बानदो इसको हम बोलते हैं solenoid कहते हैं solenoid क्या है आप एक wire लो और इसको ऐसे helix मतलब spring के form में ऐसे गोल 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 बानदो इसको हम solenoid बोलते हैं चलो बेटा इधर से देखते हैं जिस तरफ से current देखने में anti-clockwise लगे तो बेटा ये solenoid आपका behave करता है like a bar magnet बात समझें आपको जिस end से current कैसा दिखे anti-clockwise उस end को देखो यहां से कैसा दिख रहा है इधर side से अंदर से से देखो anti-clockwise तो मैंने बोला north pole और यहां से देखने में कैसा दिख रहा है clockwise तो इसको मैं क्या बोलूँगा south pole ठीक है इसको आप ऐसे भी देख सकते हो बेटा जहां से current आपको clockwise दिखे जहां से current आपको clockwise दिखे उसको आप बोलोगे south pole और जहां से current anti-clockwise दिखे जहां से current anti-clockwise दिखे उसको बोलोगे north pole तो यहां से मैंने बाहर की तरफ से देखा मुझे कैसा दिख रहा anti-clockwise यहां से बाहर से देखके मुझे कैसा दिख रहा anti-clockwise तो मैंने बोला north pole और यहां से देखा तो clockwise तो south pole तो बेटा, solenoid कैसे behave करता है, bar magnet की तरह, ठीक है, solenoid behaves like bar magnet, next, चलो ठीक है, it is observed that a current carrying helical coil behaves like a magnet, वही लिखा है, चलो, for a long straight solenoid, वेटा, आपके नीट के सिलेबस में यही solenoid है, कौन सा, long straight solenoid, आपके सिलेबस में long solenoid ही है, वेटा, long solenoid मतला, कि इसकी length इतनी बड़ी हो, कि इसका radius बहुत छोटा लगे, इतना लंबा हो, इतना लंबा हो, कि इसका radius बहुत कम देखने लगे, है न, condition क्या है, L is much-much greater than R, है न, बेटा, radius, बेटा, इसका ये, और length, बेटा, ये, तो जिसकी length हो, वो R से बहुत-बहुत बड़ी हो, हम लोग इसी solenoid की बात करेंगे, नीट के अंदर, long solenoid, क्या सारे solenoid long होते हैं, नहीं, बट नीट के अंदर यही से सवाल आते हैं, long solenoid, बेटा, इसक field outside solenoid, is 0, बाहर magnetic field कित्ती होगी, 0, यहाँ पे, यहाँ पे, outside क्या ली जाती है, 0, दूसरी बात, magnetic field inside solenoid, is uniform, यानी, same है, and along, the axis of solenoid, अंदर कैसी होती है, uniform, जैसे बनी हुई है, uniform magnetic field, और किसके along होती है, along the axis of solenoid, uniform and along the axis of solenoid, B along the axis is equals to mu naught n i, mu naught n i, mu naught बेटा, permeability of free space, n बेटा क्या है, यहाँ पे n है, number of turns per unit length, i है बेटा, current in each turn, mu naught n i, magnetic field कित्ती होगी, बेटा, inside the solenoid, B inside the solenoid is mu naught n i, बेटा, यहाँ पे n क्या है, number of turns per unit length, यानी, मान लो, total number of turns n है, और length l है, तो यह हो गया, n क्या है, total turns, मान लो, capital N, और यह total length, बेटा, n क्या है, small n, number of turns per unit length, मान लो, बोलता है, 200 turn है, 10 cm में, तो 200 बटे 10, यह है, number of turns per unit length, बेटा, इसमें एक और point है, कि edges पे magnetic field, edges पे magnetic field क्या होती है, half of b at, half of mu naught n i, इसकी आधी हो जाती है, तो दो तीन बाते हैं, कि हम long solenoid की बात करेंगे, सबसे पहली बात, जिसकी length बहुत बढ़ी होगी, radius छोटा, outside magnetic field 0 होगी, inside uniform होगी, along the axis होगी, और कितनी होगी, mu naught n i होगी, कितनी होगी, mu naught n i होगी, इसको याद रखेंगे, ठीक है, और edges पे आधी हो जाएगी, half mu naught n i, n क्या है, number of turns per unit length, बेटा, graph है, graph of b versus x on the axis of a long straight solenoid, तो बेटा, यह axis है, यह solenoid है मेरा, ठीक है, यहाँ पे आप मानलो x की value 0 है, solenoid की length l मानलो, तो बेटा, यहाँ कितना हो गया, l by 2, और यहाँ कितना हो गया, minus l by 2, है न, मानलो length of solenoid कितनी है, small l है, तो बेटा, इस तरफ कितना distance हो गया, l by 2, और इस तरफ कितना distance हो गया, अब क्या है, v versus x on the axis of a long straight solenoid, l much much greater than r, अच्छा, तो बेटा, हमने क्या देखा है, b क्या है, inside b क्या रहता है, maximum जगे, mu naught n i है, constant value, बस edges पे जाके अचानक से आधा होता है, आचानक से नहीं होता, थोड़ा सा gradual होगा, mu naught n i, तो basically क्या है बेटा, edges पे value थोड़ी सी कम है, ये, बाकी हर जगे value constant, ये ऐसा हो, edges पे जाके आधा हो गया, बाकी हर जगे mu naught n i, clear, तो edge पे आके क्या हो गया बेटा, half हो गया, बाकी हर जगे क्या है, mu naught n i constant value है, पूरे throughout the solenoid, magnetic field क्या है, uniform है, और कितनी value है, along the axis है, along the axis है, uniform है, value किती है, mu naught n i, तो mu naught n i, mu naught n i, सिफ edges पे drop करके आधा हो गया, edges पे drop करके आधा हो गया, सवाल है बेटा, 2003 का, क्या सवाल है, a long solenoid carrying current produces a magnetic field b along its axis, if the current is double and the number of turns per centimeter is halved, the new value of the magnetic field है, तो बेटा देखो, पहले ही इन्होंने क्या बोल दिया, long solenoid, तो long solenoid की ही बात करते है, produces a magnetic field b along its axis, तो बेटा, b कितना होगा, mu naught n i होगा, if the current is doubled, अगर i को double कर दे, and the number of turns per centimeter is halved, क्या कह रहा है, number of turns per centimeter is halved and the current is doubled, तो बेटा, same ही तो आएगी magnetic field, तो बेटा, same ही तो आएगी magnetic field, the new value of the magnetic field will be same, एक को double किया, एक को half किया, it will be same, right, next, next है बेटा, toroid, toroid क्या है बेटा, आपने एक solenoid को इसे गोल घुमा दिया, toroid बन गया, solenoid था यूँ, कुच-कुच-कुच-कुच-कुच-कुच-कुच, उसका नाम भी toroidal solenoid भी है, क्या किया है आपने, a solenoid bend into form of a closed ring, is called a toroid, or toroidal solenoid, एक solenoid को अगर गोल घुमा के बाढ़ दे, a solenoid bend into form of a closed ring, is called toroid, हाँ, बेटा, इसमें भी हम लोग magnetic field निका लेंगे, current कैसा है पहले जड़ा देख लो, current कैसा होगा, ऐसे, यह current इधर गया, फिर यहां से आया U, फिर यहां गया, यहां से आया U, फिर यहां से आया U, फिर U, यहां से आया U current, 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 यहां से आया U ठीक यह है current क्या बोला है for points in the open space interior to toroid माल लो यहां कोई point है बेटा तो मैंने यह बनाया ampere's loop इसके अंदर बेटा कितना current है 0, so magnetic field कितनी आ जाएगी 0 ठीक है, sir points in the open space interior to toroid यहां पर कितनी magnetic field होती है अंदर 0 होती है, क्योंकि अंदर कोई current नहीं है, फिर for points in the open space exterior to toroid माल लो यहां कोई point है पहले हमने लिया points in the open space, interior to toroid फिर हम लोग कहां गए points in the open space, exterior to toroid बाहर चलेगे ठीक है तो बेटा, बाहर magnetic field कितनी होती है 0 reason क्या है बेटा ध्यान से देखना जड़ा reason क्या है जब आपने यह loop लिया बाहर वाला तो इसका कुछ direction लोगे यह जब आपने loop लिया तो इसका कुछ direction दिया माल लो यह direction दिया कोई भी direction हो सकता it can be any direction आपने कोई एक direction दिया इसका यह माल लो direction लिया हमने ठीक है अब जड़ा ध्यान से देखो बेटा यहाँ से current बाहर आ रहा है और यहाँ current अंदर जा रहा है तो बेटा बाहर आने वाले current को हमने positive लिया अंदर वाला negative सेम यहाँ पे यह current यहाँ से बाहर आया और यहां पर अंदर गया ना, वाइर साइसे उसके उपर लपीटा गया है यू, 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 यू यहां से वाइर ऐसे बाहर आएगा, यहां से अंदर जाएगा फिर बाहर, फिर अंदर, तो यह current आउटवर्ड, यह irwards, cancel ये current outwards, ये inwards, cancel और हमने कहा था current को कैसे लेना है with direction लेना है तो अगर आपने ये loop बनाया भी तो यहां से current बाहर आया यहां अंदर 0 हो गया बाहर, plus i, अंदर, minus i बाहर, plus i, अंदर, minus i तो बेटा, net current अभी भी inside 0 है, तो बाहर भी magnetic field 0 हो तो toroid के लिए बच्चों, यहां भी magnetic field 0 होती है बाहर भी 0 होती है तो होती कहा है magnetic field इसमें, in the interior of toroid open space में magnetic field नहीं होती है solenoid के लिए भी, solenoid के बाहर magnetic field 0 सिफ उसके अंदर होती है जैसे यह toroid का यह है, mean to इसमें है ना तार, तो यहां होगी magnetic field यह इसके अंदर वाले open space, बाहर वाले open space सब में magnetic field 0 आती है तो अंदर भी 0 है और बाहर वाले भी open space में 0 है कहीं भी अगर open space है तो वहां magnetic field क्या है? 0 अब बात करते हैं for points inside the toroid अब मान लो बेटा, कोई point आपका अंदर फस गया मान लो यहां suppose कर लो यहां से r distance पे हाँ बेटा, अब magnetic field होती है b inside is equals to mu naught n i same formula like solenoid mu naught n i तो यहां कोई point हो अंदर कोई भी point हो, कितने भी distance पे हो r की value कुछ भी उससे फरक नहीं होता बस यह होना चाहिए यहां पे कि r is greater than a and less than b बस यह condition हो greater than a मतलब material में land करो आप solenoid के interior में इसमें land करो open space में land ना करो b in is equals to mu naught n i बेटा यहां पे i क्या है same current in each turn और बेटा n क्या है number of turns per unit length n भी same है number of turns per unit length अब बेटा माल लो यहां पे total turns capital n है तो मुझे बताओ n की value क्या होगी number of turns per unit length बेटा इसकी length कित्ती होगी n क्या है small n क्या है number of turns per unit length what is small n it is number of turns per unit length तो बेटा यह length कित्ती होगी यह तो circle में है इसकी length कित्ती होगी इसको खोल दो इसको ऐसे खोल दो तभी तो इसकी length मिलेगी right इसकी length कित्ती होगी इसको मैं खोल दूँ यह कुछ ऐसा इसी को तो तो गुमा कि बनाया होगा तो बेटा length क्या होगी इसकी इसको मैं खोल दूँ पुरा सीधा कर दूँ n क्या है number of turns per unit तो बेटा इसकी length कित्ती होई यह circumference 2 pi r 2 pi r अब इसमें दिक्कत है बेटा कि radius लें कितना इसका radius a भी है radius b भी है हम इसका radius कितना ले तो बेटा r क्या लेते हैं हम लोग r average ले लेते है number of turns per unit length और length कितनी होगी इसकी बेटा इसकी length कितनी होगी इसको खोल दो 2 pi r और r कौन सा लेते है r average r average क्या होगा यहाँ पे a plus b divided by 2 बाकी expression तो सेम है जैसे solenoid का था mu naught n i यहाँ पे भी क्या है mu naught n i expression तो सेम आया है mu naught n i बस n फोड़ा सा formula फोड़ा लग है n क्या है number of turns per unit length total number of turns n होगे और इसकी length कित्ती हो जागी इसको खोल देंगे तभी तो length मिलेगी खोलेंगे तो length आएगी 2 pi r और r कौन सा लेंगे a लेकी b लें तो हमने कहा r को average ले लो a plus b divided by 2 सवाल देखते हैं बेटा 2019 में देखो अभी है भी आया वो सवाल है last to last year का सवाल क्या है two toroid 1 and 2 have total number of turns 200 and 100 respectively with average radii 40 and 20 respectively if they carry the same current the ratio of the magnetic field along two loops क्या चाहिए बेटा हमें ratio of magnetic field चाहिए तो बेटा magnetic field कित्ती है toroid के लिए mu naught n i है n क्या है number of turns per unit length यानि number of turns per unit length length कितनी है यही तो चाहिए हमें ratio of magnetic fields along the two loops n क्या है number of turns per unit length length हो गई 2 pi r average अच्छा यहां तक समझ में आया मुझे अब जला ध्यान ते देखो if they carry same current i तो बेटा दोनों का current क्या है same है दोनों में mu naught की value same होगी दोनों में 2 pi की value same होगी carry the same current mu naught same 2 pi भी same तो basically बेटा हमें क्या करना चाहिए the ratio of magnetic fields so b1 by b2 simple क्या करने बेटा हम लोग n1 upon r1 average upon n2 upon r2 average खतम पहले में number of turns कितने हैं 200 r average कितना है 40 दूसरे में number of turns 100 r average 20 कितना हो गया 4 5s are 20 2 5s are 10 5 और 5 cancel 1 तो बेटा 1 is 2 1 clear 1 is 2 1 सभी का आ गया हाँ बेटा अब हम लोग का second part of chapter आ रहा है अभी तक हमने सीखा magnetic field निकालना अब तक हमने सीखा अब तक सीखा हमने क्या finding b ये हो गया हमार अब हम लोग क्या देखेंगे अब क्या देखेंगे अब देखेंगे बेटा कि इस magnetic field में जब कोई charge particle रखते हैं तो उसका क्या होता है force on a moving charge in magnetic field charge particle रखेंगे उसको आद current carrying wire रखेंगे और देखेंगे इनके उपर क्या फरक पढ़ ला है magnetic field निकालना हम सीख चुके अब उस magnetic field में एक charge particle रखेंगे एक current carrying wire रखेंगे उसके उपर क्या फरक पढ़ेगा ये देखते हैं एक break के बाद of course we are taking break बद मैं उससे पहले आपको summarize कर रहा था कि अब क्या आने वाला है कि आपको समझ में आ रहा होगा अब तक पूरा काफी detail में मैं आपको कुशिश कर रहा हूं सब पढ़ाने की कि अब कर रहा हूं सब्सक्राइब कर रहा हूं सब्सक्राइब कर रहा हूं झाला हूं सब्सक्राइब कर रहा हूं झाल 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 चब बच्चा क्या हाल सभी के बढ़िया तो अपनी क्या बात हुई दी ब्रेक पे जाने से पहले कि अपन का पहला पार्ट खतम हो गया इस चाप्टर का अब तक आपने सीखा कि इस चार्ज पार्टिकल आता है तो उसको क्या experience होता है जिस तरह से एलेक्रिक फील्ड के अंदर जब चार्ज पार्टिकल होता था उस पे एक फोर्स लगती थी देखते हैं मैगनेटिक फील्ड पे भी क्या चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगेगी लग तो रहा है फोर्स ओना मूविंग चार्ज इना मैगनेटिक फील्ड बट वर्ड यूज हुआ है मूविंग चार्ज यानि मैगनेटिक फील्ड में चार्ज पे तभी फोर्स लगेगी जब चार्ज मूविंग हो इस्टेशनली चार्ज पे नहीं आओ देखते हैं कहानी आगे बढ़ाते हैं expression for force मानलो बेटा हमारा ये कोई एक चार्ज पार्टिकल यहाँ पे positive चार्ज पार्टिकल लिया है क्यों और वो वी विलॉस्टी से इस दिशा में जा रहा है वी विलॉस्टी से इस दिशा में जा रहा है magnetic field इस दिशा में है बी ये हमारा चार्ज पार्टिकल है positive चार्ज लिया है अभी चार्ज पार्टिकल इस दिशा में जा रहा है वी विलॉस्टी से magnetic field उस दिशा में है बी तो force क्या लगती है वेटा F is equals to Q into V cross B F is equals to Q into V cross B तो चार्ज पार्टिकल पे जो force लगती है वेटा magnetic field में हाँ magnetic field में भी charge पार्टिकल पे force लगती है पहली बात तो ये clear हो गई कि हाँ charge पार्टिकल पे force electric field में भी लगती है और magnetic field में भी electric field में कितनी लगती थी QE Magnetic field में Q into V cross B यहाँ velocity का होना जरूरी है बेटा moving charge होना जरूरी है वरना force नहीं लगेगी वरना magnetic force नहीं लगेगी दोसी चीज बेटा देखो इस force का direction क्या होगा? इस force का direction चलो वो बाद में बात करते हैं पहले यह force कैसे आई है? V cross B से आई है cross product से आता है तो जो answer होता है यह perpendicular होता है पहले vector के भी और यह perpendicular होता है दूसरे vector के भी yes yes or no? अगर हमें एक vector c लिखे c is equals to A cross B तो vector c क्या होगा बेटा? perpendicular to A vector B होगा and vector c perpendicular to B vector B होगा यही चीज यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग f is perpendicular to v as well as f is perpendicular to b बेटा v और b के बीच में angle कितना है? theta है so f is equals to q v b sin theta यह होगा magnitude of force on a moving charge f is equals to q v b sin theta q v b sin theta q into v cross b भी याद रखना है बेटा? यह भी याद रखना है? यह सबसे best formula इसका बट जादा तर use हम लोग यादा करते हैं q v b sin theta next बेटा special cases आगे हैं हमारे पास पहला जब velocity 0 velocity 0 मतलब charge at rest बेटा force का expression क्या है? q v b sin theta बेटा velocity 0 force कित्ती 0 बेटा magnetic force moving charge पे लगती है याद रखें magnetic force किस पे लगती है? moving charge पे किस पे लगती है? moving charge पे stationary charge पे नहीं लगती इसलिए है force on moving charge जबकि आपको याद हो जो electric force थी वो सब पे लगती है charge at rest पे भी लगती है q into e पर magnetic force के expression में देखो एक term यह है velocity तो अगर charge rest पे हुआ velocity 0 हुई तो force 0 हुई दूसरा बेटा special case है theta 0 हो या theta 180 degree हो बेटा theta क्या है? theta क्या है यहाँ पे? q into v cross b v b sin theta theta क्या है? angle between angle between v vector and v vector v cross b v b sin theta theta किसके बीच का angle? velocity और magnetic field का तो दूसरा case दिया है कि theta अगर 0 हो या theta 180 degree हो मालनो बेटा magnetic field यूँ है और charge particle यूँ चल रहा हो बेटा इस time theta की value कित्ती हो गई? 0 degree सही है? magnetic field ऐसे? charge particle का direction भी ऐसे ही? तो बेटा theta कितना हो गया? 0 degree बेटा theta 0 degree है? sin 0 की value? 0 हो जाएगी यानि force कित्ती लगेगी? 0 दूसरा case theta 180 degree magnetic field यूँ है charge particle यूँ चल रहा हो वी velocity से पीछे की direction है इस time बेटा theta कितना हो गया? इस time theta 180 degree हो गया velocity इधर magnetic field इधर velocity इधर magnetic field इधर दोनो ही cases में बेटा चाहे 0 देखो चाहे 180 sin 0 हो sin 180 दोनों की value 0 इन दोनों ही cases में बेटा force कितनी होगी? 0 तो दो cases में बेटा force नहीं लगती charge particle पे पहला अगर charge rest पे हो तो force 0 दूसरा अगर charge magnetic field के direction में चल रहा हो या magnetic field के opposite direction में चल रहा हो तो भी force क्या होगी? 0 अगर charge magnetic field के direction में है तो भी force 0 और opposite direction में है तो भी force 0 अगर कैसा चल रहा हो, magnetic field के साथ parallel हो, तो भी force 0, या तो बेटा ये क्या हो गया, anti-parallel हो, तो दो cases में charge particle पे magnetic force नहीं लगती, पहला charge particle rest पे हो, moving charge पे ही force लगती है, दूसरा, charge particle move तो कर रहा हो, पर in the direction of field या opposite to field, तब भी force 0, चलो, direction of force, तो बेटा direction of force के लिए fleming's left hand rule हम लोग इस्तिमाल नहीं करेंगे, हम लोग use करेंगे right hand palm rule, इसको आप थपर डूल भी बोल सकते हो, तो हम लोग right hand palm rule use करेंगे, क्या होता है फिर से right hand, left hand तो मैंने pocket में डाल लखा है, right hand, right hand को यू खोल लो, thumb को ऐसे रखो, perpendicular, यू, अब आपकी जो fingers हैं, वो point करें, magnetic field के direction में, fingers किदर, magnetic field के direction में, और आपका thumb point करे, current के direction में, current मतलब positive charge जिस तरफ जा रहा हो, ठीक है, right hand palm rule में क्या करेंगे बेटा, आपकी जो fingers हो, वो magnetic field के direction में, आपका जो thumb हो बेटा, वो current के direction में, इसके बाद जो आपका palm है, वो अपने आप force के direction में होगा, अपने आप, fingers, magnetic field, thumb, current, अब current मतलब बच्चों, current मतलब motion of positive charge, इसको current भी बोल सकते हैं, या, ठीक है, तो आपकी fingers होंगी, right hand मेंटा, left hand तो use नहीं करना, right hand, एक पल का जीना है, वो भी कह सकते हो, एक पल का जीना, फिर तो जाना, तो right hand की fingers होंगी, वो magnetic field के direction में होंगी, जो आपका thumb होगा, ऐसे perpendicular खुलाओ, current के direction में, current मतलब motion of positive charge, इसके बाद जो आपका palm होगा, वो देगा force का direction, जो palm होगा, इसको ऐसे move कराना, तो palm देगा आपको force का direction, आओ देखते हैं, सवाल आ गया, find the direction of magnetic force, चलो बच्चों, magnetic field किदर है, अंदर, च सबसे पहले fingers किसके direction में, magnetic field, thumb किसके direction में, current या motion of positive charge, तो बेटा, magnetic field सबसे पहले, right hand खोल लिया, सबसे पहले fingers किसके direction में, magnetic field, thumb किसके direction में, motion of positive charge, अब देखो, palm से मिल रहा है force, तो force किदर लगी, बोलो आया, अब, इसमें बताओ, चलो, second वाले में, two dot करके comment करना, two dot, up, down, left, right, चलो, two dot, up, two dot, down, two dot, left, two dot, right, चलो, इसको बताओ, fingers right hand कि कहां जाएंगी सबसे पहले, magnetic field के direction में, thumb कहां जाएगा, motion of positive charge, palm, direction of force, तो बेटा मेरे ख्याल से तो force यू लगेगी, द्यान से देखो बेटा, जो force है, वो velocity के भी perpendicular है, और magnetic field के भी perpendicular, यही हमने लिखा भी था, देखो, force velocity के भी perpendicular आई, और force आपके magnetic field के भी perpendicular आई, आई की नहीं आई, भाई, force का expression ही क्या है, q into v cross v, तो v के भी perpendicular और b के भी, थाड़ पे आओ बेटा, magnetic field बाहर है, यू, बाहर की तरफ, यू, charge इधर जा रहा, ए, यू, force, नीचे, देखो, dot मतलब magnetic field बाहर, charge इस तरफ जा रहा, थम इधर, force, downwards, तो बेटा, force के दर लगी, नीचे की तरफ, यहाँ पे आओ बेटा, magnetic field इधर, charge उपर, force, पाम बेटा जिदर है, magnetic field finger से इधर, थम जिधर positive charge जाए, उपर, force, inverse, तो बेटा, इस बार force कुछ यू आएगी, cross, cross dot कहीं भी लग सकता है, current में, magnetic field में, force में, magnetic field इधर, charge का motion उपर, force, onwards, clear है, inward, next, fifth, magnetic field उपर, charge का motion इधर, force, outwards, clear, magnetic field उपर, charge का motion इधर, positive charge का force, outward, यहाँ पर आए, बेटा, magnetic field इधर, charge का motion इधर, बेटा, यहाँ पर zero force होगी, realize हो पाया आपको, magnetic field इधर, velocity इधर, बेटा, यह parallel वाली कहानी नहीं हो गई, देखो, बन भी नहीं पाएगा, magnetic field इधर किया, अब देखो, velocity, इसके perpendicular है, यह नहीं, साथ में है, यह तो theta is equals to zero degree हो गया, बेटा, इस case में force क्या होगी, zero, है ना, six में zero force, क्यों, क्योंकि magnetic field और velocity vector, same direction है, बेटा, यहाँ पर negative charge है, negative में क्या करना है, जो force निकलती थी, उसका direction पलट देना, positive के लिए जो force निकलती थी, उसका direction पलट दो negative की हो गई, magnetic field अंदर, motion of positive charge है, force upward, बड़ यह negative है, तो force downward, negative में बेटा क्या करो, minus q के लिए क्या करो, plus q लेकर, f का direction, पलट दो, clear, देखो यह minus q, magnetic field निचे, positive charge है, force बाहर, पर यह positive नहीं है, negative है, तो force inward, तो negative में क्या करना है, जो positive का direction आ रहा, उसको पलट देना है, clear सभी को, magnetic field निचे, motion of positive charge इधर, force बाहर आ ठी, पर positive तो है नहीं, यह तो negative है, तो force का direction पलट दिया मैंने, clear, चलो, सभी को आ गया यह, तवाल करते हैं बेटा, 2006, क्या है, when a charge particle moving with velocity V is subjected to a magnetic field of induction V, the force on it is non-zero, force किती है बेटा, non-zero है, force on it is non-zero, this implies that angle between is either 0 or 180, नहीं बेटा, 0 or 180 में तो force 0 हो जाती है, angle between is necessarily 90, नहीं, ऐसा कोई necessary तो नहीं है, angle between can have any value other than 90, ऐसा क्यों, 90 में क्या दिक्कत है, f is equals to QVV sin 90, this is also non-zero, तो यह भी गलत है, ऐसा क्यों, force को non-zero रखना है, force non-zero, एक तो charge चल रहा हो, और ना parallel हो, 90 parallel हो, angle between can have any value other than 0 and 180D, clear है, इसके सिवा कोई भी value रखोगे, तो charge पर force होगी, next, 2005, क्या है, a very long straight wire carries current I, तो बेटा, current I, यू जा रहा है, at the instant when a plus Q charge, at point P, has velocity V as shown, the force on the charges, अच्छा बेटा, अब इस Q charge पर force पता करनी है, बेटा, पहले तो यह जो wire है, very long wire, यह यहाँ पर एक magnetic field बनाएगा, कैसे बनेगी, wire के direction में थम रखा right hand का, current के direction में थम रखा, magnetic field अंदर, तो यहाँ पर एक inward magnetic field बन गए, अब बेटा, आपको क्या बताना है, the force on the charge, बेटा, charge पर force क्यों लग रही, क्योंकि magnetic field आई, इसने बनाई, अंदर, अब इसे force क्या होगी, fingers को, magnetic field, थम को, motion of positive charge, force upwards, the force on the charge is, opposite to OX, along OX, opposite to OY, नहीं, क्या, along OY, clear सभी को, along OY, इसकी वेश से magnetic field बनी, और इस magnetic field में charge पर force, तो यह वाला पार्ट आप पढ़ चुके हो, कि कितनी magnetic field बनी, अब कितनी force लगी, इसकी बात हो रही है, यहाँ पर force का magnitude भी आप निकाल सकते हो, of course, force का magnitude भी निकाल सकते हो, QVB sin 90, यहाँ से देखो, velocity इधर ह magnetic field अंदर है, दोनों के बीच में angle 90 degree, velocity इधर magnetic field, QVB sin 90, है नि, so QVB, और magnetic field कितनी होगी बेटा, इसका distance दिया होता, तो magnetic field भी बता देते हैं हम लोग, mu 0 by 4 pi 2i, बटे a, अगर यह distance a होता, clear, so this is how you can calculate force, चलो, next, 2009, क्या है, the magnetic force acting on a charge, particle of charge इतना, इना, magnetic field of 2 tesla, acting in y direction, when the particle velocity is इतना, meter per second, तो बेटा देखो, इस बार, velocity कुछ ऐसे दी, यह vector form ले, magnetic field कितनी है, magnetic field कितनी है, 2 tesla, acting in y direction, तो बेटा, magnetic field का हम लोग सकते हैं, 2, j cap, SI unit में, 2 tesla, acting in y direction, दिया है, magnetic field of 2 tesla in y direction, y direction 2, j cap, आपको velocity भी पता है, charge भी पता है, बेटा, force निकालनी है, सीधा, f is equals to q, v cross b, q कितना है बेटा, minus 2 micro coulomb, so minus 2 into 10 की पार, minus 6 into v cross b, v cross b, v कितना है, 2, i cap, plus 3, j cap, into 10 की पार, 6, तो 10 की पार, 6 को बेटा, बाहर कर लेते हैं, v, क्या है, 2, i cap, plus 3, j cap, 10 की पार, 6, बाहर, cross b, cross b, b कितना है, 2, j cap, ठीक है, तो बेटा, 10 की पार, minus 6, 10 की पार, 6, cancel, minus 2, अब देखो, 2, 2s are 4, i cross j, बेटा, k होता है, इतना तो पता होगा न, i, j, k, i cross j से क्या आता है, k, 2, 2s are 4, k, k, और 3, 2s are 6, j cross j, बेटा, कितना होता है, 0 होता है, सही है, 2, 2s are 4, i cross j, k, 3, 2, 6, j cross j, 0, कितना हो गया, बेटा, minus 8k cap, तो, force होगी, बेटा, कितनी, सही है, force होगी, कितनी, 8 newton, in minus z direction, बोलो, सही है, minus k cap मतलब, minus 8, minus 8 का मतलब, बेटा, minus k cap का मतलब हो गया, minus z direction, तो, 8 newton, in negative z, minus k का मतलब, negative z, clear, सही का d आ गया, बहुत बढ़िया, next, work done by magnetic force on moving charge, अब work done की बात कर रहे है, बेटा, आप ध्यान से देखो कि, अगर कोई moving charge है, तो, उस पर force कितनी है, q into v cross b, इसका मतलब, जो force है, बेटा, वो velocity के perpendicular है, ऐसा कहां देखा था, हमने, circular motion में देखा था, force क्या होती थी, velocity के perpendicular होती थी, force along the center, और velocity, tangential होती थी, force center की तरफ है, force velocity के perpendicular है, आप कह सकते हो, बेटा, force जो है, वो आपका displacement के भी perpendicular है, force displacement के perpendicular है, तो, बेटा, work done, 0 हो आगा, बोले सही है, भाई, जिस तरफ velocity होगी, उसी तरफ तो displacement होगा, जो velocity के direction होगा, बेटा, बेटा, अब बेटा, अगर work done, 0 है, क्या work done, equal होता है, change in kinetic energy के, येस, आपने पढ़ा है, work energy क्योरा है, work done, 0 है, बेटा, यानि, delta के, 0 है, यानि, kinetic energy initial, kinetic energy final के बराबर है, यानि, half m v initial का square is equals to half m v final का square, यानि, v initial का square is equals to v final का square, यानि, v initial का magnitude है, वही v final का magnitude है, बेटा, force लगने से, direction तो change होगा ही, होगा, but magnitude of velocity चेंज नहीं होगा, circular motion याद करो, न, सब clear हो जाएगा, circular motion, force लगती है, uniform circular motion, अगर आप UCM याद करो, uniform circular motion, force लगती है, yes or no, yes, क्या, speed change होती थी, uniform circular motion में, नई, centripetal force क्या change करती थी, direction of velocity, तो पेटा, आप याद रखेंगे, कि यह जो आपकी magnetic force होती है, can change only direction of velocity, magnetic force can change only direction of velocity, clear हुई बाएगा, आपको याद थी, UCM, uniform circular motion, velocity, यू, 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 direction तो चेंज कर रही थी, बट velocity का magnitude, यादि, speed change नहीं होती, uniform circular motion में, force लग रही होती है, जबकि, centripetal force, क्योंकि force velocity के perpendicular, बेटा, जहां कहीं भी force of velocity perpendicular हो, वहाँ, सिर्फ direction of velocity change होता है, magnitude change नहीं होता है, चाहिए, वो circular motion देख लो, चाहिए, यहां, यह जो magnetic force है न, बेटा, इसकी ये वड़ी खास बात है, कि हमेशा velocity के perpendicular, magnetic force सिर्फ direction change करता है, magnetic force change, only direction of velocity, magnitude change नहीं करता, याद रखेंगे, magnetic force can change, only direction of velocity, it cannot change speed, क्यों नहीं चेंज कर सकता, because force is perpendicular to velocity, force is perpendicular to displacement, work done is zero, that means change in kinetic energy is zero, that means initial kinetic energy is equals to final, that means magnitude of velocity is same, यानि speed क्या रहेगी बेटा, same रहेगी, direction of velocity बदल जाएगा, but speed will remain same, सवाल करते हैं आईए, 2003, a charge particle moves through a magnetic field in direction perpendicular to it, then the speed of charge particle remains unchanged, direction of the particle remains unchanged, acceleration remains unchanged, velocity remains unchanged, थोड़ा से उचना पड़ेगा, a charge particle moves through a magnetic field in direction perpendicular to it, तो बेटा, magnetic field माल लो आपकी, ऐसे हैं, देखना पड़ेगा, क्या पता velocity remains unchanged हो, magnetic field ऐसे है, and a charge particle moves through a magnetic field in direction perpendicular to it, charge particle माल लो यू चल रहा है, in a direction perpendicular to it, magnetic field इधर, thumb इधर, force अंदर लगेगी, तो charge particle अंदर को भागेगा, यानि इसकी direction तो change ही होगा, समझो ना, magnetic field इधर, thumb उपर की दरफ, magnetic field, right hand, palm rule, ठीक है, fingers in the direction of magnetic field, thumb in the direction of motion of positive charge, force अंदर, तो बेटा, गर force अंदर लगेगी, तो particle अंदर भागेगा, यानि direction तो change होगा, direction change हुआ मतलब बेटा, vector V तो change होगा, तो ये last option तो cancel, velocity remains unchanged, acceleration remains unchanged, acceleration के बारे में तो क्या ही बोला जाए, speed of the particle remains unchanged, ये तो true होगा ही ना, ये तो correct ही होगा, single correct की बात करेंगा हम लोग, acceleration remains unchanged, acceleration का direction change होगा, जरा सोचो circular motion में, यहां acceleration इधर होता था, यहां acceleration इधर होता था, यहां acceleration इधर, यहां acceleration, तो बेटा, acceleration का क्या change हो रहा है, direction, और होता भी है यह बेटा जब charge particle magnetic field के perpendicular चलता है तो circular motion ही करता है यह आगे पढ़े ही हम लोग यह actually particle क्या करेगा Q will go in circular motion यह आगे पढ़ो गया अभी कि कैसा motion होता है तो अगर charge particle magnetic field के perpendicular चलता है तो circular motion ही करता है और circular motion में acceleration का direction change होता है इसलिए बेटा यह भी गलत हो गया acceleration remains unchanged magnitude same रहेगा direction change होगा चोटी चोटी बाते हैं direction of the particle remains unchanged यह तो बखवास है direction तो change होगा यह देखो circle में घूमेगा Q will go in circular motion तो पहला सही है speed remains unchanged 2008 a particle of mass m charge q and kinetic energy t mass m charge q and kinetic energy t enters a transverse uniform magnetic field of induction b after 3 seconds the kinetic energy of the particle will be बताएं बच्चों 3 second के बाद kinetic energy of particle क्या होगी बेटा t ही रहेगी kinetic energy में कोई change नहीं आएगा क्योंकि speed change नहीं होगी clear है हमने पढ़ा ना work done क्या होता है zero होता है so kinetic energy initial clear so it will remain t clear it will remain t चलो आगे बढ़ते हैं clear ले सभी को a a a a a a next lawrence force अब इता lawrence force क्या है एक charge particle जब electric और magnetic field में हो तो इस पे लगने वाली जो net force होती है वो कितनी होगी बेटा एक तो electrical force होगी एक magnetic force होगी इस net force को बेटा हम लोग बोलते हैं lawrence force ठीक है इसको lawrence force बेटा कितनी हो जाएगी lawrence force electrical force कितनी होती है q into e vector और magnetic q into v cross d यह होगी जब electric field भी हो magnetic field भी हो तो कौन कौन सी force लगेगी एक electric force q into e vector एक magnetic force और यह total force को हम लोग बोलते हैं lawrence force clear है q e vector plus q into v cross b जब किसमें हो electric और magnetic field दोनों की combination में हो q e plus q into v cross b the combination of electric magnetic forces is known as lawrence force क्या करूँ इसको metal लिया जाए okay and this net force is lawrence force चलो आगे बढ़ते हैं पेटा magnetic field बोध exist then force on it is q e vector plus q into v cross b clear है clear बी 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 सभी का आ घया बी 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 Next, Motion of a Charged Particle in Magnetic Field आगे हम लोग आपे कि Charged Particle कैसा motion करेगा जैसा मैंने भी बताया कि Magnetic Field के अगर perpendicular चल रहा है तो Circular Motion तो वही सब चीजे हम discuss करेंगे Case 1, When the initial velocity is parallel और anti-parallel to Magnetic Field यह दोनों case, अगर initial velocity parallel है, तो बेटा, force कित्ती लग जाएगी, Q, V, B, sin, 0, sin 0 is 0, तो बेटा, force कित्ती हो जाएगी, 0, कोई force नहीं लगेगी, तो particle जिस velocity चला है, उसी velocity चलता रह जाएगा, तो कैसा motion करेगा, बेटा? जैसे चल रहा है, वैसी चलता रह जाएगा, तो particle का motion क्या होगा, बेटा? Straight line motion हो जाएगा, जिस velocity चल रहा है, उसी velocity चला गया, दूसरे वाले में भी, बेटा, force 0 आ जाएगी, anti-parallel में भी, यहाँ भी कैसा motion होगा, बेटा? Straight line motion, जैसे चल रहा है, वैसे ही चलता रह जाएगा, दोनों केस में, अगर parallel है या anti-parallel, तो जैसा चल रहा है, वैसा चलता रह जाएगा, कोई force ही नहीं लगी, Newton's first law, every particle tries to remain state of rest or of uniform motion, until illness and external force is applied, external force लगी नहीं, तो अपने uniform motion में चलता रहएगा, Case 2, when the initial velocity is perpendicular, theta is 90 degree to magnetic field, अगर बेटा, पार्टिकल की initial velocity, magnetic field से perpendicular है, तो पार्टिकल सरकल में घूमता है, देखें, यह, यह है पार्टिकल, charge q, velocity v से चला, magnetic field अंदर, और force देखें, पार्टिकल की velocity कैसी है? 90 degree, theta कितना है, 90 degree है, पर्पेंडिकुल, initial velocity is perpendicular, तो यह बेटा, पर्पेंडिकुल, magnetic field कीदर है, अंदर, motion of charge पार्टिकल इधर, force कीदर लगी, उपर, तो यहाँ पे बेटा, force कीदर आई, towards the center, तो बेटा, अगर यह circular motion में है, तो इसको centripetal force चाहिए होगी, right? अगर यह circular motion में है, तो इसको क्या चाहिए होगा, centripetal force चाहिए होगा, है ना? बेटा, centripetal force कहां से मिलेगी इसको इस बार? magnetic force है, है मैं? ऐसी force, जो velocity के हमेशा perpendicular हो, centripetal force, वही कौन बन गया? magnetic force इस ताइम बन रही, centripetal, है? यह देखो, यह magnetic field, यह motion particle, force है, तो force कैसी है, velocity के perpendicular, यही तो centripetal force होती है, है ना? so, f centripetal बेटा, कितना होना चाहिए? mv square बटे r, f magnetic बेटा, कितना होगा? qvb sin 90, क्योंकि velocity के साथ force का angle 90 degree है, अच्छा बेटा, यहां से देखो, एक v से v cancel, mv बटे r is equals to q into b, sin 90 की value 1, v से v cancel, बेटा, यहां से r निकालेंगे, r is equals to mv by qb, और बेटा, इसको आप रट लोगे, इसको आप याद करेंगे, r is equals to mv by qb, r is equals to mv by qb, जो इसका radius होगा, वो कितना होगा? mv by qb, उपर momentum है, mv और नीचे qb, अगर एक charge particle, magnetic field के perpendicular चल रहा, तो वो circular motion करेगा पहली बात, charge particle, magnetic field के perpendicular, तो circular motion करेगा, और उस circular motion का radius कितना होगा? mv by qb, ठीक है? कितना radius होगा? r is equals to, sorry, r is equals, r is equals to mv by qb, बेटा, इसके इंदर ना, v की जगे, v perpendicular लिखेंगे, क्योंकि velocity कैसी है? perpendicular to magnetic field, इसलिए v perpendicular लिख दिया मैंने, v perpendicular क्यों लिखा बेटा? क्यों लिखा? क्योंकि velocity is perpendicular to magnetic field, r mv perpendicular by qb, r mv perpendicular by qb, इसके बाद बेटा, एक चीज़ और पूछी जाती है, time period, कितने time में एक चक्कर complete करेगा? t is equals to 2 pi r बटे v, ऐसे निकाला जा सकता है, एक चकर, यानि कितना distance, 2 pi r, किस speed से? velocity v, तो time क्या होगा बेटा, distance upon speed, एक चकर मतलब कितना distance, 2 pi r, speed किती v, r की value चिपका देंगे, बेटा, 2 pi r की जगे, m v by qb, यहाँ पे v, v से v cancel, t is equals to 2 pi m by qb, बड़ी खास बात है बेटा, कि time period, velocity पे depend नहीं करता है, चाहे आप तेज फेको, चाहे आप धी में, मालो यहाँ एक magnetic field है, तुमारी तरफ से मेरी तरफ आती हुई, अंदर जाती हुई, एक magnetic field है, जो smart board के plane के अंदर जा रही, यू, एक magnetic field, यू, आपकी तरफ से यहाँ, मैंने एक charge particle को यू फेका, perpendicular to magnetic field, magnetic field यू है, charge particle, इसकी कितनी भी velocity मैं दे दूँ, इसका time period, velocity भी डिपन नहीं करता, 2 pi m by qb, यानि जैसे ही charge बन चुका है, charge का mass defined हो जाता है, charge का charge defined हो गया, magnetic field fixed है, तो इसका time period fix हो चुका है, आपके फेकने की speed से इसका time period change नहीं होका, radius change होगा, radius velocity भी डिपन करता है, जितनी जादा velocity उतना बड़ा radius होगा, t is 2 pi m by qb, बेटा एक चीज़ और पूछने हैं इसमें, frequency, वो तब आप बताई लोगे, frequency क्या हो जाएगी बेटा, 1 by time period, t की value याद रखना बेटा, ये और ये याद रखना, दो चीज़ याद रखना, एक radius कितना है, m v perpendicular by qb, एक time period का expression याद रखना, 2 pi m by qb, ये दोनों याद रखें, यहाँ पर v perpendicular लिखा है मैंने, क्योंकि वो velocity लेते हैं, जो magnetic field के perpendicular, t is 2 pi m by qb, सवाल बेटा, 2009 में भी आया, 2007 में भी आया, क्या सवाल है, under the influence of a uniform magnetic field, a charged particle moves with constant speed v in a circle of radius r, the time period of rotation of the particle depends on r and not on v, is independent of both v and r, depends on, बताया है, the time period, सवाल किस पर पूछा है, time period पर पूछा है, time period का expression क्या है, t is equals to 2 pi m, नहीं ये r पर depend कर रहा, नहीं ये v पर depend कर रहा, a क्या बता रहा है हो, is independent of both v and r, b, नहीं v पर depend कर रहा है, नहीं ये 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 क्या बताया है, depends on r and not on v, कहां r पर depend कर रहा है, नहीं r पर depend कर रहा है, नहीं v पर, formula 2 pi m by qb, clear, नहीं r पर, नहीं v पर, next बीटा, 2016, solar क्या है an electron is moving in a circular path under the influence of a transverse transverse magnetic field मतलब perpendicular magnetic field of 3.5 in 7 in 10 वा if the value of e by m is इतना the frequency of revolution of the electron बेटा क्या मांगा है हम से frequency मांगा है बेटा frequency क्या होगी 1 by time period हो जाएगी time period कितना है बेटा 2 pi m by qb तो बेटा यह उपर चला गया qb upon 2 pi m frequency is 1 by time time is 2 pi m by qb qb उपर चला गया अब देखो क्या दिया है if the value of e by m e मतलब charge on electron m मतलब mass तो एक काम करते हैं f is equals to q की जगे e और इस m को इसके नीचे लख लेते हैं e by m into b बटे 2 pi लिख सकते हैं ऐसे q की जगे charge e नीचे m रख लिया into b बटे 2 pi अब बेटा e by m की value दे रखी है मुझे e by m की value कितनी है 1.76 into 10 to the power 11 into बेटा b की value कितनी दे रखी है 3.57 into 10 to the power minus 2 upon 2 pi 2 into 3.142 अब बेटा देखो इसमें खतरनात calculation है जड़ा answer देखो क्या एक दूसरे के पास है 6.28 इससे 10 गुना ज्यादा answer 62.8 इससे काफी आगे 100 और ये तो इनसे काफी दूर है गेगा हर्ड बेटा मेगा होता है 10 की power 6 मेगा होता है 10 की power 6 और गेगा होता है 10 की power 9 ठीक है तो हम थोड़ा बहुत approximation कर सकते हैं ज़्यादा नहीं थोड़ा बहुत करते हैं चलो एक काम करते हैं इसको 1.76 तो 1.75 कर लिया 10 की power 11 इसको 3.50 कर लेते हैं 10 की power minus 2 upon 2 into इसको 3.0 कर लेते हैं approximation किया मैंने यहाँ से decimal हटा और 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 यहाँ से हटा लेते हैं यहाँ एक 0 लगा लेते हैं ठीक है यहाँ से decimal हटा और नीचे 2.0 लगा लिए यह भी ठीक है यह 0 यह 0 गैंसल ठीक है और और कितना हो रहा है 25 से काट दू क्या 25 5 जा 126 जा 7 जा 25 1 जा 25 50 25 जा 50 120 अच्छा और किसे काट दू 5 से काट दू 5 7 जा 35 5 2 जा 10 25 5 4 जा 20 जेको 7 7 जा 49 और 2 4 जा 8 2 2 जा 4 बेटा यह करीब करीब 1 हो जाएगा इंटू 10 की पावर 11 माइनस 2 10 की पावर 9 यह करीब करीब 1 हो गया 10 की पावर 9 हर्ड्स मतलब बेटा 1 गेगा हर्ड्स ग्लीर? ग्लीर? चलो, next R in terms of linear momentum, kinetic energy and accelerity voltage चलो बिटा, इस्टार्ट करते है, r की value किती है, mv by qb, और rather you can say mv perpendicular by qb, right, r is mv perpendicular by qb, क्या बोला है, in terms of kinetic energy, in terms of linear momentum, बिटा, mv क्या हो गया, linear momentum हो गया, तो आप बोल सकते हो, r is equals to p by qb, फिर क्या है, in terms of kinetic energy, बिटा, आपको पता है, कि आप momentum और kinetic energy को ऐसे relate करते हो, p is equals to under root 2m kinetic energy, ये पता है क्या, सभी को पता होगा ये बात, नहीं पता है, तो आज पता कर लो, momentum और kinetic energy में relation होता है, p is equals to root 2mk, तो बिटा, यहाँ पर आप, r is equals to p की जगे, under root 2mk by qb, ये भी expression लगा सकते हो, 2mk, बटे, बी, चौथा क्या बेटा, accelerating voltage, तो बेटा, अगर आप एक charge q को, इस voltage में accelerate करोगे, तो बेटा, work done कितना होता है, q into delta v होता है, delta v कितना हो गया, v minus 0 v हो गया, so work done qv हो गया, बेटा, जो work done है, वही gain in kinetic energy होता है, तो बेटा, kinetic energy के expression में आप qv भी रख सकते हो, clear, तो उसके बाद जो expression बनेगा, that you can, see, पर याद नहीं करना है, मेरे कहाल से आपको सिर्फ और सिर्फ ये याद करना था, r is equals to mv by qv, बाकी सब वहाँ आप तुरिंद खटा-खट बनाओगे, सर्थ time लगए, कुछ time नहीं लगेगा, तुरिंद बनेगा, mv by qv याद है हमें, mv by qv, mv को क्या बोल सकते है, momentum p, p क्या होता है, root 2 mk, mv को क्या बोल सकते है, momentum p, p को क्या लिख सकते है, root 2 mk, और kinetic energy क्या होती है, qv, तो खतम आपको पूरा का पूरा याद रहा, clear है, clear है, अगर मैं इस बात को summarize करूँ, तो आपको बस ये याद रखना है, कि r क्या होता है, mv perpendicular by qv, अब बिटा, mv क्या बने जाएगा, आपका, momentum, और momentum को क्या रख सकते है, root 2 mk रख सकते है, तो उपर चाहे mv लिखूँ, चाहे p लिखूँ, चाहे root 2 mk, और अगर accelerating voltage दिया है, तो kinetic energy is equals to qv, बस खतम, इतनी बात याद रखने, r is mv by qv, mv को momentum लिख सकते है, momentum is root 2 mk, and kinetic energy is q in 2v, आओ सवाल करते हैं, 2019, चलो, last to last year का सवाल, क्यां है, तो चसस कğa ale रख सकते हैं, वगर भी का सवाल कर मद लेव हैं, क्या है, और ये, खतम खाएने, ऊतमोड झाला कर दो जेजर हैं, तो और ले, तो है, आख सकते हैं, तो चısर बादेद कर दो रादे सकते हैं, झालो!! अब सही है चलो क्या है 2019 आइनाइजड हाइड्रोजेन आटम्स एंड अल्फा पार्टिकल्स तो हमारे पास एक हाइड्रोजेन आटम्स है आइनाइजड तो ह प्लस ले लिया हमने अल्फा पार्टिकल्स अल्फा क्या होता है बेटा ही प्लस प्लस and with same momenta, बेटा, momentum same है enter perpendicular to a constant magnetic field बेटा, अगर perpendicular घुसोगे, तो क्या होगा, circle में ही घुमोगे the ratio of their radii of the path, तो बेटा, ratio of radii पूछा है बेटा, radius क्या होता है, अभी हम लोग formula देख चुके है r क्या होता है, mv perpendicular by qb बेटा, mv को क्या बोल सकते है, momentum upon qb बोल सकते है, अब बेटा, दोनों का momentum क्या बोला है same है, तो p तो same हो गया to a constant magnetic field, b भी same हो गया यानि radius क्या होगा, inversely proportional to charge होगा mv by qb में, mv को momentum बोला हो, बोला है, same momentum तो radius inversely proportional to charge rh upon r alpha हम से पूछा है, rh upon r alpha क्या हो जाएगा q of alpha upon q of h, right rh by r alpha, q of alpha upon q of h बेटा, alpha particle पे charge होता है 2e और ionized hydrogen पे charge है e 2 is to 1 बोलो आया, c, 2 is to 1 clear चलो, आगे बढ़ते हैं next retest 2015 चलो देखते हैं, अब proton and an alpha particle बेटा, proton सेम चीज है, जिसके भी बात हुई है, h plus proton ही तो होता है h plus का मतलब क्या hydrogen का electron चला गया, तो proton खेरस में neutron भी हो गया neutron होता नहीं hydrogen में, sorry sorry, यहां तो proton की बात करें h plus का मतलब proton है, तो basic सी बात है तो proton दिया है बेटा, तो proton is h plus, alpha particle बेटा, alpha is he plus plus both enter a region of uniform magnetic field moving at right angle to the field, इससे क्या पता चला? कि यह चक्कर चक्कर ही चलेगा इनका, moving at right angle to the field, अब बेटा अगर आप field के perpendicular घुजोगे, तो गोल-गोल ही घुमोगे, right angle to the field, if the radius of circular orbit for both particle is equal, क्या बोल रहा है, radius of circular orbit for both particles is equal and the kinetic energy acquired by proton is 1 mega electron volt, इसकी kinetic energy बता रहा है, 1 mega electron volt the kinetic energy acquired by alpha particle will be, यानि इस बार सवाल यह kinetic energy के राउंड कर रहा है the energy, तो बेटा energy वाला formula रख लेंगे, r is equals to mv perpendicular by qb, mv को बोलते हैं momentum और momentum को हम लिख सकते है, root 2mk by qb, खेल खतम अच्छों, है न, तो बेटा इधर proton का under root 2mk by qb, इधर भी under root 2mk by qb, बेटा magnetic field तो same है, cancel कर दिया, 2, 2 भी cancel कर दिया, दोनों तरफ square कर दो, so mk upon q square, इधर से भी mk upon q square, इधर बेटा proton का लिखते है, mass of proton कितना होता है, proton का mass m होता है, और alpha particle का mass 4m होता है, proton पे charge बेटा प्लस e, alpha particle पे plus 2e, alpha particle पे कितना mass होता है, 4m, proton का m, alpha particle 4mU है न, तो इधर बेटा हम लोग proton की बात करें, तो इधर m ले लिया, kinetic energy पता है, 1 है, और नीचे q square, qb कितना है इसका, e का square, इधर बेटा mass 4m, kinetic energy पता नहीं, q कितना है, 2e, 2e का square, 4e square, e square, e square cancel, m से m cancel, 4 से 4 cancel, इसकी kinetic energy भी 1, यानी same, 1 mega electron volt, क्या यहीं आ रही है? same आ रही है, सभी की a आया, okay, 1 mega electron volt, सभी क्या आई? कि मुझसे कुछ गलती तो नहीं हो गई, a, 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 सब का आ रहा, ठीक है, बहुत बढ़ी है, यार, भूल दे चुके है, कोई मिश्टे कोजा है, तो माफ कर देना, ठीक है, square किया, मैंने क्या था, सही होगा, clear है? अरे, हाँ ना बोल भाई, clear है, सब का ये आया है? चलो, yes, next, 33, 2012, क्या है, a proton carrying 1 mega electron volt kinetic energy is moving in circular path of radius r in uniform magnetic field, what should be the energy of an alpha particle to describe a circle of same radius in the same field? बेटा, same सवाल है मेरे ख्याल से, एक proton की बात की है, जिसकी energy 1 mega electron volt है, is moving in a circular path of radius r in a uniform magnetic field, what should be the energy of an alpha particle to describe a circle of same radius, हमसे kinetic energy पूछी है, बेटा, same सवाल है, ये तो एकदम, दोनों का radius same है, और kinetic energy पूछी है, तो ये answer आजाएगा, clear? सेम एकदम, एकदम सेम है, लेंगवज बदल दी थोड़ी सी, 2015 में भी आया, 2012 में भी थोड़ी सी लेंगवज चेंज कर दी, है ना, वैलूस एकदम सेम ली है, B, next, 2007, क्या है? In a mass spectrometer used for measuring the masses of ions, the ions are initially accelerated by an electric potential V, and then made to describe semicircular path of radius R using a magnetic field B. If V and V are kept constant, the ratio of charge on ion to the mass of the ion, क्या मांगा है बेटा है, रेटा हम से? Ratio of charge on the ion to the mass of the ion, यानी Q by M मांगा है, charge on the ion to mass of the ion, Q by M, ratio of charge on the ion, अच्छा. क्या है? In a mass spectrometer used for measuring the masses of the ion, the ions are initially accelerated by an electric potential V, तो बेटा, एक चार्ज Q को accelerate किया गया है, using an electric potential V, तो बेटा, इससे क्या होगा? इससे ये kinetic energy gain करेगा, right? कित्ती kinetic energy gain करेगा? Q into V, फिर क्या है? And then made to describe semicircular paths of radius R using a magnetic field B, तो बेटा, radius कितना होगा? M, V perpendicular by QB, M, V की जगे momentum by QB, momentum की जगे root 2 M, K by QB, ये खेल सही है, R is equals to root 2 M, K by QB, और बेटा, K की जगे क्या लिख सकते हैं? Q, V, है ना? Initially accelerated by an electric potential V, जब accelerate किया, तो kinetic energy Q, V, तो बेटा, ये आपे Q, V डाल दो, बड़े हां से एक Q से Q cancel हो गया, हमें क्या चाहिए ratio of Q by M, तो Q by M को इधर ले जाते हैं, Q by M, Q को इधर ले गया, M नीचे, ये क्या हो गया? 2M V upon R square B square, मिल गया, Q by M, 2M V upon R square B square, V proportional to, 1 बटे R square, option A, clear? 1 बटे R square, clear है? A, next, case 3, अब देखो, काफी देर बाद case 3 आया, case 1 क्या था, जब charge particle, magnetic field के direction में चले, या उसके opposite चले, दोनों cases में force किती थी, 0, कैसे चलेगा? स्टेट लाइन, case 2 क्या था, charge particle, magnetic field के perpendicular चले, तीन case है हमारे पास, पहला case क्या था, charge particle, magnetic field के direction में या opposite, force 0, straight line, दूसरा, charge particle, magnetic field के perpendicular, तब circular, तीसरा बेटा, किसी और angle पे, है ना? when the initial velocity is at some angle theta to the magnetic field, अब जब ये किसी angle पे हो, एक मिनिट रुकी मैं पाई लेके आता हूँ, आप सोची ज़रे इस पे क्या हो सकता है? झाल, पाँ झाल, जब वेके पाई जब ये क्या है, हम आप सकता है? झाल झाल हाँ अब देखो इस velocity के दो component कर सकते हैं अपन यह velocity magnetic field से theta angle पे है तो इसके दो component होंगे एक magnetic field के direction में एक magnetic field के direction में V cos theta इस velocity की वज़े से तो कोई force नहीं लगेगी इस velocity की वज़े से सीधा चलेगा और एक V sin theta यह कैसी velocity हो गई? पर्पेंडिकुलर टू magnetic field तो V sin theta जो है वो क्या है? magnetic field देखो यहाँ पे क्या है? हमें यह पता है जब magnetic field के direction में चलता है charge तो सीधा सीधा चला जाता है और जब पर्पेंडिकुलर चलता है तो circle में यहाँ दोनों तरह की velocity है theta angle के तो V cos theta is along the magnetic field and V sin theta is perpendicular to magnetic field है ना V sin theta कैसी है बेटा V perpendicular to magnetic field and V cos theta कैसा है बेटा V parallel to magnetic field तो बेटा V sin theta की वज़े से क्या होगा? जो पर्पेंडिकुलर है वो क्या कराएगा बेटा? जो पर्पेंडिकुलर है वो क्या कराएगा? circular motion और जो पैरलल है वो क्या कराएगा बेटा? straight line motion तो दोनों का combination होगा बेटा? circular भी होगा और straight line भी होगा है ना? यह V sin theta देखो perpendicular है इसकी वज़े से circle और V cos इसकी वज़े circle V sin theta क्या है? magnetic field के perpendicular तो यह circle में घुमाएगा यूँ ऐसे और V cos theta इसको आगे बढ़ाएगा तो बेटा दोनों के combination से कैसी path बढ़ेगी? बनेगी helical path clear? कैसी path बनेगी? helical path एक बच्चा कहा रहा है सर आप रहने दो बेटा तुम रहने दो हम थोड़ी ना रहने दे सकते हैं हमने जीवन में give up करना थोड़ी ना सीखा है आप रहने दो अगर आपने give up करना सीखा है clear? in previous question there is no M on right side कहें नहीं ये नहीं है क्या M? अरे पता नहीं जी कान सान सा करता है बटा M है तो there is no M on the right side अच्छा वहाँ पर कह रहा है हो yeah हाँ ये हटा दो ना इससे फरक कहां पढ़ड़ा answer पर भावनाओं को समझो feelings को समझो no M on the right side मैं अपने लिगाना गा लेता हूँ है ना sorry पता नहीं जी कान सान सा करता है चलो भईया मेहनत का नसा है तो helical path में चलेगा बटा circle में भी घूमेगा आगे भी बढ़ता जाएगा है ना इस तरह से you circle में घूमा और इसकी वैसे आगे है ना वी साइंस्टी रएक वैसे circle में और वी कॉस्ट रिक वेसे आगे बेटा रेडियस कितना होगा अब यहाँ पर काम आएगा m v perpendicular by qb बेटा v perpendicular कितना है v sin theta तो रेडियस कितना हो गया m v sin theta by qb याद रहना अगर magnetic field से किसी angle पर velocity दे तो पूरी velocity यूज नहीं करना कौन सी velocity यूज करना v perpendicular लिखा रहा हूँ exam में सवाल आ गया कि magnetic field यूँ है और कोई particle velocity v से चलना है at an angle of 30 degree अब बोला radius बताओ आप याद करके गए हो m v by qb गलत हो जाएगा m v perpendicular v perpendicular क्या होगा यहाँ पर v sin theta यानि v by 2 रखना होगा आप answer गलत कराओगे जो radius आएगा वो r by 2 आएगा m v sin 30 है ना तो बेटा radius के लिए हमेशा यह चीज़ ध्यान रखेंगे कौन सा v v perpendicular है m v sin theta by qb बेटा time period में तो कोई tension ही नहीं है time period तो same है वो तो velocity और radius पर डिपेंड ही नहीं करता 2 pi m by qb time period is independent of velocity and radius so it will be same t is equals to 2 pi m by qb time period will come out to be same radius में थोड़ा change है और change कुछ नहीं v perpendicular यूज करना है m v sin theta by qb और time period 2 pi m by qb इसके ओपर कोई फरक नहीं पड़ा next देखो circular path due to v perpendicular यह दिखा रहा है कैसे कैसे हुआ तो v perpendicular की वेज़ से circular path चल लगी है ना दोनों समझाया है horizontal distance covered है इसको रहनी दो space का तो कोई use नहीं इसको हम लोग हटा देंगे ठीक है आगे बढ़ते है circular path यह तो हो गए ना circular path किसकी वज़े से है v sin theta की वज़े से next क्या है horizontal distance covered in one time period है ना बीटा अब बात करें हम लोग चार्ज की तो velocity u v थी यह magnetic field यह angle theta तो इधर velocity का component v sin theta और इधर component v cos theta v sin theta के वज़े सर्कुलर motion और v cos theta के वज़े आगे चलेगा पूछ राए horizontal distance covered in one time period तो बीटा horizontal distance की बात करें velocity कितनी है बेटा in the x direction v cos theta है और one time period मतलब capital T तो बेटा distance covered कितना हो जाएगा x is equals to u x into t खतम बेटा तो distance covered कितना हो गया x is equals to v cos theta into time कितना है capital T इसी को बेटा हम लोग pitch बोलते हैं क्या बोलते हैं pitch horizontal distance covered in one time period यानि जित्ती देर में आप एक चक्कर घुमे उत्ती देर में आप कितना आगे बढ़ गया इसी को pitch बोलते हैं या आपने screw gauge में देखा होगा pitch of a screw gauge कि जितनी देर में एक चक्कर घुमे उत्ती देर में screw कितना आगे बढ़ा तो इसको pitch बोलते हैं बेटा है न जैसे ये particle कुछ यूँ चलेगा तो this is known as pitch कि जितनी देर में आप एक चक्कर चले उत्ती देर में आप कितना आगे बढ़े तो बेटा किस direction में? x direction में velocity कितनी? v cos theta कितने time में? जितने time में एक चक्कर घुमे जितने time में एक चक्कर घुमे उत्ती देर में कितना आगे बढ़े एक चकर घुमने में कितना time लगता है? Capital T horizontal distance ux into t x is equals to v cos theta into time screw gauge नहीं आता किसको तुम्हें नहीं आता कि exam में नहीं आता exam में तो आता है मैं पढ़ाऊंगा screw gauge भी ठेक है? units and dimensions next path of a charged particle in both electric and magnetic field अभी आपने magnetic field में path देखी जब theta 0 तो straight line theta 180 तो straight line theta 90 तो circle theta कुछ और value ले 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 तो तो v sin theta से circle और v cos theta से straight line अब क्या बोल रहे हैं? path of a charged particle in both अब दोनों आ गए in both electric and magnetic field है ना इसका application है cyclotron जिसमें electric field भी होती है magnetic field भी होती है और charge particle को accelerate करते हैं इसी का application है motion of a charge particle in both electric and magnetic field तो इसी को पढ़ते हैं बेटा थोड़ा सा बहुत असान है concept पढ़ेंगे case 1 e and b are parallel e and b parallel है और साथी साथ velocity भी parallel है v is parallel to e is parallel to b इसमें बहुत case बन सकते हैं बहुत case बन सकते हैं b ऐसे हो charge particle e की तरफ जब बहुत case बन सकते हैं तो हम लोग सारे case नहीं लेते हैं हम लोग सिर्फ और सिर्फ important cases analyze करेंगे लोग से सोच रहे हो दो field है एक charge particle है दो field के किते degree of freedom हो सकते हैं कितने अलग-अलग direction में हो सकती हैं तो 3 into 3 9 combination यह और charge particle भी 3 बहुत combination बन सकते हैं हम लोग सारे combination नहीं हम लोग सिर्फ important cases लेंगे तो v parallel to e parallel to b लिया चलो इस charge particle की बात करते हैं इसके उपर क्या कोई electric force लगेगी yes, बिलकुल लगेगी q into e इसके उपर लगेगी yes, क्या इसके उपर कोई magnetic force लगेगी नहीं, magnetic force zero हो जाएगी, reason क्या है velocity is parallel to magnetic field जब velocity magnetic field के पैरलल हो तब कोई magnetic force नहीं लगती हाँ, एक electric force लगेगी और उसका direction क्या होगा बिटा, यहीं होगा positive charge पर force किदर लगती है in the direction of field तो इसका एक acceleration होगा acceleration होगा, कितना और इस acceleration के साथ यह कैसे चलेगा बिटा straight line में, simple इसके आदाब motion और analyze कर सकते हैं इसमें बहुत से question बन सकते हैं इसमें आप से question पूछ लिया, इसकी velocity बताईए after time t velocity after time t initial कितनी है, V naught acceleration कितना है, यह रहा इसका acceleration इस तरह इसमें बहुत कुछ बन सकता है, जैसे पूछ लिया velocity after time t तो बेटा, V is equals to U plus A t, खतम V is equals to V naught plus acceleration QE by M into t या आप से distance covered in time t यह सब आप कर सकते हो, s is equals to ut plus half a t square, कर सकते हैं आप यह सब आप, क्या मिल ला है बेटा, overall कहानी क्या है, कैसे चला यह straight line में, कुछ acceleration के साथ पर किस में चला, straight line में clear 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 कैसे चला, straight line में, clear है सभी को V is equals to u plus a t, s is equals to ut plus half a t square सवाल आ गया बेटा, 2011 क्या है a uniform electric field and a uniform magnetic field are acting along the same direction in a region एक uniform electric field है और एक uniform magnetic field है are acting along the same direction in a certain region if an electron is projected in the region such that its velocity is pointed along the direction of fields क्या चीज़ प्रोजेक्टेटे है पेता, ध्यान से देखो क्या चीज़ है if an electron, electron है, is projected in the region such that its velocity is pointed along the directions of fields तो एक electron को project किया ऐसे an electron is projected in the region such that its velocity is pointed along the direction of field then the electron will turn towards right direction of the motion बिल्कुल नहीं बेटा speed will decrease, speed will increase, will turn towards left यह तब तो कुछ होगा ही नहीं बेटा, इसके उपर magnetic force कित्ती होगी 0 और electric force कित्ती होगी Q into E देखो, B भी जो लोग बोलना अभी समझ में आएगा कहां गलती है, B नहीं है बेटा, sorry C नहीं है B होगा, B सरी है बेटा, इसके उपर force किद्र लगेगी electric force पीछे ही direction negative charge पे electric force पीछे लगेगी ना force तो इधर लगेगी ना velocity इधर है force इधर तो बेटा क्या होगा, इसकी speed decrease करेगी straight line में तो चलेगा but speed will decrease, not increase okay, electron पे force किद्र लगती है, opposite to electric field, yes, so speed will decrease, चलो next, आगे बढ़े, clear, speed will decrease next, case 2 E and B are perpendicular बड़ा important case है, यहां सिर्फ velocity selector भी आता है, जो एक बच्चा ही पूछा था, velocity selector पता हूँ, E and B are perpendicular और इसके अंदर बेटा हम लोग क्या पढ़ेंगे हम लोग पढ़ेंगे velocity is perpendicular to electric field is perpendicular to magnetic field यानि mutually perpendicular का case हम लोग दो ही case पढ़के जा रहे है बाकी exam में कोई case आएगा तो वहीं पे दिमाग चलाना पढ़ेगा, अपने को basic कहानिया समझ में आती है कि electric force QE होती है magnetic force Q into V cross B होती है basic कहानियों को लेके ही हम लोग exam में कोई नई कहानी हो सकता हो दे दे, तो उससे हमें deal करना, वहीं पे सीखना पढ़ेगा बाकी जो most famous कहानिया है उनको हम यहाँ देख रहे है तो बेटा यह क्या है mutually perpendicular का case हो सकता हो आपको practice sheet में, एक question को यह ऐसा मिले जिसमें नया case बन रहाँ तो दिमाख लगाना है electric force QE लगती है in the direction of field on positive charge opposite to the direction of field on negative charge magnetic force Q into V cross B या QVB sin theta direction कैसे निकाल सकते हैं थपड रूल से, तो दोनों का combination लगा के खेल खेलना है, खेर वापस आते हैं यहाँ पर important है बेटा, very important case तो बेटा क्या हुआ यहाँ पर charge particle V velocity से यह गुसा इधर positive plate इधर negative, यानि यह electric field हो गई यह लिखा भी हुआ, यह नीचे की तरफ और magnetic field अंदर, ज़रा charge particle के उपर सोचते हैं कहानिया plus q यह रहा sorry यही बना लेते हैं, charge particle को plus q यह रहा चलो बेटा, इसके उपर force दोचते हैं electric field बेटा नीचे है तो नीचे की तरफ लगेगी electric force right electric field नीचे है, तो electric force नीचे magnetic field अंदर है, direction of force थपरडू magnetic field अंदर, motion of positive charge इधर, magnetic force उपर, clear है, magnetic field अंदर, motion of positive charge इधर, थपर डूल से हम लोग क्या निकालते हैं, force on a charge particle, moving in a magnetic field, fingers को point किया magnetic field की direction है thumb को point किया motion of positive charge force किदर आई, upward तो magnetic force उपर है यह कहानी बन गई बेटा अब इसके अंदर 3 cases बनेंगे पहला, जब यह force इससे ज़्यादा हो दूसरा, जब यह force इससे ज़्यादा हो और तीसरा, जब दोनों force बराबर हो तीन cases बनेंगे case 1 क्या? कि आपकी FM greater than FE हो तो बेटा, net force उपर को लगेगी charge particle सीधा जाने जा रहा है सीधा जाना चाह रहा है अगर FM FE से बड़ा है तो net force उपर को charge particle यूँ जाना चाह रहा है force उपर को लगेगी तो बेटा, charge particle कैसे जाएगा? net force अपवर्ड हो गई कुछ यूँ चला जाएगा कैसी path लिया बेटा? parabolic parabolic यूँ देखो, straight line में क्यों गया? because इसके पास कुछ velocity थी और net force किदर हो गई? अगर FM बड़ा है FE से तो net force किदर हो गई? उपर को if FM is greater than FE, net force is upward तो एक उपर की force और velocity यूँ जुरररररररर्ण ऐसे पहरा बड़ा हो लिख चला गया case 2 इसी का just opposite if FM is less than electric ये छोटा है, ये बड़ा तब net force नीचे को हो जाएगी charge particle ऐसे जाना चाहता था net force नीचे यूँ चला जाएगा ये भी कैसी path है? parabolic case 3 क्या? if fm is equal to fe अगर दोनों force बराबर हो जाए charge particle के ओपर कोई force ही नहीं लगेगी straight line में चला जाएगा clear? parampande sir कब class बंद होगी? बेटा यहाँ physics वाला है यहाँ class बंद नहीं होती welcome to PW जहाँ classes चले आखरी सांसों तक I was joking बेटा 15 मिनिट में हो जाएगा एक बच्चा पूछ रहा है difference of parabolic and hyperbolic बेटा इतना तुम को पता होता है तो तुम नीट की त्यारी थोड़ी नजज़ी की त्यारी करते equations में different होता है बेदमों की maths पढ़नी पढ़ाएगी आपको दोनों की equation में difference है पैरा बोला की equation है वो y square proportional to x होती है hyperbola की equation है वो x square upon something minus y square upon something equal to 1 की कहानी होती है वहाँ x square का y square के साथ relation है यहाँ y square का x के साथ या x square का y के साथ यहाँ दो में से एक variable का square होता है एक linear होता है hyperbola में दोनों का square होता है तो यह सब चीज़े तो बेटा भी इसके लिए तो फिर मैट्स पढ़नी पढ़ेगी केस 3 में बेटा इस straight line अब यह केस 3 बड़ा important है इस केस को हम लोग velocity selector के नाम से भी पुकारते है velocity selector के नाम से भी पुकारते है velocity selector कब बेटा जब V is perpendicular to E is perpendicular to B का केस हो जाए magnetic field यूँ है electric field यूँ है electric field यूँ है और charge particle यूँ जा रहा हो तो electric force किस पर लगेगी किदह लगेगी बेटा इस पर नीचे charge particle पर electric force नीचे F E magnetic force उपर F M अगर दोनों force बराबर हो जाए F electric होगी Q into E F magnetic होगी Q V B of velocity और magnetic field में कितना angle है 90 degree Q V B sin 90 magnetic field क्या हो Q V B sin theta velocity अदर magnetic field अंदर 90 degree दोनों जब बराबर हो जाए Q Q cancel E is equals to V into B यहां से बेटा V की value मिली है आपको तो जिन charge particle की यह velocity होगी वो charge particle straight line में निकल जाएंगे जिनकी velocity इसके सिवा कुछ होगी वो या तो उपर deflect कर जाएंगे या नीचे तो होता क्या है यहां पे एक छोटा सा hole बना लेते हैं यहां दे charge particle भेजा और यहां पे एक exit hole है तो जो charge particle की velocity यह हुई वो इसमें से गुजरेंगे straight line में आके जिसके लिए यह हुआ वो charge particle कैसे move करेगा straight line जिसकी velocity की सिवा कुछ और हुई वो जाहिर सी बात है या तो उपर पहरा बोलेक या तो नीचे पहरा बोलेक जिसकी velocity e by b हुई यहां से माल लो second charge particle अंदर आए वे तो different velocities अलग-अलग velocities के साथ अंदर आए जिसकी velocities के बराबर हुई वो सीधा चलेगा यहां से बाहर निकल गया और जिसकी velocity इससे कम या जादा या तो उपर या नीचे तो यहां से बाहर कौन आ रहे हैं कुछ particular velocity तो इसको हम लोग बोलते हैं velocity selector इसने select कर लिए कौन सी velocity वाले particle e बटे b वाले और e और b की value हम set करेंगे तो हम चाहें जिस velocity का particle select कर सकते हैं e और b तो हम set ही कर सकते हैं हमारे हाथ में electric field, magnetic field तो हम ही set करेंगे elektromagnet लगा दिया current को vertical लेंगे देख लेंगे क्या magnetic field बना दिया e को भी set कर सकते हैं हमने e और b अपने इससाब से set कर ली हमने कहा भाई इस velocity के particle चाहिए e और b set की एक velocity आ गई लगा दिया, उस velocity के particle सीधे जाएंगे बागी सब बिखर जाएंगे तो velocity selector सवाल, 1996 क्या है? अब beam of electron is moving with constant velocity in a region having electric and magnetic field of strength इतना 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 at right angles to the direction of motion of the electron, what is the velocity? बेड़ा सिंपल सहे? अब beam of electron is moving with constant velocity कैसे move कर रहा है? constant velocity constant velocity से move कर रहा है? in a region having electric and magnetic field of strength इतना इतना at right angles to the direction of motion of the electrons, मतलब आप से क्या बोला है? कि जो motion of electron है वो perpendicular है electric field के वो perpendicular है magnetic field के और कैसे move कर रहा है? आप constant velocity से बेटा, constant velocity से move का मतलब constant velocity का मतलब कि लगने वाली net force क्या है? 0 है मतलब velocity से लेट करका case होगा V कितना होगा? E बटे भी clear? next, 2007 क्या है? A beam of electron passes undeflected through mutually perpendicular electric and magnetic field if the electric field is switched off and the same magnetic field is maintained, the electrons move. बताओ, अच्छा सवाल है यह अब beam of electron passes undeflected through mutually perpendicular electric and magnetic field 2007 में देख अच्छा सवाल आ यहाँ mutually perpendicular electric and magnetic field से एक beam of electron pass किये undeflected beam of electrons इस velocity से चले? बटा, electron पे electric force उपल लगेगी ना, opposite लगेगी ना, positive charge के और magnetic force नीचे हो जाएगी क्योंकि यह negative charge है फिर क्या बोलना है? if the electric field is switched off बेटा, अगर मैं electric field को off कर दूँ तो electron क्या हो जाएगा? perpendicular velocity से magnetic field में कैसे घूमेगा? circular orbit clear है सभी को? अगर मैं electric field को यहाँ से बंद कर दूँ तो electron किस में पहुँच गया? perpendicular to magnetic field अच्छा बताओ, magnetic field को बंद कर दें तो क्या होगा? अगर magnetic field को बंद कर दें तो क्या होगा? यह भी बताओ अगर इसी question में magnetic field को बंद कर दूँ तो what if I switch off magnetic field then what will happen? electron तब कैसे चलेगा? question straight line बेटा, V velocity से देर अइंटर कर चुका है, straight line कैसे होगा? गलत answer हो गया गया, need way number तुमारे है straight line कैसे होगा? passes undeflected बेटा, यह तो ऐसे चली रहा है electric field इसको नीचे force लगाएगी? sorry, उपर force लगाएगी? parabolic होगा? क्या बात कर रहे हो साहाब? यह V velocity से आगे तो बढ़ना ही चाहेगा? electric force हमेशा उपर लगेगी? कि अपना direction चेंज करेगी हमेशा उपर? पहरा बुलेक अरारारारारारारा यह जाना चाहता है, force क्यों लग रही है? यह motion होगा, पहरा बुलेक straight line बता रहे थे यही होगा need में हलबास आगा लेक्दम, गलत कर आओगे straight line, कैसे straight line? अब अच्छा सीधा उपर चला जाएगा और सामने आले विलास्टी 0 हो जाएगी ऐसे मैं दोड़ा हूँ और मेरे उपर की तरफ फोर्स लगेगी तो मैं ऐसे जाऊंगा ना यार मैं तो सामने जाना चाहता हूँ और मुझे उपर खीचो के तो मैं यूँ चलूँगा ना पैराबोलिक ये कब का सवाल है? 2010 का क्या है? A particle having a mass of 10 की पार-2 kg carries a charge of इतना The particle is given in initial horizontal velocity इतना in the presence of electric field and magnetic field To keep the particle moving ये है सवाल या पर बाकि सब से बाकि सब useless data ये To keep the particle moving in a horizontal direction it is necessary that ये सवाल है बेटा To keep the particle moving in a horizontal direction it is necessary that सवाल ये है To keep the particle moving in horizontal direction अगर particle को horizontal direction में चलते रहने देना है तो पहला B should be perpendicular to the direction of velocity and E should be along the direction of velocity पहला तो मुझे गलत लग रहा है पहला option तो एकदम गलत लग रहा है क्या? B should be perpendicular to the direction of velocity अरे circle में घूम जाएगा and E should be along the direction of velocity तो E से सीधा चलेगा और B से चक्कर घूम जाएगा ये तो helical path है समझेगी नहीं? B should be perpendicular to the direction of velocity सबको analyze करो तभी तो मझा है यार सवाल में B कैसा है? परपेंडिकुलर B should be perpendicular direction of velocity तो B की वज़े से circular motion और E की वज़े से straight line ये तो helical है second both B and E should be along the direction of velocity ये सही है E भी इधर B भी इधर magnetic force 0 हो गई और electric force लगेगी straight line दो ये करें दिमाग चलाना सीखो magnetic force 0 electric force QE straight line और बताओ third ये सही है both B and E are mutually perpendicular perpendicular to the direction of velocity हाँ यहाँ भी possible है it is necessary that हाँ इतना तो necessary है ये इसके बाद condition भी और होनी चाहिए बढ़ हाँ ये सही है V perpendicular to E perpendicular to B इतना तो necessary है ये इसके बाद साथ में ये भी होना चाहिए V is equals to E by B तो ये भी ठीक है necessary तो है ये fourth क्या है B should be along the direction of velocity and E should be perpendicular direction of velocity ये क्या बोल रहे है कि B is direction में हो और E is के perpendicular हो नहीं ये तो गलत हो गया magnetic force 0 हो जाएगी but electric force लगेगी zoom कौन सी पाथ parabolic कोई या आना चाहिए exam में इसमें से कोई भी सवाल आ सकता है कि ये कौन सी पाथ होगी magnetic force कित्ती लगेगी 0 B should be along the direction of velocity so magnetic force 0 electric force उपर क्यों ही पहरा बोले तो second और third सही है C ये सब आएगा तभी तो यार तुमको concept आ रहा है और मैं क्या ही करोगे पता ही नहीं अभी ये ही सवाल दे दिया तो ये ही दे देता सवाल B is along the direction of velocity E should be perpendicular direction of velocity बताओ क्या पाथ होगी straight line, circular, parabolic, hyperbolic, खतल 2013 बहुत बढ़िया सवाल मस सवाल खूबसूरत सवाल है बेटा खूबसूरत आओ क्या है निकालना क्या है हमें electric and magnetic field in the room आजाओ तो जो data डिया उसको interpret करते है एक proton है पहला अला data देखते है when a proton is released from rest in a room तो ये मेरे पास एक proton है released from rest अभी ये rest पे है बेटा rest पे है बेटा तो इस पे magnetic force कित्ती होगी 0 होगी इसके कित्ती है a0 towards west अब ये a0 की acceleration कौन दे रहा होगा electric field proton को plus ही लिख लेते है when a proton is released from rest अगर पेटा rest पे है तो magnetic force तो 0 है पर it starts with an initial acceleration a0 towards west तो पेटा ये a0 कहां से मिली electric force से ही मिली होगी f electric is equals to m a0 f electric कितना होगा e into e m a0 यहां से electric field कित्ती होगी m a0 बटे e और direction क्या होगा पेटा यही direction होगा दिमाग लगाना पड़ेगा बोला है कि proton को कैसे छोड़ा rest से छोड़ा अगर rest से छोड़े हो और acceleration तब भी मिल ला है a proton is released in a room a proton is released from rest in a room it starts with an initial accident a0 towards west रेस्ट पे है तो magnetic force लगेगी नहीं पर acceleration हो रहा है क्यों हो रहा है क्योंकि इस तरफ कोई एक force होगी कौन सी force होगी electric force बेटा electric force इधर कैसा charge है positive charge तो मतलब electric field भी इधर अब बेटा force is equals to mass into acceleration force कित्ती होगी e into e तो e कितना हो गया किस direction में इधर ही यानि west the electric and magnetic field तो electric field m a 0 by e west यह रहा सही answer या यह भी हो सकता है m a 0 by e west और यह दोनों गलत हो गया m a 0 by east m a 0 by east यह तो गलत हो गया अच्छा आगे चलते हैं when it is projected towards north with speed v 0 it moves with an initial acceleration 3 a 0 towards west second case देखो जब इसको v 0 speed से north में project किया when it is projected towards north with speed v 0 it moves with an initial acceleration 3 a 0 towards west 3 a 0 towards west अब बेटा है इस acceleration में दो लोग का रोल है एक तो electric field जो अलड़ी इस तरफ a 0 दिलवा रही थी एक तो electric field present है जो a 0 दिलवा रही है एक magnetic field भी कुछ force लगवा रही होगी देखो acceleration कैसा है perpendicular to velocity यानि इस बाहर बेटा इस तरफ दो forces आ गई होगी F magnetic, F electric F electric M A 0 है हमारे पास इस ताइम दो forces आ गई होगी F magnetic plus F electric is equals to mass into acceleration F electric कितना है M A 0 F magnetic कितना हो गया बेटा ये इधर गया 2 M A 0 अब बेटा magnetic field का direction क्या होगा जो सुजरा force इधर लग रही है charge particle उपर जा रहा है force इधर लग रही है palm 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 इधर charge particle उपर जा रहा है field किदर हुई fingers किदर inverse so magnetic field हुई आपकी inverse कितनी होगी बेटा Q V 0 B Q की जगे E लख लेंगे E यहां से magnetic field 2 M A 0 upon E V 0 किदर inverse 2 M A 0 upon E V 0 2 M A 0 up की down मेरे खालते तो down बोला जाएगा इसको आया की नहीं आया बढ़या सवाल है यह बोलो आया की नहीं नहीं अब फिर से बता हूँ अब किसी को लगता है कि यह सब सवाल नहीं आते हैं तो भी यह आते हैं मिलकुल आते हैं तो आया हुआ है हाँ इसको बिना आप values के भी कर सकते हो सिर्फ direction के basis पे भी कर सकते थे बिलकुल कर सकते हो इससे परदा चल गया electric field इदर है और क्योंकि अब acceleration बल गया इसका मतलब magnetic force इदर लग रही है मतलब magnetic field अंदर है खतम यहीं से आप मार सकते थे yes without calculation you can also do you are right you can do this without calculation अब सही है बट option change हो जाएंगे दिक्कत हो जाएगी अब यहीं पर माल लो down lick के 2 हटा दे यहीं पर down lick के 2 हटा दे जब आप pyq करो ना तो आप pyq को मत करो आप pyq के around सारी चीजे करो replica बोलते हैं उसको अगर आप pyq के अंदर option elimination कर रहे हो तो आप pyq सिर्फ रटके जा रहे हो और आप यह उमीद करके जा रहे हो कि एकदम सेम ऐसा question आएगा pyq आपको idea देता है किस किस तरह के सवाल आते हैं यहीं पर examiner यह 2 हटा देता और यहाँ पर down lick देता bam you are done फस गया आप आप तो direction समझके गये थे लग गई वाट down कैसे बिटा inside बोल सकते हैं अब down बोल रहे हैं inside कह सकते हैं बहुँद को inside को अंदर को down कह रहे हैं बाहर को अब बोल देंगे velocity selector से कैसे कर सकते हैं उसको पगला गए हो का यह velocity selector से होगा velocity selector में net force 0 होती हैं तो net force है ना जो अच्छा कह रहा था कि हाँ इसको direction से कर सकते हो आप बट फिर आप PYQ रट के जा रहे हो अप depend हो के जा रहे हो कि एक option तो मतलब इदम सब सजा होगा यहीं से 2 हटा के down लिग देता खेल खतम हो जाता आपका फिर तो direction दोनों किसे हीं होगा फिर तो values आनी चाहिए बात समझे हैं तो जब solve करो PYQ तो पूरा depth में solve करो Sir repeat please क्या repeat यार खुद से repeat कर लेना अरे थोड़ा सा बच्चा है बस खतम पर अब क्या ही है force on a current के cyclotron force on a current के रिंग वायर फिर क्या है magnetic dipole moment torque on a dipole moving oil के अनुमेटर खतम क्या बोल रहा हूँ मैं चलो start करते हैं फिर से क्या है when a proton is released from rest एक proton है बेटा proton मतलब plus e ठीक है एक proton है कैसे release किया है from rest बेटा जैसे ही rest बोला rest मतलब velocity 0 तो magnetic force तो 0 हो गई starts with an initial acceleration a0 towards west तो a0 acceleration किदर हुई west की तरफ अब बेटा magnetic force तो है नहीं तो कोई force तो होगी ना इसके उपर की accelerate कर रहा है west की तरफ भागा कोई force तो होगी कौन सी force होगी electric force होगी अब बेटा अगर electric force इधर है positive charge पे force किदर लगती है in the direction of field इसका मतलब electric field इधर है जैसा कि वो बच्चा बोल रहा था electric field किस direction में हो गई west direction में तो यहां से देखो या तो यह सही या तो यह सही electric field in the west direction या तो यह सही इसके बाद क्या बोल रहा है इसके बाद बोल रहा है when it is projected towards north with speed v0 अगर इसको मैं north में project कर दू with speed v0 if it is projected towards north with a speed v0 it moves with an initial acceleration 3a0 towards west इस case में इसको 3a0 की acceleration मिल गई अब बेटा 3a0 मिल गई मतलब acceleration बढ़ गई है मतलब की electric force तो इधर थी ही पहले से अब magnetic force भी धर लग गई होगी तभी तो acceleration बढ़ गया electric force तो थी ही electric field तो थी है अब यह इधर 3a0 से जा रहा है या नहीं इधर और force आई होगी magnetic force अब बेटा charge particle पे magnetic force इधर है motion of charge particle उपर तो field कि इधर अंदर right hand palm rule charge particle पे force कि इधर magnetic force इधर motion of charge particle उपर तो magnetic field finger से charge particle पे force इधर motion उपर magnetic field खतम हो गया electric field west में magnetic field inside electric field west magnetic field down बोल सकते है inside को यह आपने option से कर लिया अब इसी में values की बात करें तो दिक्कत है बेटा electric force यह लग रही है force is equals to mass into acceleration q into e q की जगे e into e लिक लगते है यहां तक समझ में आ गया यह तो आपने direction से बता जिया कि electric field कहां होगी west में और magnetic field inside या down में तो एक ही option है अब अगर यह से करें हम लोग e into e is equals to m into a not e is equals to m a not by e यह किदर है बेटा west में अब इदर बात करें बेटा f electric plus f magnetic net force कित्ती mass into acceleration तो m into 3 a not f electric कित्ती है m a not plus f magnetic 3 m a not यहां से f magnetic की value हो गई 2 m a not f magnetic कितना होगा e into v into b charge कितना है plus e na e into v not into b अब v not into b कितना हो गया 2 m a not यहां से b कितना हो गया बेटा 2 m a not upon e into v not match कर गया 2 m a not upon e v not clear sir electron होता proton की जगे तो क्या करते बेटा सारा direction opposite होता तब electric field आपकी इस तरफ हो गई होती अगर electron इधर जा रहा होता तो electric field इस direction में होती फिर इधर acceleration मिलता तो electric force इधर होती sorry हाँ फिर acceleration होता तो force का तब भी इविल होता बस electric field का direction पलड़ जाता इधर हो जाती तब electric field east में magnetic field का भी कहा नी change हो जाती देखा जाता जब होता तो minus e होता तो force इधर लगती तो मतलब की magnetic field आउटवर्ड हो जाती और क्या magnetic field आउटवर्ड आजाती अगर यह minus होता तो force इधर हो जाती चलो, अब आगे हैं हम लोग साइक्लोट्रोन पे, साइक्लोट्रोन क्या है बेटा, साइक्लोट्रोन एक ऐसी डिवाइस है जिससे हम पार्टिकल को हाई स्पीड पे या हाई एनर्जी पे एसलरेट करते हैं, ब्रेक इसके बाद, साइक्लोट्रोन के बाद ब्रेक होगा, पहल पार्टिकल एक्सेक्टरा तू वेरी हाई एनरजीज या विलोसिटीज इस अलसो काल्ड पार्टिकल एसलेरेटर क्या कर सकते हैं अप्रोटन, ड्यूटरन, अल्फा पार्टिकल नहीं, not electron, चार्ज पार्टिकल को एसलेरेट कर सकते हैं, not electron, यह exception है, इसका limitation है, इसकी, not electron, अन is done by making it pass through a limited width of electric field a number of times. हम क्या करते हैं? एक electric field में, चार्ज पार्टिकल को move कर आओ, तो क्या होगा? फोर्स लगेगी. अच्छा एक बात बताओ, चार्ज पार्टिकल की speed कैसे बढ़ेगी? एलेक्टिक फील्ड में या मैंगनेटिक फील्ड में? सोच के बताओ. चार्ज पार्टिकल की speed कैसे बढ़ेगी? एलेक्टिक फील्ड में या मैंगनेटिक फील्ड में? कितना बच्चा है? मेरे का 7-8 मिनिट का होगा. चार्ज पार्टिकल की speed कैसे बढ़ेगी? एलेक्टिक फील्ड में या मैंगनेटिक फील्ड में? सोच के बताओ. चार्ज पार्टिकल की स्पीड किसमें बढ़ेगी इलेक्टिक फीड में की मैंगनेटिक फीड एनेर्जी अगर बढ़ानी है चार्ज पार्टिकल की तो किसमें बढ़ेगी इलेक्टिक में की मैंगनेटिक Magnetic field में kinetic energy क्या रहती है Same, speed क्या रहती है Same, आप speed नहीं बढ़ा सकते Magnetic field के अदर आप speed नहीं बढ़ा सकते आप energy नहीं बढ़ा सकते Electric field में आप बढ़ा सकते हो अब दिक्कत क्या है बेटा अगर मेरे को charge particle की speed बढ़ानी है तो उसपे लगाताई electric force लगती रहे, बहुत लंबे रास्ते तक, electric field, yes तो अगर मुझे charge particle की speed बढ़ानी है, तो उसके उपपर force लगनी चाहिए जब तक force लगेगी तब तक acceleration होगा जब तक force लगेगी तब तक acceleration होगा तब तक speed बढ़ती रहेगी अब दिक्कत क्या है, आपको बड़ी लंबी electric field चाहिए, बड़ी लंबे region में charge particle लगातार force लगती रहे लगती रहे, लगती रहे, लगती रहे, बड़ी दिक्कत है इतना बड़ा particle accelerator बनाओगे क्या by speed तभी तक बड़ती है जब तक acceleration होगा यानि आपको बहुत ज़्यादा region of electric field चाहिए, बहुत लंबी electric field, लगतार force लगती रहे force लगती रहे, force लगती रहे, force लगती है हमने क्या किया, हमने ऐसा दिमाख लगाया this is done by this is done by making it pass through a limited width of electric field a number of times, हमने क्या करेगे आने का तरीका क्या है magnetic field, तो बेटा magnetic field, electric field के combination से खेल खेलते हैं बात समझ रहो, आप जित्ती देर electric field में चलाओगे charge को उतनी देर उस पे force लगेगी, उतनी देर उसकी velocity बढ़ेगी, अब इसमें दिक्कत क्या है कि बहुत लंबी electric field चाहिए है ना अब डेली से लेके हम लखनों तक की electric field है, charge particle isolate करता रहा है, करता रहा है, करता रहा है लगाता रहा है force लगे, यह हम क्या करें हम इतना बड़ा सा एक region बना दे, charge particle को यहां से यहां दोडाएं, फिर electric field को switch कर दे, पलट दे, इधर फिर charge particle को इधर दोडाएं, फिर electric field को, फिर switch कर दे, फिर दोडाएं, फिर switch कर दे, फिर switch क्यों कर रहा है, ताकि हमेशा charge particle के motion के along हो, force उसी direction में लगे, जब charge particle इधर से इधर जा रहा हो, तो electric field भी यह हो हो, तो force भी इधर, speed बढ़ेगी, बढ़ेगी यहां पहुचे, अब पल्टे, तो इलेक्रिक फील्ड भी पलट दिया, force भी इधर, चल भी इधर रहा, speed और बढ़ी, और बढ़ी, और बढ़ी, पल्टे, जैसे ही पल्टे, electric field भी पलट दि, अब charge particle इधर चलेगा, electric field भी इधर, तो यह खेल खेल ला हुगा कि electric field एक छोटे से space में और क्या करें लगातार switch करते रहें जब charge particle यूँ जाए तो इधर से धक्का दे electric field, speed बढ़े, फिर charge particle जब इधर आए तो इधर से धक्का दे, ऐसा समझ लो तुम हो, तुम्हारी speed मुझे बढ़ानी है, तरीका क्या मैं तुम्हें धक्का दू, मैं तुम्हें धक्का देता हुआ यहां से लेके डैली से लखनव तक पहुचा, तुम्हारी speed बढ़ गए, लगातार धक्का दे रहा था, मैंने कर बढ़ा दूर आ गया, क्या इसको एक कमरे के तुमको आगे खड़ा करू, पीछे दक्का दू, इधर पहुचे, फिर मैं भी पलट जाओ तुम्हारे साथ, electric field हूँ, मैं पलट गया, तुम चार्ज हो, फिर मैं तुमको इधर दक्का दू, फिर यहां पहुचे, फिर मैं पलट गया, अब मैं तुम्हारी speed लगातार बढ हमें यह क्या चाहता है AC current, electric field लगातार switch होती रहे, अब बात समझ भी, oscillating electric field, बात समझ भी आगे, electric field अपना direction लगातार बदलती रहे, clear हो, this is done by making it pass through a limited width of electric field a number of times, अब कैसे घुमाएंगे, magnetic field लगातेंगे, magnetic field speed पे कोई फरक डालेगी नहीं, magnetic field से भी एक काम करेगी, क्या, charge particle का direction बदलेगी, दोनों field ने हाथ मिला लिए और इसकी velocity बढ़ गई, जब यहाँ पहुच के पलटना था तो पलटाएगा कोई, electric field तो गोल घुमा सकती है, तो magnetic field कुछ ऐसे लगाओ कि वो गोल घुम जा और उसकी speed चेंज नहीं होगी, क्योंकि magnetic field speed दे चेंज करती है, फिर electric field पलटकर, फिर speed बढ़ाएगी, तो यह खेल है, this can be done with the help of a perpendicular magnetic field, which rotates the charge a number of time in the field, देखो यह लिखा है, this can be done with the help of a perpendicular magnetic field, which rotates the charge a number of times in the electric field, magnetic field क्या करेगी, charge को number of times इसमें घुमाती रहेगी, working of cyclotron, देखो यह working आ गई, क्या होता है इसके अंदर, दो हम लोग D's लेते हैं, इसको D बोलते हैं, एक यह, D1 और D2, इसको बोलते हैं बेटा D's, क्या बोलते हैं, D's, यह होते हैं बेटा, hollow, semi, circular बोलो यह, cylindrical बोलो, conductor, hollow, semi, cylindrical conductor, एक यह, D1 एक यह, D2 ठीक है, hollow, hollow, ऐसे, ढपली देखिए, ढपली, ढपली यह, ढपली वाले, ढपली बजा, दिं, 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 डिं, दिं, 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 ढपली, ढपली को भी से कार दिया, एक धपली का पार्ट इधर एक इधर धपली देखिए जो गुबड़ाली रहते हैं धपली वाले तो उसी धपली को बीच से चाकू से काट दो एक पार्ट इधर एक पार्ट इधर ये हो गई होलो डीज ठीक है समझ रहे हो होलो डीज सही बनाया है हाँ कुछ इस टाइप का एक ये पार्ट हो गया एक इधर पार्ट हो गया अंदर से खोखला अब बेटा क्या करते हैं हम लोग होलो डीज की वेसे हम होलो डीज को कनेट किया आपने हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर high frequency oscillator से इन D's को connect किया, hollow D's है, फिर क्या किया बेटा, एक magnetic field भी लगा दी, यूँ, एक magnetic field भी लगा दी, इस तरह से, charge particle को यहाँ से छोड़ा हमें, इस जखे से, इस time पे माल लो आपने एक positive charge को छोड़ा, यहाँ माल लो यह negative है, यह positive, D's पे बेटा क्या होगा, D's किससे connected है, oscillator स तो इस पे charge लगातार बदलता रहेगा, D's पे, electric field चेंज करते रहेंगे, यह positive यह negative, तो बेटा, electric field यूँ ही अभी, charge particle भी इधर force लगी, charge particle भी force लगी, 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 अंदर पहुचा, बेटा, जैसे ही conductor के अंदर पहुचेगा, conductor के अंदर electric field, zero हो जाएगी, तो अब force पर magnetic force तो लगेगी, बात समझो, आपने क्या किया, यह positive यह negative, आपने electric field बना दी, यूँ, ठीक है, electric field, charge particle को आपने यहां से छोड़ा, जैसे ही छोड़ा तो यह सर्कल में घूंके गया, क्योंकि magnetic field में है, और माल लो यहां पहुचा, माल लेते हैं, पहली बार सर्कल में नहीं गया, थोड़ा से इसको हम लोग change कर लेते हैं, for better explanation, हाँ, माल लो charge particle यहां से यूँ गया अंदर, और इस पर force भी लगेगी इसी तरफ, electric field की वैसे, जैसे ही charge particle बेटा, D1 के अंदर enter किया, जैसी इसके अंदर आया, बेटा, इसके उपर electric field 0 हो गई, क्योंकि hollow conductor के अंदर कोई electric field नहीं होती, पर magnetic force तो लग रही होगी, अब देखो, charge particle यूँ move कर रहा है, magnetic field यूँ है, यह magnetic field, यह charge particle force यूँ लगी, तो देखो, यू लगी कैसे घुमा, circle, magnetic field velocity के कैसे है, अब यह crash कोई से थोड़ा तेज पढ़ा रहा है, इसका detail आप चाहो तो देख सकते हैं, YouTube पे मैंने cyclotron पे एक different video कर रखा है, separate video, यह आप याते हैं वापस, अगर आपको detail में समझना है, तो आप cyclotron by physics वाला देख सकते हो, अब यह shot में चलते हैं, हम polarity को change कर देंगे, हम यहाँ पे positive, यहाँ पे negative ले आएंगे, यानि electric field का direction भी पलट जाएगा, electric field का direction यूँ हो जाएगा, ऐसा, यानि अब charge particle जैसे ही बाहर आया, अब इस पे force इधर लगेगी, यह यहाँ भागा, जैसे ही इसके अंदर आया, conductor के अंदर electric field zero, force लगना बन, हाँ, magnetic force लग रही है, क्योंकि perpendicular है, circle में गूमा, अब देखो, circle बढ़ा क्यों हो गया, क्योंकि charge की velocity बढ़ लई होगी न, कौन बढ़ा रहा है, electric field, इस region में चप charge accelerate किया, तो इसकी velocity बढ़ी, फिर बहा निकला, फिर accelerate किया, velocity बढ़ी, तो radius होता है, अगर आप यहाँ पर electric field लगए, इसकी velocity बढ़ेगी, velocity बढ़ी, तो अगली बार radius बढ़ा, फिर जैसे ही बाहर आएगा, जैसे ही बाहर आएगा, हम इधर plus, इधर minus कर देंगे, electric field फिर यूँ हो जाएगी, फिर इधर force लगेगी, फिर velocity बढ़ी, radius और बढ़ गया, और यह खेल चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, अंटिल, यह खेल चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, अंटिल, charge particle यहाँ पहुचा, और यहाँ से इसको में टार्गेट की तरह, attract कर लेंगे, यहाँ पर हम, मालो positive charge है, यहाँ को इम negative potential लगा लेंगे, तो अपने आप इस तरह, attract हो जाएगा, और बाहर निकल जाएगा, अब इसमें एक बात होती है, कि यह frequency क्या होगी oscillator की, तो सीधा सा answer है बेटा, frequency of oscillator is equals to frequency of charge, अब बेटा, charge की frequency क्या होती है, 1 by time period होती है, और time period कितना होता है, 2 by m by qb, जो की ना ही velocity पर depend करता है, ना ही radius, charge की velocity लगातार बढ़ लही है, और radius भी लगातार बढ़ लहा है, बढ़ time period को उससे फरकी नहीं पाड़ा, frequency कितनी आ गई बेटा, qb, बटे, 2 by, इस frequency का आपको electric field या potential आपको apply करना होगा, frequency of oscillator is equals to frequency of charge, same frequency, simple है, याद रखना भी असान है, कि आपसे कोई अगर frequency पूछे, तो simple है, frequency of charge निकाल देना, that is the answer, next, maximum kinetic energy of the accelerated charge particle, अब maximum kinetic energy क्या होगी, आओ सोचते हैं, बेटा, kinetic energy क्या होती है, half mv square, यानि kinetic energy तब maximum होगी, जब charge की velocity maximum होगी, अब मुझे बताओ, charge की velocity कब maximum होगी, यहां से यहां पहली बार accelerate हुआ, velocity बढ़ी, फिर field change होगी, फिर accelerate हुआ, velocity और बढ़ी, फिर field फिर change होगी, फिर accelerate हुआ, velocity बढ़ी, फिर field फिर flip होगी, accelerate हुआ, velocity बढ़ी, फिर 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 इसलेट हो विलोस्टी तो बेटा सबसे ज़्यादा विलोस्टी तो तब होगी जब वो एकदम निकलने वाला होगा maximum velocity कब होगी maximum velocity कब होगी maximum velocity कब होगी इस जगे पे होगी maximum velocity, है ना, तो बेटा kinetic energy तभी तो maximum होगी, जब आपकी velocity maximum है, velocity maximum कब होगी, जब आप सबसे बड़े radius में घूम रहे हो, जब आपका radius maximum हो, radius किसके बराबर हो जाए, आपके, d के, है ना, तो बेटा हम लोग exit की time पे कह सकते हो, है ना, kinetic energy maximum कब होगी, exit time पे, स तो अपन लिखते हैं, r is equals to mv by qb, और r किसका radius है, बेटा, d का radius, है ना, फाइनल radius, यह, इस time velocity maximum होगी, बेटा, यहाँ से, v कैसा होगा, max, so यहाँ से, v max is equals to qb r by m, बेटा, इसको उठा के kinetic energy के expression में रग दो, kinetic energy max is equals to half mv max का square, v max कितना है, qb r by m, सो यह हो जाएगा, half m q square b square r square upon m square, 1m से 1m cancel, तो q square b square r square बटे 2m, यह होगी, maximum kinetic energy, q square b square r square upon m, q square b square r square upon m, और frequency क्या होगी, बेटा, जो frequency charge की है, maximum kinetic energy q square b square r square बटे 2m, सवाल बेटा, 2012 का, क्या है, an alternating electric field of frequency new, बेटा, यहाँ पर v नहीं है, यह new है, is applied across the d's radius r of a cyclotron that is being used to accelerate protons mass m, the operating magnetic field used in cyclotron and the kinetic energy of the proton beam produced by it are given y, बेटा, frequency कितनी है, f, alternating electric field की, यह electric field की बेटा, frequency है, किसके equal होगी, frequency of proton, proton घूम रहा है, बेटा, कितना होगा, 1 by time period, यानि 1 upon 2 pi m by qb, यानि qb by 2 pi m, frequency की value कितनी थी है, बेटा, new, so new is equals to q की जगे बेटा, e, b by 2 pi m, यहाँ से magnetic field की value हो गई, 2 pi m new बटे e, 2 pi m new बटे e, 2 pi m new बटे e, दूसरा क्या है, and kinetic energy, बेटा, kinetic energy कितनी होगी, kinetic energy produced, तो kinetic energy है नहीं, produced मतलब maximum, q square, b square, r square, बटे, 2 m, है न, बोला है न, kinetic energy of the proton beam produced by it, है न, produced by it मतलब जो बाहर आई, cyclotron की, kinetic energy बेटा, produced by it, kinetic energy इंसाइड नहीं, produced, जो बाहर दी उसने, तो बाहर तो maximum देगा, so q square, b square की जगे, 4 pi square, m square, new square, एक मिनिट, q square, b square की जगे, 4 pi square, m square, new square, upon e square, into r square by 2 m, अच्छा, q क्या होगा बेटा, q भी e square ही होगा, right, e square, e square cancel, m से m cancel, 2, 2s are 4, so 2 pi square, m, new square, r square, 2 pi square, 2 pi square, new square, r square, m, c, आ गया सभी का, हाँ, अब ले सकते हैं हम लोग break, मेरे ख्याल से, I think now we can take a break, एक चीज़ा, limitation of cyclotron, it cannot be used to accelerate neutral particles, like neutron, साबसी बात है, charge particles के लिए बना है, बना force ही नहीं लगेगी, electric force, magnetic force कोई मतलब नहीं, it cannot be used to accelerate electrons, electron को नहीं accelerate कर सकते, क्यों नहीं accelerate कर सकते बेटा, क्योंकि इतने small particle के लिए, like electron, यह बहुत छोटा हो जाता है, जो इसका mass होता है बेटा, वो vary करने लगेगा, high speed पे, ठीक है, increase करने लगता है, mass increase करने लगता है, अब mass increase करेगा, तो बेटा क्या होगा, frequency change होती रहेगी, इसकी घूमने की frequency change होती रहेगी, charge की, तो यह external frequency से कभी match ही नहीं होगा, अब electric field पलट रही है, और यह अपना चक्कर घूम के आया ही नहीं है, यह पीछे छूट गया, यह घूम क्या आ गया, electric field पलटी ने, वापस अंदर भाग जाएगा, electric field यूँ थी, यह अंदर गया, घूमा, देखो, electric field यूँ लगी थी, ऐसे, यह अंदर गया इसके साथ, घूमें, बहार आ, electric field पलटी पाई, क्योंकि इनकी frequency लगातार बदल लिए, electric field सेट ही नहीं हो पाई, तो यह वापस अंदर, है न, तो क्या हो जाएगा, false, out of frequency, with oscillator, तो यह सब issues है, जिसकी वैसे आप electron को use, नहीं कर सकते, next वेटा, force on a current carrying wire, now we can take a 15 minutes break, झालेत, फिक जाएगा वार रजी बदलेक, झालेत, बालेत, है झालेत, है लिए बल्चल को, झालेत, हाँ झालेत, है झालेत, है झालेत, है तो दो जो रवाज़ने, झाल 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 माल झाल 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 कि तो यह ईं पे जब फोर्स लगी है तो हम बोलते हैं पुरे पुरे ईष्ग rather स्टार्टे बस्टों यह current carrying wire है, इसमें current आई यू जा रहा, magnetic field ऐसे है, और length vector हम लेते हैं, which is हम एक चीज डिफाइन करते है, length vector length vector क्या है बेटा length in vector form अब इसका direction क्या होता है बेटा in direction of current जो length का direction है, वो current की direction में ले लेते हैं, बेटा जो इस पे force लगती है, वो force होती है, I into L cross B I into L cross B, इसको आप याद रखेंगे I into L cross B, force होना charge particle क्या था, Q into V cross B, ये I into L cross B, अब बेटा क्योंकि cross product से answer आ रहा है यानि ये force perpendicular होगी length vector के भी and ये force perpendicular होगी magnetic field के भी अगर मैं इसका magnitude देखना चाहूँ तो mod F is equals to I B L sine theta L cross B को क्या लिख सकते हैं, L B sine theta, where theta is the angle between length vector and magnetic field, है की ने? अगर मेरे पास लिखा है F is equals to I into L cross B तो cross product को बेटा हम क्या लिख सकते हैं? A cross B, A B sine theta so I, B, L sine theta, ये हो गया magnitude और theta किसके बीच का angle है, बेटा? angle between L vector and B vector और L vector का direction कैसे? current के direction में, current तो scalar हो जाता है current के direction में, current वैसे tensor quantity, हम लोग scalar ही पढ़ते हैं इसमें में बेटा है कि special case होता है, जो सबसे आदा आपको मिलता है कौन सा? theta equal to 90 degree ये आपको बहुत मिलेगा, जहाँ पर theta 90 degree होगा जब theta 90 होगा, sine 91 होगा F is equals to I, B, L यही मैंने use किया था magnetic field की unit बताने के लिए याद हो, F force, I current बताया था, B magnetic field और L length, इसी formula से मैंने magnetic field की आपको unit बताई थी, F is equals to I, B, चलो, आगे बढ़ते हैं बच्चो, note, in F is equals to I into L cross B, L vector is in direction of current I, ये तो हमें पता है कि L vector किसके direction में? current के direction of force के लिए बेटा हम लोग right hand palm rule ही use करेंगे, Fleming's left hand rule use नहीं करेंगे, confusing होता है palm rule simple, अपना थपर rule, fingers magnetic field के direction में thumb, motion of positive charge मतलब current के direction में और palm से क्या मिलेगी आपको force मिल जाएगी, same कहानी है, fingers किसके direction में? magnetic field के direction में, thumb बेटा किस direction में हो जाएगा? current के direction में, current मतलब motion of positive charge और palm से आपको क्या मिलने लगेगा? force, जैसे हम लोग thumb से motion of positive charge देख रहे थे, अब thumb से direction of current और palm से force, चलो find the force on wire, बताएं बच्चों, इस wire पर force बताएं, सभी लोग जल्दी से comment करें find the force on wire find the force on wire find the force on wire बताएं बच्चों, F is equals to I, B, L, sin, theta I है, L, L है, B, B है, theta 30 degree, sin 30 is 1 by 2, I, B, L by 2, B बोलो आ गया सभी का, B, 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 है न, theta कितना, 30 degree, sin 30 is 1 by 2, है न, और बेटा ये हो गया, गलत, बेटा फिर से, theta is the angle between, बोलो, L vector and B vector, बेटा यह आ पर ध्यान से देखो, L vector होगा ऐसे, और B vector है अंदर, तो L vector और B vector के बीच है कितना angle है, 90, यह तो confuse करने के लिए देखो था, थीटा किसके बीच का angle है, ध्यान दें बेटा, थीटा किसके बीच का angle है, angle between L vector and B vector, बेटा, L vector तो यह हुआ न, along the direction of current, और magnetic field अंदर, कितना angle है, 90 degree, कितना angle है, 90 degree, तो बेटा, थीटा, simple सी बात है, 90 degree, तो F is equals to I, B, L, sin 90 की value 1, answer is D, आपको लगा थीटा 30 degree, बेटा, थीटा, तो किसके इसके बीच का angle थोड़े न लेना है, L और horizontal से angle क्यों ले रहे हो, थीटा इस angle between L and B, B बेटा अंदर है, लेंध यू है, यह लेंध, यह B, अंगल कितना हुआ, कितना angle है, यह लेंध और यह B, 90 degree, यह लेंध, यह B, 90 degree, sin 91 IBL, next बेटा, 1992, क्या है, a straight wire of length 0.5 meter carrying a current of 1.2 ampere, placed in a uniform magnetic field of induction to Tesla, if the magnetic field is perpendicular to the length of the wire, the force on the wire, बेटा, simple सवाल, the magnetic field is perpendicular to the length of the wire, क्या कह रहा है, magnetic field is perpendicular to the length of the wire, theta कितना हो गया, 90, सीधा सीधा, magnetic field is perpendicular to the length of the wire, B is perpendicular to L, theta 90, force कितना होगा, बेटा, IBL, sin 90 की value 1 हो गई, बेटा, बस value रखनी है, current कितना है, 1.2, B कितना है, 2, length कितनी है, 0.5, कितना हो जाएगा, 2, 2s are 4, 2, 1s are 2, 2.4, 0.5 यानी, 1 by 2, so 1.2, इसका अधा हो जाएगा, 1.2 Newton, B, clear, सभी का आगया, next बेटा, बढ़िया सवाल, क्या है, a conducting rod of length L and mass M is moving down a smooth inclined plane of inclination theta with constant velocity V, कैसे move कर रहा है, constant velocity V से, मतलब इसके उपर, net force 0 होगी, बेटा, अगर आप constant velocity से move कर रहे हो, तो आपके उपर net force क्या होगी, 0, right, is moving down with constant velocity V, इसका मतलब net force 0 है, a current I is flowing in the conductor in a direction perpendicular to paper inwards, current U flow कर रहा है, a current I is flowing in the conductor in a direction perpendicular to paper inwards, current U जा रहा है, a vertical upward magnetic field B exists, then magnitude of magnetic field B is, इसका बेटा, diagram बनाएंगे हम लोग, चलो बनाते हैं, ये रहा inclined plane, angle कितना है, और बड़ा बनाता हो, ये रहा inclined plane, angle कितना है, थीटा है, अच्छा, क्या रखा है बेटा, इसके उपर, a conducting rod of length and mass M is moving down a smooth inclined plane of inclination theta with constant velocity V, यहाँ से मुझे ये समझ में आया, कि net force 0 होनी है, constant velocity से, a current I is flowing in the conductor in a direction perpendicular to paper inverse, देखो ये ऐसे रखा है न, तो ये wire है, देखो, ऐसे, current I U flow कर रहा है, wire कैसे रखा है बेटा, U, conductor कैसे रखा है, U, a conducting rod of length L, rod ऐसे रखा है बेटा, इस तरह से, और current कैसे जा रहा है, current I is flowing in the conductor in a direction perpendicular to paper inverse, यहां पे भी दिख रहा है rod आपको यू रखा हुआ, इसी डाइग्राम को मैं सामने से अगर देखूं, इसी figure को सामने से मैं देखूं तो rod यू गया हुआ है, और current यू है इसमें, ऐसे हैं, और क्या है, अब vertically upward magnetic field B exists in space, vertically upward magnetic field, ये रही magnetic field, vertically upward, अब बोल ला है बेटा, ये constant velocity य यानि net force 0 है, wire की बेटा देखो, length L है, और mass M है, अच्छा, तो बेटा अगर wire का mass M है, तो नीचे की तरफ इसपे एक force लगेगी, mg sin theta, इस force की वैसे इसकी velocity बढ़नी चाहिए, अगर इसका mass M है, तो नीचे force लगे, देखो wire कैसे, यू, ऐसे wire अंदर रखा हुआ है, यू, तो इसपे एक force लगेगी, mg sin theta, बोला है net force 0 है, मतलब उपर भी एक force आएगी, कौन सी आएगी आओ देखते है, बेटा current carrying wire placed in magnetic field, इसके उपर एक force लगेगी, magnetic force, direction कैसे, fingers, magnetic field के direction, thumb, fingers, magnetic field के direction, thumb, current direction में, force, ये, right hand palm rule, fingers, current के direction, sorry, fingers, magnetic field के direction में, यू, thumb, current की दर है, अंदर के direction में, यू, force, ये, तो बेटा, इस पे ये लगी, magnetic force, magnetic force, ठीक, magnetic force कित्ती होगी बेटा, I, B, L, sin, theta, और बेटा, थीटा किसके बीच का angle, B और L का, अब जरा देखो, बेटा, B vector U है, और L vector U है, इनके बीच में angle कितना, 90, ये थीटा मत रख दे ना, लगेगा चलो थीटा रख देते हैं, I, B, L, sin, phi लिख देता हूँ, मैं, confusing ना लगे, sin, phi, phi किसके बीच का angle, L and B का, देखो बेटा, length vector तो U है, और magnetic field U है, यही तो है, magnetic field देखो ऐसे उपर, length vector यह अंदर, length vector यह, और magnetic field यह, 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 ले लेता हूँ, और magnetic field यह, यह magnetic field, upward, length vector ऐसे अंदर, angle कितना है, 90 degree है, actual में, phi is 90 degree, sin 90, बेटा, 1 हो गया, I, B, L, यह magnetic force लगी, अब magnetic force का यह वाला component, along the incline, इसको balance करेगा, मेटा, यह angle theta हो जाएगा, यह theta ते, theta, इधर इसका component कितना आया, fm cos theta, right, अब fm cos theta will balance mg sin theta, fm cos theta is equals to mg sin theta, है न, यही तो इसको balance करेगा, उपर fm cos theta, नीचे mg sin theta, बेटा, fm is I, B, L, क्या चाहिए बेटा हमें, magnitude of magnetic field, so, B is equals to mg upon I, L, sin theta, बेटा, cos theta, clear, mg by I, L into tan theta, clear, option 2, yes, option B, clear सभी को, option B, चलो, सभी को आ गया, 2018 में देखो similar सवाल पूछ लिया, क्या है, अब metallic rod of mass per unit length 0.5 kg per meter, क्या दिया है, आपको बेटा, mass per unit length 0.5 kg per meter, आपको mass per unit length दिया है, 0.5 SI unit में, ठीक है, mass per unit length, यानी M by L दिया है, SI unit में, ठीक है, फिर, is lying horizontally on a smooth inclined plane, which makes an angle of 30 degree with the horizontal, क्या है, ये angle कितना बना रहा है, 30 degree with the horizontal, is lying horizontally on a smooth inclined plane, which makes an angle of 30 degree with the horizontal, the rod is not allowed to slide down by flowing a current through it, the rod is not allowed to slide down by flowing a current through it, तो बेटा, इसके उपर एक rod रखा, यह, इसमें एक current दोडा दिया, rod slide down नहीं कर रहा है, When a magnetic field of induction is acting on it in the vertical direction, magnetic field कैसी है बेटा, इसमें similar question है, ये, When a magnetic field of induction इतना is acting on it in the vertical direction, the current flowing in the rod to keep it stationary, बेटा मेरेको किसकी value चाहिए, current की value चाहिए, तो बेटा, forces बताएं, नीचे की तरफ बोले, M, G, sin, theta, और magnetic force कुछ यूँ लगेगी, FM, ये angle कितना हुआ, theta, इधर, FM, cos, theta, ठीक है, अब FM, cos, theta balances, M, G, sin, theta, सही है, FM कितना होगा बेटा, I, B, L होगा, क्योंकि length और magnetic field, perpendicular, length और magnetic field, perpendicular, so I, B, L, sin, 90 होगिया, into cos, theta, is equals to M, into G, sin, theta, बेटा मेरे कहालते इस बार आपको value चाहिए, variable नहीं, चलो values रखते हैं, बेटा, I, निकालना है, I is equals to M by L, ऐसे लिख लो, mass per unit length, जो पता है मुझे, I is equals to M by L, into G by B, M by L, into G by B, sin, theta, by cos, theta, is tan, theta, चलो बच्चों, so M by L की value 0.5, G की value अपने 10 ले लेंगे, magnetic field 0.25 है, और tan, 30, बेटा, tan, 30, कितना होगा, 1 by root 3, tan, 30 is 1 by root 3, तो बेटा जी क्या हो जाएगा, 0.25 को 2 से multiply करो, तो ये आ जाएगा, so 20 upon root 3, so you can write 20 into root 3, और नीचे भी root 3 से multiply कर दो, तो ये 3 हो जाएगा, बोलो सही है, ये 20 into 1.732 by 3, कितना हो गया, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 7s are 40, 2 2s are 3, 34.64 by 3, 3 1s are 3, 3 1s are 3, 16, 11.5 something, 11.32, clear, D, बहुत बढ़ी है, next, note, if B is constant, then take vector length, या displacement length, to calculate force on wire, क्या लेना चाहिए आपको, vector length लें आप, या आप displacement length लें, to calculate force on the wire, अगर magnetic field constant है, तो आप बेटा, ये कर्व वाली length को छोड़ कर, आप सीधा ये length उठा लीजए, displacement length या vector length, F is equals to I, B, L, और जो भी अंगिल हो, यहाँ पे अंगिल 90 degree दिख रहा है, length vector U है, magnetic field अंदर, length vector U है, magnetic field अंदर, sin 90, पर बेटा, ये कब कर सकते हो, जब भी constant हो, तब आप vector length ले सकते हैं, सीधा सीधा, I, B, L में, clear है, आप I, B, L के अंदर, vector length, displacement length ले सकते हैं, initial से final position के, सवाल देखते हैं, बेटा, find the force on complete wire, अब देखो, current आई यूं गया, और यूं गया, अब एक तरीका तो ये है, इसमें जो एक method होगा, वो ये होगा, कि आप, इस पे force निकालो, आप A, B पे force find करो, magnetic field इधर, current इधर, force इधर, F1, और फिर आप, BC पे force निकालो, current उपर जा रहा है, magnetic field अंदर, force इधर, F2, और उसके बाद आप, resultant निकालो, ये एक तरीका हुआ, इसको करने का, एक तरीका हुआ, कि आप A, B पे force निकालो, magnetic field इधर, current इधर, force नीचे, फिर इस पे force निकालो, magnetic field अंदर, current उपर, force इधर, फिर इनका resultant, दूसरा method है बेटा, vector length, क्योंकि आप से क्या पूछा है, the force on, complete wire, तो बेटा, vector length उठालो, initial से final position को जोड़ दो, जोड़ दिया, ये 3, ये 4, ये कितना हो गया, 5 meter, खेल खतम बेटा, F is equals to I, B, L, sine, बेटा बताओ, length ऐसे है, magnetic field अंदर, angle कितना हुआ, 90 degree, vector length उठाली, एक तरीका तो ये है, कि इस पे force निकालो, इस पे force निकालो, फिर जोड़ो, दूसा तरीका ये है, आपने सिधा vector length देख लिया, एक तरीका ये था, इस पे force निकालो, फिर इस पे force निकालो, फिर उनका resultant ले लो, F1 इधर, F2 इधर, same answer आएगा बेटा, यहां से भी, same answer आएगा, F resultant कितना आएगा, under root, दूसा तरीका आपने L vector ले लिया, L vector, magnetic field में अंगल, 90 degree, I, B तो B है, और length कितना हो गया, 5, clear, IB into 5, 5 IB, find force on each loop, अब बेटा इसमें बोला है, force निकाल ले को, यह magnetic field है, और इसके उपर force बोला है, मेरे से निकाल लेको बेटा, तो बेटा आप देखो, यहाँ पे L vector कितना आएगा, यहाँ पे L vector कितना आएगा, displacement length, 0, so force भी कित्ती हुई, 0, इसको analyze भी कर लेना है एक बार, ऐसे question को एक बार analyze भी करो, चलो, इस वाले part पे force देखो, magnetic field अंदर, current इधर, force उपर, current इसमें इधर जाएगा, सुक, सुक, magnetic field इधर, current इधर, force इधर, इसमें बेटा current नीचे आएगा, magnetic field अंदर, current इधर, force इधर, yes, इन तिनों force का sum कितना आना है, 0 आना है, सही है, बोलो clear हुआ, थोड़ा सा analyze भी कर ले ना, ऐसा नहीं कि सिधा-सिधा मार दिया, क्योंकि इसमें ऐसे case बनते हैं, जब force 0 नहीं होती, अगर magnetic field का मैं direction बदलनू, थोड़ा सा, ठीक, तो, हाँ, magnetic field अंदर, current इधर, force उपर, current इधर, magnetic field अंदर, force इधर, current इधर, magnetic field अंदर, force इधर, clear, similarly बिटा, आप यहाँ पर देखो, length vector यहाँ पर भी 0, force कित्ती आएगी, 0 है न, तो बिटा, देख रहे हो, अगर आपके पास एक loop है, और uniform magnetic field में रखा है, और field, loop के perpendicular है, तो force 0 होती है, यहाँ पर चेक करो, magnetic field अंदर, current इधर, force कि इधर आई, उपर, यहाँ पर current इधर जाएगा, magnetic field अंदर, current उपर, force इधर, यहाँ भी बिटा, current इस तरफ जाएगा, force नीचे, यहाँ बिटा, current नीचे आएगा, force इधर, वहाँ बात करें बेटा, वहाँ पर भी, इसमें बेटा अगर देखें हम लोग, current ऐसे जा रहा है, magnetic field अंदर, current इधर, force बाहर, यहाँ पर बेटा, current यूँ जाएगा, magnetic field अंदर, force इधर, यहाँ बेटा, current नीचे यूँ जाएगा, यहाँ पर current यूँ जाएगा, यहाँ पर current ऐसे आएगा, तेको इसलिए बता रहा हूँ, इसमें एक सवाल पूच सकता है, क्या, the loop will have a tendency to, expand, compress, ऐसे सवाल भी आते हैं, तो यहाँ पर loop की tendency, compress होने की होगी, यहाँ loop की tendency, compress होने की होगी, यहाँ loop की tendency, expand करने की होगी, एक बार I.T. में आ भी चुका है, ऐसे सवाल, clear होई बात? clear होई बात? यहाँ loop की tendency, expand, यहाँ compress, यहाँ compress, clear? आगे बाड़े, 0 कैसे बेटा, यह force इसको cancel करेगी, यह force इसको cancel, net force, 0 होगी, clear? 0 कैसे, यह force, यह force, यह force, net force 0, अरे, dipole moment पढ़ा होगा, तुम लोग ने, BF3 का, 0 आया होगा, boron tetrafalide का dipole moment ऐसी तो पढ़ा जाता है ना, कि net dipole moment 0 है, चलो, next, 2010, क्या है? A square current carrying loop is suspended in a uniform magnetic field, acting in the plane of the loop, क्या है? A square current carrying loop है, A square current carrying loop, is suspended in a uniform magnetic field, acting in the plane of the loop, acting in the plane of the loop, if the force on 1, if the force on 1 ohm of the loop is F vector, the net force on remaining 3 ohm of the loop, क्या बोला है? force on 1 ohm of the loop is F vector, then net force on the remaining 3 ohm of the loop, net force, तो बेटा हमें ये पता है, कि net force कितनी होगी? net force 0 होगी, यानि force on 1 ohm, plus force on 2nd, plus force on 3rd, plus force on 4th, मिला के कितनी आनी चाहिए? 0, अब ये बोला है, force on 1 ohm of the loop is F vector, ये बोला है कि ये F vector है, so F2 plus F3 plus F4, किसके बराबर होगा? माइनस F1 vector के? if force on 1 ohm of the loop is F vector, अगर ये F vector है, then the net force on the remaining 3 arms, net force on remaining 3 arms, क्या होगा? माइनस F vector है ना, कई लोग यहाँ पे 3 बोल रहे होंगे, बढ़ आंसर बेटा B आएगा, कई लोग C बोल लहाँगे, 3F कर देदे, क्यों भाई? अगर सब पे मिलाके, माइनस 3F हो गया, और प्लस F, तब तो माइनस 2F force आजाएगी, net force 0 आनी है, इन तीनों का जो resultant होगा, वो इसको balance करेगा, यार 4 forces मिलकर 0 हो रही है, 4 forces मिलकर 0, तो अगर एक force F है, तो remaining का जो resultant होगा, वो भी तो minus F होगा, इसको कोई बताओ भाई 0 कैसे, clear हुआ, 4 forces सम अगर 0 है, और उसमें से एक force F है, तो remaining का vector sum क्या होगा, minus F, next, 48, 2008, क्या है, a closed loop PQRS carrying a current is placed in a uniform magnetic field, if the magnetic force on segment PS, SR and RQ are F1, F2 and F3 respectively and are in the plane of the paper along the direction shown, the force on segment QP is, force on segment QP is, तो बेटा, हमें ये तो पता है, कि इन चारों का vector sum क्या होगा, 0 होगा, इन चारों का vector sum क्या आएगा, 0 आएगा, yes or no, इन चारों का vector sum 0 होगा, so force on, क्या पूछा है, then force on the segment QP is, so force on segment QP, plus F1 vector, plus F2 vector, plus F3 vector, should be equal to 0, the force on the segment QP, FQ, तो बेटा, एक चीज देखो जड़ा, F1 और F3 का resultant क्या हो जाएगा, F1 और F3 का resultant क्या हो जाएगा, यहाँ से देखो, FQP is equals to, minus of F1 plus F2 plus F3, अब देखो इस बार answer में, scalar form में answer दिया है, बेटा, इन दोनों का resultant क्या होगा, इन दोनों का resultant क्या होगा, इन दोनों का resultant ऐसे लिख सकते हो, F3 minus F1, और नीचे कितना है, F2, बेटा, इसका और इसका resultant क्या होगा, इसका और इसका resultant यह चाहेगा, यह resultant कितना होगा, यह resultant कितना होगा, अंडर रूट F2 का स्क्वेर प्लस F3 माइनस F1 का स्क्वेर बोलो सही है F2 का स्क्वेर प्लस F3 माइनस F1 का स्क्वेर ये हो गया F1, F3, F2 का रिजल्टेंट FQP इसी के बराबर होगा और इसके अपोजिट होगा यानि FQP प्लस F1 प्लस F2 प्लस F3 इन सबका वेक्टर सम 0 आना चाहिए FQP क्या होगा इन तीनों के वेक्टर सम के बराबर in magnitude and opposite in direction इनके magnitude इन तीनों का जो वेक्टर समयमान लो इन तीनों को मिलाके आंसर 10 आ रहा है तो इसका magnitude 10 होगा और direction इनके resultant के opposite ठीक है हमने का इन तीनों का resultant निकालना है F1 F3 का resultant क्या होगा ये F3 minus F1 और एक F2 है इन दोनों का resultant क्या होगा अंडर रूट F2 का square प्लस F3 minus F1 का whole square So FQP इसी के बराबर तो होगा magnitude में Direction में opposite होगा Clear? Clear? Next Force between two parallel current carrying wires अब दो parallel current carrying wires के बीच की force की बात होगी चलो अब मान लो बेटा आपके पास दो parallel current carrying wire है तो जड़ा सोचो इस wire की वज़े से यहाँ पे magnetic field अंदर बनेगी Yes or No? इसकी वज़े से यहाँ magnetic field अंदर बनी और इस magnetic field में एक current carrying wire है इस पे force इधर लगी Force on second due to one इसी का opposite सोचें बेटा इस wire की वज़े से यहाँ पे magnetic field बाहर होगी इस wire की वज़े से यहाँ पे magnetic field बाहर होगी और इस magnetic field में एक current carrying wire है magnetic field कैसी है? बाहर और एक current carrying wire है थम उपर Force किदर? यह हो गई Force on one due to two मेड़ा यह दोनों force कैसी होगी? Equalent magnitude Oppositive Direction Equalent magnitude Oppositive Direction बोलो समझ में आया अगर आपके पास दो parallel current हैं यानि दोनों current सेम direction में हैं जो की दिख रहा है तो इसकी वज़े से यहाँ अंदर magnetic field बनेगी देखो थम रखा इसके direction में magnetic field कैसी बनी? Inverse अब इस magnetic field में यह current carrying wire magnetic field अंदर current उपर force इधर तो यह लगी force on 2 due to 1 similarly पेटा इस current की वज़े से यहाँ पे magnetic field कैसी होगी? Outwards और इस magnetic field में यह current carrying fire magnetic field outward current उपर force इधर यह दोनों forces कैसी होगी पेटा? Equalent opposite आप याद रखो parallel current attracts similarly पेटा अगर anti-parallel current है इसकी वज़े से यहाँ magnetic field अंदर इसकी वज़े से यहाँ magnetic field अंदर magnetic field अंदर current नीचे force बाहर force on 2 due to 1 इसकी वज़े से यहाँ magnetic field अंदर magnetic field अंदर current उपर force बाहर तो पेटा एक चीज़ तो यह होगी दोनों forces बराबर होगी magnitude में आ पोसिदिन डिरेक्शन आप याद रखो anti-parallel currents repel तो पेटा parallel current एक दूसरे को हमेशा attract करता है और anti-parallel एक दूसरे को repel करता है clear है expression for force अब पेटा क्या force लगती है दो parallel current carrying wires में तो force होती है पेटा mu naught by 4pi जो शुरू से में सिखा रहा है into 2i1 into i2 बटे d बट यह actual में force का expression नहीं है actual में यह expression है force per unit length का किसका है force per unit length का mu naught बटे 4pi infinite wire का क्या होता था 2i by d infinite wire का expression क्या mu naught by 4pi 2i by d यह भी very long wire है यह भी क्या है very long wire तो यह भी infinite wires ही होते है very long wire तो वैसा ही expression बनेगा but force का नहीं बनता बेटा expression for force per unit length का बनता है ठीक so force per unit length of both wire is mu naught बटे 4pi 2i1 i2 बटे d mu naught बटे 4pi 2i1 i2 बटे d हो जाएगा एक और खास बात यह आप एक क्या वो तो बता ही चुका हूँ क्या parallel current attracts और दूसरा क्या था anti-parallel currents repel ठीक है चाला 1998 क्या है two long parallel wires are at a distance of one meter both of them carry one ampere of current the force of attraction per unit length between the two wires बटे है तो definition of one ampere है when two long parallel wires carry one ampere current in the same direction are separated by one meter then they attract each other with a force of 2 into 10 to the power minus 7 newton per meter per unit length of the wire या per meter of the wire तो यह तो बटे definition पे based है one ampere की खेर what is the force of attraction per unit length mu naught बटे 4pi 2i1 i2 बटे d so mu naught बटे 4pi 10 की पार minus 7 into 2 दोनों में current कितना है 1 ampere so 1 into 1 बटे d d कितना है पेटा 1 कितना हो गया 2 into 10 की पार minus 7 newton per meter क्योंकि force per unit length newton per meter next sir is looking so tired Aditi Aditi you are looking tired I am not looking मैं भी और कहानिया सुना सकता हूं Aditi do you know the meaning of your name what I think Aditi means आदी से अंत तक अभने नेम की लिये तुम perfect sarcasm model हो गई Aditi का मतलब होता है मेरे ख्याल से शायद कुछ और होता है आप लोग बताएं आदी से अंत तक और Aditi सोचली क्लास कतम हो जाए ये तो वही हो गया girls be named nana and wearing glasses ये तो वही बात हो गई चलो next सवाल 2017 आरे यार इतना recent सवाल है तुम्हारे अंदर energy नहीं आरी तुमको खुसी नहीं हो रही देखते चलो An arrangement of three parallel straight wires placed perpendicular to plane of paper carrying same current I along the same direction I as shown in the figure magnitude of force per unit length on the middle wire B is given by इस पे force per unit length चाहिए magnitude of force per unit length on the middle wire is given by बेटा देखो तीन wire है इसमें एक wire ये है B एक wire ये है C और एक wire ये है A है ना ये distance D और ये distance भी D हमसे बोला है B पे net force बताओ एक तो बेटा इसके ओपर ये force लगाएगा ये भी current बाहर आ रहा ये भी current बाहर आ रहा तो बेटा क्या होगी ये दोनों wire एक दूसरे को attract हमको किस पे force चाहिए magnitude of force per unit length on the middle wire तो बेटा ये इसको attract करेगा एक force इधर लगी F1 और ये दोनों भी बेटा क्या है same direction में current है तो ये भी क्या करेगा एक दूसरे को attract यानि इस पे इधर force लगेगी F2 कमाल की बात ये है बेटा कि तीनों के current सेम है बीच में distance सेम है यानि force भी वो सेम आएगी F1, F2 बराबर ही आएगी भाई ये भी current कितना है आई ये भी कितना है आई ये भी कितना है ये दोनों parallel current सेम direction में एक दूसरे को attract की है तो इसने इसको इधर खीचा और ये दोनों भी parallel सेम direction में तो इसने भी इसको इधर खीचा attraction ये F1, F2 दोनों बराबर होगा बेटा F1 equal to F2 किसके बराबर? mu0 बटे 4π 2i into i बटे d और एक्च्वलें इस force per unit length होगी पर unit length पूछी भी है F1 by L, F2 by L कह सकते हैं हम लोग तो इस दोनों force बराबर है F और F 90 degree पे तो resultant यू निकल आएगा root 2 times of F तो इस resultant per unit length root 2 times of F यानि root 2 times of mu0 बटे 4π 2i square बटे d so 2, 2s are 4 root 2 by 2 हो जाएगा 2, 2s are 4 root 2 by 2 इस 2 को हम लोग root 2 into root 2 लिखेंगे एक root 2 cancel हो जाएगा mu0 i square upon root 2 into pi into d d आ गया सभी का a आ रहा है नहीं आ रहा है यह तो नहीं आएगा net force बेटा क्या होगी यह और यह root 2 F clear? चलो next बेटा 2011 क्या है? a square loop carrying a steady current I is placed in a horizontal plane near a long straight conductor अच्छा यह square loop को रखा एक long straight conductor के पास at a distance d from the conductor as shown the loop will experience बताओ a net attractive force towards the conductor a net repressive force towards the conductor a net torque acting upward horizontal fan net torque acting downward नॉर्मर्ट चल बताओ तो बेटा ध्यान से देखो यह और यह current कैसे हो गए? parallel तो एक दूसरे को attract करेंगे तो लूप पे इधर तो force यू लगेगी इस वाले पे उपर की तरफ F1 अच्छा दूसरा बेटा यह वाला wire की बात करें और इस वाले wire की बात करें इसकी और इसकी wire करें देखो इसकी वेज़ से magnetic field कैसी होगी? इस wire की वेज़ से magnetic field inverse इस wire की वेज़ से magnetic field कैसी होगी? inverse होगी इस wire की वेज़ से magnetic field inverse होगी ठीक है? अब बेटा इस पे force देखो magnetic field अंदर current उपर force बाहर तो इस पे force इधर लगी F2 magnetic field अंदर current नीचे force इधर ये हो गई F3 पर बेटा F2 और F3 बराबर होंगे क्यों बराबर होंगे force क्या होती है I, B, L current दोनों में same है yes, length दोनों की same है yes, magnetic field भी same होगी yes, क्योंकि बराबर के distance पे है तो ये force और ये force एक दूसरे को काट देगी भाई, इसकी वज़ा से पूछ रहा है कि इसके उपर क्या फरक पड़ेगा a square loop carrying steady current I is placed in a horizontal plane near a long straight conductor carrying a current I1, इसमें current I1 इसके पास है, तो बेटा इसकी वज़ा से magnetic field कैसी होगी ये अंदर ये दोनों तो पहले लेटराट कर लिया, इसकी बात करें, magnetic field पराबर क्यों लिखी, F is equals to IBL sin 90 length ऐसे है, magnetic field अंदर है length ऐसे, magnetic field अंदर sin 90 तो लगे गा ही न length ऐसे, sin 90 I दोनों में same, length दोनों की same, और B भी same होगा भाई, जित्ती दूर ये, उत्ती दूर ये अच्छा, अब आते हैं, last वाले part पे नीचे वाले पे अब बेटा, ये और ये कैसे हैं anti parallel current है, तो repulsion होगा F4, अब बात ये है क्या F1 और F4 बराबर होंगे कि different होंगे, सोच के बताईए क्या F1 और F4 बराबर होंगे कि different होंगे क्या लगता है आपको what do you think about it F1 और F4 क्या बराबर होंगे, मेरे ख्याल से तो अलग-अलग होंगे, यहां पे magnetic field जादा होगी, यहां पे magnetic field कम होगी, इसका मतलब ये है कि F4 will be less than F1 यहां magnetic field जादा होगी, force जादा लगेगी IBL यहां magnetic field कम होगी, force भी कम लगेगी IBL, तो बेटा और क्या होगा बेटा, यह attract हो जाएगा towards the wire, तो answer क्या होगा, a net attractive force towards the conductor, a a net attractive force towards the conductor clear? आदर्ज महस कह रहे हैं, हाँ दिव्या different होगा, आरे भाईया बता दो दिव्या को घर चले जो, पड़ा आओ हम लोग तो ऐसी कडे time pass, तुम बताओ दिव्या समझ में आया? यह और बताना है, बता दो, कहां गया बच्चा दिव्या समझ गया ना, आपको उसने समझा दिया, आप clear हो गया होगा में ख्याल से ठेक है? चलो next, बावन फेज बन दो हजार सोला क्या है? आइ स्क्वेर लूप A, B, C, D, कैरिंग करेंट I is placed near and co-planar with a long straight conductor X, Y, कैरिंग करेंट I, the net force on the loop will be फिर से क्या पूछा है बटा? नेट force on the loop चलो, current इसमें ऐसे है यानि यह आई, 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 आई पूछ रहा है, net force on the loop the net force on the loop पूछ रहा है, देखो बेटा यह दोनों कैसे हैं? parallel है तो यह इसको तो क्या करेगा? attract करेगा F1 force के साथ सही है? अच्छा फिर बेटा, यहां के लिए देखें magnetic field अंदर current carrying wire ऐसे force upward F2 similarly, यहां पर बेटा magnetic field अंदर current यू जा रहा force downward F3 तो बेटा, यह तो एक दोनों एक दूसरे को cancel कर देंगे why? F is equals to IBL F is equals to IBL यह ना? length ऐसे magnetic field अंदर 90 degree पर है दोनों में current same दोनों की length same और दोनो equal distance पर है दोनों के length same है दोनों की देखो ध्यान से length दोनों की same है दोनों का current same है और दोनों यहां से equal distance पर है तो दोनों के layer B भी same होगा so F2, F3 cancel अब इसकी बात करें last वाले की बेटा यह और यह anti parallel current है क्या करेगा? repel करेगा F4 तो कहानी क्या है? F1 minus F4 करने की कहानी है F1 बड़ा होगा F4 छोटा होगा बोलो clear है? यह दोनों cancel होगा की नहीं? होगा की नहीं होगा? यहाँ पे magnetic field अंदर, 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 अंदर यहाँ भी अंदर, अंदर, अंदर जितनी यहाँ पे magnetic field उतनी यहाँ पे अगर तुम किसी और जगे भी देखना चाहो मालनो तुम सचो यहाँ पे तो यहाँ पे जितनी यहाँ पे magnetic field उतनी यहाँ पे magnetic field तो यहाँ पे जितनी force उपर, यहाँ पे उतनी force, नीचे, current भी बराबर, length भी, तो ये दोनों तो एक दूसरे को क्या करेंगे, cancel कर देंगे, इन दोनों में खेल है बेटा, f1 कितना होगा, f1 कितना होगा, भाई आपको तो force per unit length निकालना आता है, force निकालनी कहाती है, force per unit length, length क force per unit length, f1 by L is equals to mu naught बटे 4 pi, 2 times of current I into I upon, कितना distance है, L बटे 2, ये हो गया, f1, तो L और L cancel, f1 is equals to mu naught बटे 4 pi, 2 पर चला जाएगा, 4 I into I, और L और L cancel हो गया, अब बात करते हैं, बेटा, f4 की, f4 per unit length, force per, देखो force निकालना नहीं आता हमें, parallel virus की, निकाल सकते हैं, magnetic field निकाल के, वो भी खेल-खेल सकते हैं, हम तो force per unit length से खेल ले हैं, so f4, force per unit length of this wire, mu naught बटे 4 pi, current कितना है, 2 into I into I, upon बेटा, ये distance कितना है, L by 2 plus L, कितना हो गया, 3 L by 2 हो जाएगा, L by 2 plus L, 3 L by 2, L, L cancel, f4 कितना हो गया, mu naught बटे 4 pi, L, L cancel, 2 पर गया, 4 I, I बटे 3 L, ध्यान से देखो बेटा, ये इसका 1 by 3 है, है अगर इसको मैं f बोलू, तो ये कितना है, f by 3, बेटा, net force, oh shit, just a second, हाँ, तो यहाँ पर net force कितनी होगी, net force कितनी हो जाएगी, f1 minus f4, f1 को कितना ले लिया, हमने f, f4 को कितना ले लिया, f by 3, तो ये 3f minus f, 2f by 3, तो कितना हो गया, 4, 4 cancel हो जाएगा, 2 times of mu naught बटे 4 pi, 4 I, I, बटे, distance कितना है, कुछ नहीं आगा, अच्छा, distance नहीं आएगा, 2f by 3, तो ये 4, 4 cancel, 2 by 3, mu naught I, I, बटे 5, 2 by 3, mu naught I, I, बटे 5, 2 by 3, mu naught I, I, बटे 5, ये, 2 mu naught I, I, बटे 3 pi, बोलो आया, how f1 is greater than f2, बटे ये pass में है, distance कम होगा, distance कम होगा, तो force जादा होगी, force का expression क्या था, mu naught बटे 4 pi, 2 I1, I2, बटे d, क्या होगा था, मैं एक लोगा यहाँ चुहा आगया था, रूम के अंदर, तो मैं डर गया था, मुझे लगा है चुहा है, यहाँ इसे बैठा हो, मुझे लगा चेर पे, था नहीं, how f1 is greater than f2, बता है तो, बेटा क्या होगा, force का expression क्या है, between two parallel wise, mu naught बटे 4 pi, 2 I1, I2, बटे d, तो बेटा, d यहाँ छोटा है, तो force बढ़ी होगी, clear, मैंने बोला, force per unit length, f1 by L, force per unit length, mu naught बटे 4 pi, 2 II, बटे L by 2, L, cancel, यह उपर गया, यह आल, फिर रमने का, इस पे, force per unit length, mu naught बटे 4 pi, 2 II, upon, यह distance कितना है, 3L by 2, L, L, फिर cancel, 2 पर गया, यह हो गया, मैंने का, इसको अगर f बोल दूँ, तो यह f by 3, देखो, same expression है, mu naught बटे 4 pi, 4 II, बटे, यह L, cancel हो जाएगा, यह गलत है, अगर इसको मैं f बोल दूँ, तो यह f by 3 हो जाएगा, so f minus f by 3, 3f minus, f, 2f by 3, 2 times of, mu naught बटे 4 pi, 4 II, बटे 3, 4, 4 cancel, 2 by 3, clear, clear, आगया, बोलो, आया, c, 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 yes, c, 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 इसको एक बार और ट्राय करना, आप भी, यही आएगा, थोड़ा मैंने तेज कर दिया हो सकता हो, क्या आया आपका, jmd, चलो, next, current loop as magnetic dipole, आपने electric dipole पढ़ा था, वैसे ही magnetic dipole, जड़ा देखिए, magnetic moment of current loop, बिटा, current loop क्या होता है, यह magnetic dipole होता है, क्या होता है, magnetic dipole होता है, और magnetic dipole का बिटा क्या होगा, magnetic dipole moment होगा, उसी को हम लोग magnetic moment कहते हैं, यहाँ तो उसको आप magnetic moment बोल दो, आपकी मर्जी, आप उसको magnetic moment बोलो, यह उसी को आप magnetic dipole moment बोलो, current loop क्या होता है magnet का dipole होता है ज़रा ध्यान से देखो ये current magnetic field ऐसे ये current magnetic field यू यू बनेगी magnetic field ऐसे तो बेटा जो इसका magnetic dipole moment होता है उसको represent करते हैं by vector m is equals to i into a vector इसको आप magnetic dipole moment या magnetic moment भी कहते हो इसकी बेटा unit क्या होती है unit आप यहीं से बता सकते हो current की unit हो जाएगी ampere और area की unit meter square this is area vector magnetic moment या magnetic dipole moment a क्या denote करता है बेटा area vector area नहीं area vector और इसकी unit क्या हो जाएगी ampere, meter, square अब कहोगे सर इसका direction कैसे लिए बड़ा असान है फिर से left hand pocket में जो होगा right hand से right hand curl rule आप क्या करो right hand की fingers को curl करो जिदर thumb point करे, that is the direction of magnetic moment direction of M curl your right hand fingers in direction of current your thumb now points in the direction of area vector और magnetic dipole moment clear है जैसे यहां पर मैं पूछ हूँ direction of M, देखो दिया है curl your right hand fingers in the direction of current your thumb now points in the direction of A और M, तो यहां पर M ऐसे हो जाएगा फिर क्या है बेटा if loop has N number of turns तो बेटाई तो number of turns तो मैं कही बार बता चुका हूँ N से multiply हो जाएगा magnetic moment is equals to N I A vector इसको बेटा magnetic moment, magnetic dipole moment भी बोल सकते है current loop क्या है? magnetic dipole है जैसे electric dipole क्या होता था? minus q plus q current loop अपने आप में एक magnetic dipole है कैसे? ज़रा दिखाता हूँ बेटा, उपर से देखो current कैसा दिख रहा? उपर से देखो current कैसा दिख रहा? clockwise, यानि उपर है south pole नीचे से देखो current कैसा दिख रहा? anti-clockwise, north pole बेटा, ये क्या हो गया? magnetic dipole current loop क्या होता है? यहां माल लोग, current loop है ऐसे current गुम रहा है current loop है मेरे सामने, ऐसे current गुम रहा है इधर से clockwise current, मेरे लिए south pole पर उधर से जो देखा उसके लिए anti-clockwise current, उसके लिए north pole, तो इधर south, इधर north क्या बन गया? magnetic dipole देखो उपर से देखो, clockwise current south pole, नीचे से anti-clockwise, north pole, तो क्या बन गया ये? magnetic dipole और इसका dipole moment कितना है? I into A, direction कैसे? वही right hand, fingers को curl किया current direction में? सवाल, 2001 और एक, if number of turns area and current through a coil is given by N, A, I respectively then its magnetic moment will be पता है बेटा? N, I, A simple, N, I, A clear? N, I, A clear? N, I, A चलो, next find magnetic moment, चलो बच्चा इसका magnetic moment निकाले है ये current carrying coil है बेटा, magnetic moment ऐसे उपर की तरफ यह होगा इसका कितना हो जाएगा बेटा? M, I into A area कितना होगा? pi R square बेटा, direction कि दर है? Y axis में, यानि J gap बोलो सही है? यहाँ पर आओ बेटा, दो लूप दिख रहे हैं इस वाले लूप को देखो magnetic moment इधर यहाँ पर दो लूप है दोनों का नाम दे देते हैं एक को 1, एक को 2 बेटा, पहले लूप की वाई से magnetic moment बाहर M1 I into A किस direction में? बाहर बाहर क्या है? Z बाहर क्या है? Z यानि K gap So, I A square K gap और बेटा, M2 कितना हो जाएगा? उपर यानि Y direction में So, I A I into A square J gap, बोलो सही है? बाहर, इसका magnetic moment यूँ उपर बनेगा? और इसका बाहर, इसका K gap में इसका J gap में So, I A square J gap बेटा, यहाँ पर net magnetic moment आपसे पूछ ले, अंडर रूट M1 square plus M2 square, yes all know, दोनो perpendicular है, एक देखो Z axis में है, एक देखो Y axis में है, तो अंडर रूट M1 square plus M2 square So, दोनों की value भी क्या है? Same है, तो कितना हो जाएगा? Root 2 अगर इसका magnitude सिर्फ देखें अगर सिर्फ magnitude देखें तो कितना हो जाएगा? Root 2 Ia square है कि ने? जितना इसका magnitude है? Ia square, उसका इतना है Ia square, perpendicular direction Next, magnetic dipole moment of a revolving electron अब आप पास एक घूमता हुआ electron है इसका magnetic dipole moment तो बेटा, magnetic dipole moment क्या है formula? I into A घूमते हो electron का current कितना होता है? Current होता है Q into F और area कितना हो जाएगा यहाँ पे? Pi R square Q मतलब E Frequency मतलब 1 by time period Time period कितना होगा? इस घूमते हुए charge का T कितना होगा? Distance covered in one time period upon speed Time period क्या होगा? Distance upon speed Distance कितना? 2 Pi R बटे V So, E upon 2 Pi R बटे V Pi R square Pi से Pi cancel R से यह cancel कितना आया? E V R बटे 2 तो बेटा, revolving electron का magnetic moment कितना है? E V R बटे 2 Magnetic moment of revolving electron E V R बटे 2 Clear? I into A बोला Current Q into F E into F के जगे 1 by T Area Pi R square T is 2 Pi R बटे V Pi Pi cancel R square से cancel E V R बटे 2 Relationship with angular momentum तो बेटा, angular momentum क्या होता है? R cross P होता है बेटा, P मतलब momentum So R cross M O V हो जाएगा बेटा, M को तो बाहर करो R cross V अब बेटा, circular motion में देखो जो R vector है और जो V vector है कैसे होते हैं बेटा, हमेशा? Perpendicular Circular motion में Radius और Velocity हमेशा perpendicular होगा यहाँ देखो, यह radius यह Velocity Circular motion के अंदर आप कभी भी देखोगे यह देखो, यह radius यह Velocity, यहाँ देखो यह Radius, यह Velocity हमेशा कितना एंगिल होता है? 90 So, M V R sin 90 Sin 90 बेटा 1 हो गया So, M V R यह हो गया अंगुलर मोमेंटम Circular motion का अंगुलर मोमेंटम में याद भी कराया था आपको M V R अब जड़ा देखो L बटे M या M बटे L M बटे L M कितना आया है? E V R by 2 और L कितना है? M V R बटे आज़ा देखो, V R, V R cancel M बटे L एक यह भी सवाल बन सकता है What is the ratio of magnetic moment? 2, angular moment of an electron E by 2 Clear? V R, V R cancel E by 2 है M angular momentum R cross B और magnetic moment अभी आपने निकाला कितना? E V R by 2 यह याद रहना चाहिए घुमते हुए electron का या घुमते हुए particle का magnetic moment Q V R by 2 इसको ऐसे भी याद रखो अगर कोई और particle हो Q V R by 2 और M by L क्या होता है? ठीक है? इस तरह से रोटेट कर दिया बेटा इस केस में भी ये चीज वैलिड है M by L is equals to Q by 2 M magnetic moment upon angular momentum is equals to Q by 2 M E by 2 M यहाँ पर भी वैलिड है जीज़ अगर चार्ज पार्टिकल डिस्टिब्यूटेड है रिंग पर घुमा दिया तब भी ये expression वैलिड होता है नेक्स बेटा torque on a current loop या magnetic dipole in a uniform magnetic field तो आप ऐसे करो गया कैसे? ऐसे क्यों? दिखाता हूँ torque on a current loop यानि magnetic dipole in a uniform magnetic field मुझे एक बात बता हूँ आपके पास एक electric dipole है in uniform E पेटा इस पर torque कितना लगता है जल्दी से बोलो P cross E अब आपके पास electric dipole की जगे magnetic dipole है magnetic dipole यानि current loop अभी बात हो गई ना आपनी कि current का loop क्या होता है magnet का dipole एक तरफ से south एक तरफ से north magnetic dipole in uniform magnetic field बेटा इस पर torque कितना हो जाएगा बोलो electric dipole पर कितना है P cross E magnetic dipole पर torque कितना हो जाएगा electric dipole पर P cross E magnetic dipole पर torque कितना हो जाएगा M cross V P cross E इस पर M cross V P cross E इस पर M cross V यहाँ electric dipole moment यहाँ magnetic dipole moment यहाँ electric field यहाँ magnetic field हो गए और क्या लिख सकते है बेटा इसको हम लोग इसको हम लोग आगे और क्या लिखते थे P E sine theta लिखते थे यहाँ बेटा torque का magnitude क्या लिख सकते है हम लोग M B sine theta where theta is the angle between M and B theta is the angle between M and B बेटा M को क्या लिख सकते है यहाँ पे एक और कहा नहीं है magnetic moment क्या होता है I into A into B into sine theta I into magnetic moment क्या होता है I A magnetic moment क्या होता है I A right magnetic moment क्या होता है I A into B into sine theta अब theta किसके बीच का angle होगा between area vector and magnetic field ध्यान से देखे बेटा theta किसके बीच का angle है angle between magnetic field and या तो M vector ले लो या तो A vector ले लो दोनों का direction सेम होता है M vector या A vector direction कैसे दोनों का सेम direction M vector या तो theta M और B के बीच का angle है M vector भी ऐसे ही current carrying loop है ये कैसे ऐसे है M vector और area vector भी सेम current carrying loop बेटा कई बार होता है coil में N turns दिये होते है आगे लिखा है क्या मैंने ने लिखा coil में N turns है तब बेटा torque कितना हो जाता है N I A B sine theta torque on a current loop in a uniform magnetic field N I A B sine theta ये final formula हुआ क्या formula है बेटा torque का एक तो simple हो गया M cross V जैसे P cross E था इसको लिख दिया हमने magnitude में कहां करूँ एक बार final formula भी important है एक बार all derive करके दिखाता हूँ मज़ा आएगा आपको चलो अगर आपके पास कोई electric dipole हो याद हो जाएगा आपको किसमें in uniform electric field तब बेटा इसके उपर torque कितना लगता था P cross E या आप लिखते थे P E sine theta magnitude wise अगर मैं बात करूँ magnetic dipole की magnetic dipole यानि current loop अगले तन पे आपको एक और magnetic dipole दिखेगा bar magnet bar magnet is also a magnetic dipole same कहानी वहाँ भी होगी in uniform B तब बेटा torque कितना होगा अब देखो P cross E था P क्या था electric dipole moment तो उसकी जगे आप क्या लाओगे magnetic dipole moment M cross B आगे बेटा क्या लिख दोगे अगर magnitude चाहिए M B sin theta where theta is the angle between M vector and B vector अब बेटा M को क्या लिखते हैं हम लोग I into A माल लोग coil में N number of turns है इस coil में N turns है ठीक है तब ये M क्या बनेगा बेटा N I A B sin theta तो ये वाला expression भी याद होना चाहिए और theta किसके बीच का angle है angle between magnetic field and M vector vector या area vector M vector या area दोनों का direction सेम होता है बेटा M vector भी ऐसे ही area vector भी ऐसे ही अब ये देखो comparison है electric dipole का dipole moment P क्या होता है बेटा Q into 2L magnetic dipole का dipole moment M vector क्या होता है N into I into A वैसे आप देखो कि ये भी M into 2L हो जाएगा जब electric, sorry, जब हम लोग bar magnet पढ़ेंगे अभी magnetic dipole में आप क्या पढ़ ले हो basically current loop की बात कर रहे हो magnetic dipole बेटा bar magnet भी तो magnetic dipole है bar magnet is also magnetic dipole north pole, south pole वो behave करता है electric dipole इसमें थोड़ी कहानी अलग है यहाँ dipole moment Q into 2L और यहाँ एकदम अलग कहानी है dipole moment क्या रहा है N into I into A अच्छा, torque in uniform field बेटा, torque किता लगता है P cross E या torque किता लगता है P cross E और magnitude of torque sin theta यहाँ torque किता लगता है बेटा M cross B और magnitude of torque M B sin theta और M को क्या लिखते हैं लोग N I A so N I A B sin theta maximum torque बेटा कितना होता था याद है sin theta की maximum value 1 so P E यहाँ बेटा maximum torque क्या हो जाएगा sin theta की maximum value 1 यानि M B यानि N I A B minimum torque बेटा कितना होता था 0 यह कब होता था theta 90 degree पे और यह कब होता था theta 0 degree पे भी और theta 180 पे भी दोनों बाद torque 0 होता था याद है theta 0 degree पे भी और theta 180 degree पे भी torque 0 होता था zero degree कौन सा equilibrium होता था stable equilibrium और 180 degree कौन सा होता था unstable equilibrium ये सब हम लोग पढ़ चुके है न, इस तरब से यहाँ पे भी torque minimum 0 होगा, कहा कहा पे theta 0 degree पे और theta 180 degree पे ये हो जाएगा stable equilibrium और ये कौन सा होता था unstable equilibrium, या दे ये सब हम लोग कर चुके हैं, पूरा हमने उससे copy कर लिया सवाल है 2010 का क्या है क्या है बीटा आपके पास एक solenoid है ठीक है 2000 तरन है इसके अंदर area of cross section a carry is a current suspended through its center perpendicular to its length and perpendicular to its length ठीक है ऐसी suspended है मतलब allowing it to turn into horizontal plane in a uniform magnetic field making an angle of 30 degree with the axis of solenoid बीटा ये axis of solenoid है और magnetic field इससे 30 degree पे है ठीक है अब हमसे क्या मांगा है the torque on the solenoid बीटा टॉर्क कितना होगा कितना होगा m b sin theta m को लिखोगे n i a b sin theta theta is the angle between area vector and magnetic field बीटा अगर current यूं होगा तो area vector भी axis के along ही आएगा राइट बीटा यहां से देख लो area vector क्या होता है area के perpendicular इस सब तो Gauss law में भी पढ़ चुके हो area vector तो यूं ही आएगा यानि theta 90 degree हो गया n i a b sin 90 बस बीटा वैलू रख नहीं है number of turns कितने है 2000 current कितना है 2 ampere area कितना है 1.5 10 की पार minus 4 magnetic field कितनी है अच्छे यहां पर sin 90 रख दिया sorry sin 30 very sorry I am so sorry sin 30 है ना यह area vector और उस से magnetic field कितने एंगल पे है 30 into sin 30 is 1y2 कुछ छूड़ या क्या magnetic field की value छूड़ गए देखो area vector और magnetic field में एंगल यह area vector क्योंकि यही axis होगी और यह magnetic field angle कितना है 30 degree number of turns 2000 current है विटा 2 ampere area है आपका 1.5 into 10 की पार minus 4 magnetic field है आपकी 5 into 10 की पार minus 2 और sin theta 1 by 2 तो बढ़ा 2 से 2 cancel हो गया यह 3 0 काटा यह 10 की पार minus 1 हो जाएगा 2 5s are 10 10 की पार minus 1 भी cancel 1.5 into 10 की पार minus 2 newton meter 1.5 into 10 की पार minus 2 newton meter option C आगया D के से आ रहा है C आ रहा है तुम्हाँ D आ रहा है क्या C D यह आ रहा है होई solve भी नहीं कर रहा है हूँ C C C C C C C next potential energy of a magnetic dipole in uniform magnetic field यह भी असान है जरह याद करो बेटा potential energy of electric dipole in uniform electric field कितनी थी बेटा याद है minus P dot E minus भी लगा था याद करो minus P dot E या minus P E cos theta theta is the angle between P vector and E vector बास बेटा यही चीज़ है potential energy of magnetic dipole in uniform magnetic field same बेटा U is equals to यहाँ क्या है minus P dot E यहाँ क्या हो जाएगा minus M dot B electric dipole moment ही जगे magnetic dipole moment electric field ही जगे magnetic field U is equals to minus M B cos theta बेटा इसी में एक सवाल work done के बनते हैं वो आपको पता ही है क्या करना होता है work done by external agent is equals to delta U U final minus U initial याद है सारी कहानी और क्या बेटा equilibrium दो तरेक है theta is equals to 0 degree theta is equals to 180 degree बेटा 0 degree पे torque कितना होगा N I A B sin theta theta 0 हो गया torque कितना हुआ 0 हो गई और potential energy क्या होगी minus M B cos theta बेटा theta कितना है 0 cos 0 is 1 कितना हो गया minus M B कैसी है बेटा potential energy minimum है तो कौन सा equilibrium हुआ stable theta 180 degree पे भी torque कितना आएगा बेटा N I A B sin theta sin 180 is again 0 और बेटा potential energy क्या होगी minus M B cos theta cos 180 is minus 1 तो यह plus M B potential energy कैसी हो गई बेटा maximum हो गई तो बेटा कैसा हो गया unstable equilibrium यह सब तो रटा हुआ था आपने को मैंने बोला ना यह सब खट खट होगा यह stable equilibrium ही यह unstable equilibrium 2013 2013 क्या है a current loop in a magnetic field experiences a torque whether the field is uniform or non-uniform in all direction can be equilibrium in one orientation can be equilibrium in two orientation both the equilibrium states are unstable बताए बच्चों आप ही बताए तुम ही कहूँ तुम ही कहूँ तुम ही कहूँ दिल जोने सिगाए बोलो सभी लोग छोड़ दिये कहा पढ़ना answer बताएंगे भाई a current loop in magnetic field बताएं बच्चों can be an equilibrium in two orientation one is stable why the other is unstable clear एक stable और एक unstable 2017 a 250 turn rectangular coil of length 2.1 cm and width 1.25 cm carries a current of 85 micro ampere and subjected to magnetic field of strength 0.85 tesla work done for rotating the coil by 180 degree against the torque work done for rotating the coil by 180 degree बेटा यह तो हम लोग पढ़ चुके है work done for rotating the coil by 180 degree क्या हो जाएगा बेटा delta u यानि u 180 minus u 0 u 180 बेटा कितना होगा minus mb cos 180 and minus u 0 minus mb cos 0 work done ऐसी तो निकालते हैं बेटा change in potential energy u final minus u initial तो finally 180 बेटा इनिशली 0 पे minus mb cos 180 is minus 1 minus minus plus ये भी minus minus plus कितना हो गया 2 mb ये शायद मैंने आपको बताया भी था जब electric dipole पढ़ा रहा था कि 180 degree turn करने में 2 pe लगता है work यहाँ पे 2 mb लग गया so work done is equals to 2 mb बेटा M क्या होगा N I A B area कितना होगा length into breath nb दे रखा है चलो इसको करना और comment करो answer खतम करते है इसके बाद एक topic रह जाता है उसको मैं manganism and matter के साथ include कर लूँगा उस lecture में ठीक है यह देखते है यह आप एक छोटा से topic एक छोटी से clip डाल दूँगा देखते हैं इसको कैसे करा सकते हैं कितना time रह गया खतम हो गया बेटा पढ़ा दूँगा एक topic और है बताओ छोटा साय पंदरा मिनिट का यार अब छोड़ने का मतलब नहीं है पंदरा मिनिट का topic है क्या फाइदा यह comment करना चलो इसका answer एक गड़को पानी ले ओंगा करता है पानी चलो पढ़ा दू ना सभी लों कहा पढ़ा दो तो पढ़ा देते हैं चलो इसको कॉमेंट करना अंसर चलो moving coil galvanometer अब बेटा आपने देखा था जब current electricity हम लोग पढ़ ले थे कि moving coil galvanometer की help से हमने conversion of galvanometer to ammeter and voltmeter पढ़ा था पर galvanometer detail में नहीं पढ़ा था galvanometer भी हम लोग कौन सा पढ़ ला है पिटा एक होता है tangent galvanometer एक होता है moving coil एक होता है vibrational अपन पढ़ ला है सिर्फ उसे moving coil galvanometer जो अपने syllabus में है पर यहां से भी सवाल नहीं आया है दिक्कत यह है नीट के अंदर फिर भी हम लोग इसको कर लेते है moving coil galvanometer कब नहीं आया सवाल सालों सालों से नहीं आया एक आया था current sensitivity और voltage sensitivity का वो मैंने पिछले class में formula बता दिया था चलो क्या होता है galvanometer अग galvanometer is a device used for detecting and measuring very small current in a circuit सबको यह बात पता है galvanometer किसलिए use होता है for detecting and measuring भी कह सकते हैं very small current in a circuit बहुत छोटे current के लिए इसको use करते हैं it works on the principle of torque on a current carrying coil placed in a magnetic field जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं torque on a current carrying coil बेटा current carrying coil current carrying coil current carrying coil current carrying coil magnetic dipole torque on a magnetic dipole placed in a magnetic field यह उसी principle पे work करता है है ना यह torque is equals to m cross b m को अभी हम लोग क्या लिखे थे n i a b sin theta where सभी को याद होगा theta किसके बीच का angle है angle between magnetic field and magnetic moment और area vector यह इसी principle पे work करता है torque on a current carrying coil यह क्या बन गया magnetic dipole placed in a magnetic field उसके उपर क्या लगेगा torque लगेगा चलो समझते हैं कहानी को principle है ना कैसे खेल खेलेंगे a coil with many turns is placed in a magnetic field एक coil जिसमें बहुत से turns हैं उसको हमने एक magnetic field में रख दिया यहाँ पे north pole लगा दिया magnet का यहाँ south pole बेटा अपना purpose क्या है अपना purpose है एक छोटे से current को measure कर पाना current जादा हो तो हमारी reading जादा हो current और जादा हो तो हमारी बेटा galvanometer क्या आप समझे रहे हो एम मीटर वोल्ट मीटर मनाना बहुत असान था क्योंकि आप पास galvanometer बना हुआ रखा था पर galvanometer is the basic device ना कि current आए और sui deflect हो current जादा आए तो sui जादा deflect हो current और जादा आए sui और जादा deflect हो यह कैसे अचीव होगा अगर आप देखो current carrying coil को उसके उपर जो torque है वो कितना है niab sin theta यानि जो torque है वो current पर directly proportional है जितना जादा current इसमें दोडाओगे उतना जादा torque लगेगा उतना जादा यह coil घूमेगा और जब coil घूमेगा तो इससे जुड़ा एक pointer होगा वो घूमेगा और वो घूमेगा तो आपको दिखेगी reading बढ़ती हुई फिर से चलो इस coil में बहुत सारे turns है इसको हमने एक north pole एक south pole लगे एक magnetic field में रख दिया next the current to be measured is sent to the coil जो current आपको measure करना है वो आपने T1, T2 terminal से भेज दिया यहां से current आपने भेज दिया यहां से आपने current जो आपको measure करना था वो यहां से आपने भेज आ इसमें गया इसमें घूमा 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 यहां से बाहर आ गया current to be measured is sent to the coil, आपने भेज दिया, next, the coil experiences torque and rotate or deflects, the deflection is obtained on some scale, क्या किया बेटा हमने, जब हम इसमें current दोडाएंगे, हमने क्या किया पहले, current carrying coil डाला, of many tons, यहाँ पे डाल दिया, many tons क्यों हो, ताकि torque ज्यादा हो जाए, NIAB sin theta, है ना, थोड़े से current में ज्यादा torque हो, थोड़े से current में ज्यादा deflection हो, ताकि हमें दिख पाए, यहाँ पे number of tons क्यों लिये, एक coil क्यों नहीं लिया, भाई, number of tons लेने से torque ज्यादा होगा, तो थोड़े से current से ली वो deflect ज्यादा होगा, current छोटा है, है ना, छोटा है, छ ज्यादा मिलेगा छोटे current में भी, तो deflection ज्यादा होगा, है ना, तो, the coil, हाँ, यहाँ आ गया थे, the coil experiences torque and rotate, और deflects, this deflection is obtained on some scale, क्या किया है बेटा हमने, यहाँ से मान लो, coil से एक ऐसे pointer लगा दिया, अब जब यह coil घूमेगा, तो यह pointer घूमेगा, और यह pointer घूमेगा, तो हमारी reading बढ़ेगी, यह लिखा है, this deflection is obtained on some scale, है यहाँ पर current आया, इसमें current दोड़ा, magnetic field भी है, n number of turns है, torque लगा, torque लगने से क्या होगा, कोई चीज़ रोटेट करेगी, torque से रोटेट करती है, जब यह rotate किया, तो साथ साथ में सुई रोटेट की, और सुई से reading दिख रही है यह जिस बता रहे है, actual mechanism और इसके complicated है, हम लोग उतना अंदर नहीं चाहरे है, असल में तो एक mirror mechanism होता हम लोग वहां तक नहीं चाहरे है, आगे सुनो, जितना ज़्यादा current डालोगे, उतना ज़्यादा torque होगा, उतना ज़्यादा coil रोटेट करेगा, जितना coil रोटेट किया उतना sweet deflect हुई, उतनी ज़्यादा reading आए, more the current, more the torque, more the deflection, more is the reading on the scale, यही तो अचीव करना है, क्या अचीव करना है हमें, जितना current, उतना ज्यादा torque, जितना torque, उतनी ज्यादा deflection, उतनी ज्यादा reading on the scale, अचीव करना है, कि current is directly proportional to theta हो जाह, थीटा is the deflection जो हमें दिखेगा और ये हमारा current है आप ये भी समझ सकते हो ये हमारा input होता है और deflection हमारा output होता है जो हमें बाहर दिखाई पड़ता है input-output directly proportional हो हम ज़्यादा current लगाएं तो deflection ज़्यादा हो और ज़्यादा लगाएं जल जाएगा ठीक है तो कैसे खेला हमने बेटा torque on a current carrying loop placed in a magnetic field से इसको magnetic field रख दिया इसमें torque लग रहा है which is proportional to current आगे और mechanism बताएंगे चलते हैं आगे as the terminals are connected current I flows in coil and coils start rotating due to torque on it जैसी हमने terminals को connect किया current flows in the coil and coil starts rotating due to torque on it NIAB sin theta where N is number of turns in coil I is current in each turn A is area of each coil B is magnetic field theta is angle between B and M और area vector बताओ इसमें से कुछ भी ऐसा है जो मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया तुम्हें बोलो इस सारी बाते बताई थी मैंने जैसी इसमें current दोड़ा होगे वैसी क्या लगेगा बेटा इसमें magnetic field और theta क्या था? Angle between B and M और area vector clear है? आगे बढ़ाओ अब बेटा क्या दिक्कत है ना? Torque is equals to NIAB sin theta हमें ये sin theta नहीं चाहिए होता कैसे हटाते हैं? देखो. Radial field is generated. Radial field का का काम क्या? अगर मान लो neat में सवाल वैसे तो अभी तक moving coil गया नहीं हुट है कि सवाल ही नहीं पूछ रहा है मान लो पूछता है कि radial field का का क्या है? बेटा radial field का का काम है कि theta को 90 degree पे set करना अब बेटा ये theta अलग है. एक second. I is directly motion theta है जगे 5 कर जाता हूँ. 5 deflection है ये अलग चीज है. और deflects. मोरदा deflection. deflection का हमने बोला 5. अब theta तो बेटा क्या है? angle between magnetic field and magnetic moment या angle between magnetic field and area वो अलग चीज है theta. और phi क्या है? कितना deflect हुआ? है ना? हाँ. तो बेटा हम क्या चाहते है? radial field इस expression में से अभी समाझ में आएगा क्यो करा? थोड़ी देर रुखो. इस expression में से हम sin theta को हटाना चाहते हैं. कैसे हटाएंगे? radial field बनाके. radial field बनाने से क्या होता है? theta सेट हो जाता है 90 डिगरी पे always. और बेटा, sin 90 की value? इसलिए हम ऐसे magnet ना लगाकर हम लगाते हैं cylindrical या concave pole magnet. साथ ही साथ हम क्या यूज करते हैं? soft iron core जो की एक ferromagnetic substance है. और उसके उपर wire लपेटते हैं. हम एक core यूज करते हैं. coil में हम क्या use करते हैं? एक core यूज करते हैं. किसका? soft iron का. soft iron क्या है बेटा? एक ferromagnetic substance. next turn में हम लोग यही बात कर लेओंगे कि ferromagnetic, paramagnetic क्या होता है. अपना next turn day after tomorrow में ख्याल से आने वाला है. एक काम हमने ये किया कि coil के बीच में core लगा दिया. मतलब, अब हम इसके उपर wire लपेटेंगे. core के उपर. हम इसके उपर wire लपेटेंगे. दूसरा काम किया किया हमने? हमने cylindrical या concave pole magnet यूस किये. इन दोनों की help से हमने क्या अचीव किया radial field? क्या हुआ? थीटा सेट हो गया 90 डिगरी पे always. पूरा mechanism समझने के लिए आप पुराने वीडियोस देख सकते हो कि कैसे सेट हुआ, क्या हुआ? अभी इतना ही है, चले तो नहीं भाई ये भी एक घंटे का topic अपने हैं, moving coil गया बेटा. क्या हुआ बेटा? इससे radial field से थीटा 90 डिगरी पे सेट हो गया. यानि जो torque था, NIAB sin 90 हो जाएगा और sin 90 की value 1, तो torque हो गया NIAB. ये हो गया torque. radial field क्यों बनाते हैं, जिससे थीटा 90 डिगरी हो जाए, किसके बीच में बेटा? ये तो आप समझी रहे हो, 90 डिगरी always किसके बीच में? between area vector या magnetic dipole moment, always, हमेशा के लिए. अब देखें बेटाई कैसे काम करता है? आपने current दोड़ाया I, current आई गया, current आई के जाते ही torque लगा, और आपने field कैसी लिए बेटा? तो अब इसको मैं, cylindrical ठीक है? और यहाँ पर, क्या किया है? मैंने soft iron coal लगा दिया, और यह क्या यूज की? cylindrical field, अब बेटा current आई गया, तो torque कितना लगेगा? as current I flows to coil, क्या होगा? radial field is present, यह दियर पर, current closed into oil, it experiences a torque, कितना torque लगेगा बेटा? tau is equals to NIAB sin theta, और theta कित पर set हो चुका है बेटा? 90 degree पर, कैसे? radial field से, और radial field कैसे बनी है, वो हम लोग देख चुके हैं, ठीक? तर्क कितना हो गया? NIAB sin 90, यह torque लगा, अब जैसी इस पर बेटा, torque लगेगा, यह घूमना स्टार्ट करेगा? घूमना स्टार्ट करेगा? बेटा, torque लगेगा, यह तो zoom-zoom-zoom-zoom-zoom-zoom, घूम जाएगा? यह तो दिखकत हैं, अगर यह zoom-zoom-zoom-zoom, अगर इस पर current गया, टॉर्क लगेगा इसको रोकने वाला कौन है भाई टॉर्क से इसके पास angular velocity आजाएगी यह नहीं सोचा तुमने जब इसमें current दोगे तो current से इसमें टॉर्क लगेगा और टॉर्क लगती ही angular velocity तो यह तो घूमता ही जाएगा तो pointer गूमता ही जाएगा इसको रोकना भी तो पड़ेगा भाई तो हमने देखो नीचे क्या लगा रखा है यहाँ पे एक spring लगा रखा है अब यह spring का क्या काम है जब यह rotate करेगा तो spring में आएगा strain उसको बोलते हैं torsional strain restoring force जैसा ही है restoring torque कह सकते हो है ना, NIAB as the coil rotates as the coil rotates a restoring torque is set up in spring इसमें एक restoring torque generate होता है ठीक है tau restoring is equals to c times of 5 वेटा c होता है torsional constant यह material पे depend करता है ठीक है depends upon material इसके लिए हम लोग phosphor, bronze या fine wire इसी के लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए है ठीक है torsional constant तो torque restoring जो spring में बन रहा है वो भी five है proportional भाई जाहिर सी बात है जितना ज्यादा आप spring को घुमाओंगे उतना ज्यादा वापस आना चाहिएगी तो restoring torque किस पर proportional होगा फाइप है सोचके देखो आपके हाथ में एक रस्सी हो या कोई भी एक चीज हो एक spring हो और spring को ऐसे फकड़ कैसे घुमाओं जितना घुमाते जाओंगे उतना लग रहा होगी वापस आना चाहिए मतलब उसमें restoring torque बढ़ता जा रहा है जितना आप rotate करोंगे जितना angle घुमाओंगे उतन restoring torque देखी हो यहाँ से spring लटकी इसको आप घुमा रहे हो दो डिगरी घुमाया कम restoring torque तीन डिगरी और जादा 10 डिगरी और जादा 15 डिगरी आए बहुत तगड़ा restoring torque तो restoring torque 5 जितना घुमेगा उसके साथ बढ़ता जाएगा है ना set up in spring which increases with deflection fine जितना घुमाते जाओगे उतना restoring torque बढ़ता जाएगा घुमाते घुमाते एक time ऐसा आएगा at situation will arrive एक ऐसी situation आएगी बेटा कि यह restoring torque बढ़ते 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 आपके इस torque के बरावर हो जाएगा यह torque तो आपका fixed हो गया जब तक current fixed है तब तक यह torque आपको fixed है इसमें torque लगा यह घूमा restoring torque बातल लाएं यह और मेरा restoring बढ़ा यह बहुत बढ़ते बढ़ते जो restoring torque है वह दो are shipping तो से टो टेपिन्ट शुपर बहुत करने आया और टॉर्क लगा टॉर्क लागा तो रस्टी घुम रहे है आपने एसे लिया ऐसे सचाल को यह एक रसी उसको मैं ऐसे ऐसे घुमाता जाओ घुमाता जाओ एक भूमना बंद कर देती है क्यों कि इतना restoring torque हो गया कि अब तुम torque नहीं लगा पार है कोई spring या कोई भी चीज़ है रसी ऐसे लटकी होती है उसमें लोग कई बार क्या करते है रसी में नीचे copy बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, a situation will arrive when tau is equals to tau restoring, दोनों बराबर हो जाएगे, और जैसे ही ये situation आएगी, pointer रुक जाएगा, पहले क्या था, ये घूमता जा रहा, pointer घूमता जा रहा है, इसमें current डाला, समझ में आ रहा है, बस इसको, इसको हम लोग current करते है, इसमें current डाला, क्या हो रहा है, ये घूमता जाला क्या है, तॉरक किवजे से, इसमें टॉरक आए घूमता, धूमता घूमो, तो इसमें restoring torque, जितना घूम रहा है, घूमते घूमते एक च्ञे, पर restoring torque, जो बढ़़ा है, दोनों बराबर हो गए, अब, आपका pointer एक यह तो अभी बाद में आ पाएगा एक पेज और चाहिए एंड पॉइंटर स्टॉप्स मतलब रीडिंग मिल गी बिटा आपको ताव इस एकवल टाव रीस्टोरिंग कितना है न आई एब और टाव रीस्टोरिंग कितना है इस इंटर 5 कि यहां से देखो आई is इकवल टॉ थु अपान एं एब इन्टर 5 बेटा, C is a constant, N number of tons constant, A area constant, B magnetic field constant, I is equals to K times of 5 यही तो आप चाहते थे, more current, more 5, जितना current, उतना deflection, यही तो principle आप चाहते थे I is equals to K5, और K क्या है, C by NAB, I is equals to K5, और K क्या है, C by NAB, बस बेटा, यह याद रहे आपको छोड़ने मटी बात और याद रहे आपको, like radial field जरूर याद रखना, radial field कैसे बनाते हैं, एक तो cylindrical pole magnet से, और दूसरा soft iron core लगा के फाइदा क्या होता है, theta 90 degree, angle between magnetic field and area vector is 90, I is equals to K5, K is C upon NAB, और यहाँ पर आपको क्या मिल गया, I is proportional to phi, जितना इदा current, उतना इदा deflection next, sensitivity of a galanometer, current sensitivity, a galanometer is current sensitivity, if it produces large deflection, large deflection, phi ज्यादा हो, for small current, छोटे current के लिए, तो बेटा यह क्या होता है, current sensitivity, phi बटे I, अब देखो, phi और I कितना था, K5 था, phi 5 cancel, 1 by K, K कितना है, C upon NAB, तो कितना हो गया बेटा, NAB बटे C, यह हो गया, कैसे बढ़ा सकते हैं, आप current sensitivity, number of turns बढ़ा दो, area बढ़ा दो, magnetic field बढ़ा दो, यह तो C कम कर लो, इसलिए हम लोग फॉस्पर ब्रॉंज यूज करते हैं, उसका C छोटा होता है, clear है, phi by I, current sensitivity is phi by I, let's try to end it before 8 hours, okay, so current sensitivity is phi by I, I की जगे k phi रखा, phi phi cancel, 1 by k, k is C upon NAB, NAB by C, current sensitivity बढ़ाना है, number of turns बढ़ाओ, area बढ़ाओ, magnetic field बढ़ाओ, C घटाओ, best तरीका क्या होता है बेटा, phi by I को अगर बढ़ाना है, तो best तरीका है, magnetic field को बढ़ा सकते हैं, यह C को घटाए, number of turns और area बढ़ाने से क्या दिक बलकी हो जाता है, next, also used to measure voltage, voltage sensitivity, phi by V, so phi by V की जगे बेटा, I into R रख सकते हैं, I बेटा क्या है, k times of phi R, phi phi cancel, 1 by kr, k is बेटा, 1 by C upon NAB into R, तो बेटा, NAB by C into R, R बेटा क्या होगा यहाँ पे, resistance of coil, आपको voltage sensitivity बढ़ानी है, same कहानी, N बढ़ादो, A बढ़ादो, B बढ़ादो, C बढ़ादो, C घटादो, R घटादो, यहीं पे बेटा, आपका यह topic होता है, समाप, इसके बाद आप प्रैक्टिक टो डाउनलोड करें, बिलते हैं, magnetism, magnetism साथ, पढ़ाई करते हैं, all the very best.